दोस्तों एक ऐसा टॉपिक है जिसके सवाल लगबग हर कोई बना लेता है चाहे X लेके बनाओ, Y लेके बनाओ, Z लेके बनाओ, लेकिन सवाल ही उठता है कि आप जो अप्रोच इन सवालों को solve करने के लिए लगाते हैं वो सबसे best है या आपके जानकारी के बाहर भी कुछ औ और लाजवाब बहतरीन और गजब के अप्रोचेस हैं तो अगर मैं बात करूँ 3 golden rules of ratio की या फिर सबसे बड़ा magic ratio का जो कहलाता है balancing of ratio अगर ये अप्रोच आपको एक बार पता चल जाए और इसको उपर आपको command मिल जाए न तो आप जिन सवालों को ज्यादा टाइम लेते और वादा करते हैं कि इस complete session के बाद आपके ratio को देखने का नजरिया ना change कर दें तो हमारा नाम भी कौशिक मानती नहीं लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा request के session को एक बार like और share कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये session पहुंच पाए और हमारा ये जो effort है हमारा है जो मेहनत है वो रंग लाए तो चलिए without any further delay let's get started hello friends माईशल कौशिक मोहनती welcome to our channel carrier definer तो सबसे पहले किसी भी topic को start करने से पहले उसके definition जानना जरूरी है तो यहां पर हम अगर ratio पढ़ने तो ratio का definition एक proper आपके दिमाग में fit कर देते ratio जो है वो एक relation होता है ज एक person है A एक दूसरा person है B तो अगर मैं बात करूँ A का salary और B का salary इनके बीच में कुछ ratio आएगा और वो ratio कैसे आएगा सपोज में salary ना लेके salary के बारे में तो बाद में example लोगा सपोज में यह कहता हूँ कि एक person है A दूसरा एक person है B उनका सपोज में बात करता हूँ उनका जो weight है वो सपोज में यह कहूँगा कि यह 7 is to 8 ratio में है तो इसका simple सा meaning निकल के आता है कि A का weight अगर आपका 7 part का होगा तो B का weight आपका 8 part का होगा यह simple सा relation है उनके बीच में कि यह अगर 7 होगा तो यह आपका 8 होगा दूसरा चीज जो में बताना चाहता हूँ कि अक्सर आप अगर 14 होगा तो यह आपका 16 होना confirm है क्योंकि इनके बीच में ratio अगर अभी में 2 में काटके देखूं तो 7 is to 8 है मैं यह कहना भी गलत नहीं होगा कि यह जब 21 होगा तो यह कितना बन जाएगा आपका 24 बन जाएगा क्यों क्योंकि ratio में आप अगर same चीज multiply करते हैं तो ratio में क कोई changes नहीं आएगा क्योंकि इसमें अगर में 3 है और इसमें अगर में 3 से cancel कर दो तो वही पुराना वाला 7 is to 8 मुझे मिल जाएगा तो दूसरा चीज मैंने कहा कि ratio कभी fixed नहीं रहता है रेशियो variable रहता है जो vary करता है लेकिन यहाँ पे दो चीज एक साथ vary करेंगे अगर 7 भी change होके 21 बनेगा तो 8 भी change होके 24 तो यह क्या पढ़ा रहें बहुत important है हर छोटा concept को सीखते चलिए बाद में सब relate आप कर पाएंगे दो चीज खतम होने के बाद यह जो relation आता है वो relation को हम mathematical form में कैसे express कर पाएंगे कि अगर मैं कहूंगा कि A और B के weight का ratio 7 is to 8 है तो मैं यह कह सकता हूं कि A by B is equal to 7 by 8 इसका मतलब भी अगर आपको कभी भी ऐसा एक relation मिला तो इससे भी आप यह निकाल सकते हैं कि अगर A by B is equal to 7 by 8 है मतलब A और B के बीच में ratio 7 is to 8 का है और यह सब ratio मिलके एक ही चीज को आपको lead करेंगे वो क्या है कि अगर आपका A का weight 7X होगा तो B क weight sir मैं बताता हूं 8X लेकिन आपको अगर मैं पूछ दूँए 7X 8X होता क्यों है तो आप चुप हो जाएंगे तो उसको जानने के लिए मैं starting से एक ही चीज तो कह रहा हूं कि अगर 7 part होगा तो यह 8 part होगा तो अगर मैं 1 part को ही अपना X से consider कर दूँ तो अगर 1 part आपका X आ करेंगे लेकिन अगर आपको traditional में किसी भी सवाल को solve करना तो यह चीज आपको जानना ज़रूरी है कि 7X 8 लिखना मतलब 7X 8 अब मैं तीसरा चीज दो बताना जाता हूं कि यहां पर suppose weight है similarly हां पर height हो सकता है आपका age हो सकता है salary हो सकता है income expenditure कुछ भी हो सकता है लेकिन इसका weight तो इसका weight इसका age तो इसका age तो same type of relation होना चाहिए last important चीज जो मैं discuss करूँगा वो यह है कि आपका ही जो ratio सिर्फ 2 ही लोगों के बीच में limited हो ऐसा माइन नहीं है आपका यह ratio 5 लोग 6 लोग 7 लोग 8 लोग किसी भी number of entities के उपर establish किया जा सकता है लेकिन मतलब सिर्फ इतना न पार्ट को X ले लो और आप purely traditional में solve करना चाहते हैं तो A आपका बन जाएगा यहाँ पे 2X, B बन जाएगा यहाँ पे आपका 3X, आगे लिखने है जरूर्द नहीं है, C बन जाएगा 4X, D बन जाएगा 7X, E बन जाएगा 5X, तो जब यह आप traditional में चीजों को solve करें जो कि important भ जाएगा कि हाँ, आज तो बहुत कुछ सीखने वाले हैं क्यूंकि starting में ही धमाका हो रहा है, वो यह है, इतना मैंने parts, what, x, x, x सब सिखा दिया, अब देखिए गलती कहां करते हैं आप लोग, सोच बदलिये, अगर मैं कहूं कि 2 परसने, 1 परसने, अपना A, दूसरा परसने अब जब पूछ रहें कि possible है, तो आपका दिमाग कह रहा होगा, ऐसा क्यों पूछ रहें, नहीं, possible नहीं होगा, फिर आपने सोचा क्या, कि सर देखिए न, A का income ही two part है, तो उसमें से three part घर्चा कैसे करेगा, सर B का तो income ही three part है, तो उसमें से five part घर्चा ही कैसे करेगा, यह ही सोच बदली है, गटिया सोच है यह, क्यों, क्योंकि यहां पर मैंने क्या कहाता कि ratio जो होता है, वो same kind of cheese के उपर होता है, तो यह जो two is two three का ratio वो income का है, मतलब अगर मैं A का income को two x लूँ, तो B का income three part, यानि कि three x हो जाएड़ा, यह आपस में अपना अलग है, लेकिन expenditure एक अलग ही ratio है, उसका income के साथ कोई relation ही नहीं, मतलब मैं यह कहना चाता हूँ कि इस three का, इस two के साथ कोई संबंध नहीं है, क्योंकि यह जो three five है, यह expenditure के ratio है, और अगर मैं कहूं का कि expenditure इसका three part तो इसका five part, तो मैंने एक part को x अगर income के case में मान रखा था, अगर मैंने income के case मे एक part को x मान रखा था, तो और expenditure एक दूसरा entity है, तो उसके लिए मुझे एक दूसरा variable लेना होगा, कि expenditure के लिए मैंने one पर y को लिया, तब मैं कहा सकता हूँ कि यह three part है मतलब यह three y होगा, और यह five part है तो यह आपका five y होगा, तो यह two x अलग है, यह three y अलग है, आपका उपर से चला गया, example लें, तो income का ratio two is to three, हाँ sir, इसका income two thousand और इसका income three thousand हो सकता है, हाँ sir, two is to three ratio maintain कर रहे है, अब expenditure का ratio three is to five, तो इसका expenditure अगर 30, तो इसका expenditure उस हिसाफ से 50 नहीं हो सकता, इसका expenditure अगर 300, तो इसका expenditure 500 नहीं हो सकता, क्योंकि 300 का बया, सिर्फ 500 के साथ relation क्योंकि यह expenditure का ratio है, 300 का इस दो हजार, इस दो से कोई मतलब नहीं है, तो यही चीज में सिखाना चाहता था कि same kind of चीज के, income का अलग ratio, expenditure का अलग ratio, तो income का अलग variable और expenditure का अलग variable, clear है मेरे ख्याल से, यह बहुत concept जबरदस्ता लगा होगा, इतना concept जाने के बाद, अब चलत चीज है, यह क्या है सर, इसको थोड़ा explain कर देंगे, तो अच्छा होगा, तो सबसे पहले, मैं proportion के अगर मैं बात करो, तो proportion में यहां पे बहुत ही बढ़िया सा चीज आपके दिमार्ग में निकल के आएगा, वो यह है, कि अगर दो ratio, A और B एक ratio है, C और D एक ratio है, अगर य यही आपस में समान है, इसलिए समानूपात है, तो यही चीज आपको सोच रहे है, कि यह ratio अलग है A, B, यह ratio अलग है C, D, अगर यह ratio A, B का और यह ratio C, D का बराबर हो गया, तो तब ही मैं कहा सकता हूँ कि यह ratio, इस ratio के साथ proportion में आ जाएगा, इसका ज्यादा रोल नहीं है, तो इसको मैं ज्यादा explain नहीं करूँगा, जितना आपको जाएगा, ज़रूर यह उतना बताऊँगा, मतलब घूम घाम के अगर A और B के बीच में ratio 2 is to 3 का आएगा, तो घूम घाम के C और D के बीच में भी ratio 2 is to 3 का आना चाहिए, तब मैं कहा सकता हूँ कि दोनों ratio बराबर है, इसका मतलब clear है कि यह ratio इस ratio के साथ वराबर है, तो यह ratio को मैं क्या लिख सकता हूँ कुछी देर पहले मैंने लिखा था, इसलिए मैंने कहा कुछ मत skip किजए, एक ही वीडियो है ना देख लीजिए, जिन्दगी सबर जाएगा, पका वारा करते है, A by B, is equal to यह आला क्या O हो सकता है, तो A, B रट के कोई फायदा नहीं है, तो साइट एडायेट कहते हैं कि A और D कहां कहां बैठे, extreme end में बैठे, B और C कहां बैठे, middle में बैठे, तो A और D जो extreme में बैठे, उनका product, B और C जो बीच में बैठे, उनका product हमेशा constant रहेगा, same रहेगा, अब इससे क्य क्या question आ सकता है, इससे question आपको ये देखने के मिल सकता है, कि अगर मैं आप से पूछ दूँ कि 1648, 7 question mark, 1648, 7 question mark, तो आपको सबसे पहले आपको कुछ नहीं सोचना, ये आपको मैं तीन तरीक से निकाल के सिखा सकता हूँ, सबसे basic method जो मैंने अभी सिखाया, क्या, कि अगर proportion का symbol है, तो AB के बीच में जो ratio होगा, CD के बीच में वही ratio होगा, हाँ sir, तो मैं ये देख सकता हूँ, कि 16 और 48 के बीच में sir, 1 is to 3 का ratio आ रहा है, तो definitely यहाँ पे जो दो element बैठे होंगे, वो proportion में होने के लिए उनके बीच में ratio 1 is to 3 का होना चाहिए, तो एगर 1 part बराबर 7, त एक्स्ट्रीम एंड में जो बैठे है, उनका product यानि कि 16 और सपोज ये बैठा है, आपका सपोज X, तो 16 और X का product, 16 और X का product, बराबर B into C, यानि कि middle में बैठने वाले term, 48 into 7, और ये सब अगर आपको पता है न, तो देखने के time waste मत कीजिए, सिधा basic questions क्यों और चलिए, ठीक रुख जही, रुख जही है, important यहां पे, ठीक है, unitary method, जो कि आप percentage में भी लगाते हैं, और यहां पे ratio में भी लगेगा, unitary method, unitary method का मतलब क्या होता है, unitary method का मतलब होता है, जब आप एक single value, single unit का value निकालके, numerous number रखके value निकालते हैं, for example, अगर कोई बोलेगा, कि market में 7 apple का price से आप बुज़र के चाते हैं, तो एक single unit का value जब आप निकालते हैं, तो उसी को unitary method का जाता है, तो मैं यह देख सकता हूँ कि यहां पे unitary method क्या हैगा, अगर 16 बराबर 48, या फिर मैं कह सकता हूँ कि 16 apple का price अगर 48, 16 बराबर 48, तो 7 बराबर कितना, तो 7 बराबर कितना, आप लोगों को शायद one part निकालने की ज़रूरत नहीं, one part क्या होगा, 48 by 16, यह सबको पता होगा, मैंने percentage में भी पढ़ाया है, और यह बचमन से पढ़ते हैं, तो अगर 16 बराबर 48, तो 7 बराबर कितना, तो 7 बराबर कितना कैसे निकालेंगे, 48 divided by 16 कर दूँगा, तो सबसे पहले तो मुझे one part का value आजाएगा, इधर सिर्फ one ही बचेगा, 16 divided होने से, मुझे अगर seven part चाहिए, तो into का यहां पर क्या हो जाएगा, 16 यहां पर गटा 3, 7 into 3, 21, so मैंने आपको तीन तरीके बताए, इस proportion को solve करने के लिए, अब last में बताता हूँ, कि जो आप निकाल रहत तब से, वो शिनमर, वो इन चार element का सबसे last मतलब fourth element था, तो इसी को fourth proportion या फिर fourth proportional कहा जाता है, fourth proportion या फिर fourth proportional जो भी आप कह सकते हैं, so this is the fourth proportion और fourth proportional जिसको हम D भी कहते हैं, इस element को, तो similarly, चार element में अगर चौथे वाले को D कहा जाता है, तो यह C, तीसरे वाले C को क्या कहा जा रहा होगा, third proportion कहा रहा होगा, तो एक बार अगर इतना तक हम ले आ चुके हैं, आपको तो थोड़ा third proportion और mean proportion बता के basic सवालों को चलते हैं, तो अभी हम बढ़ते हैं, अपने third proportion की हो, तो third proportion की हो, तो third proportion के लिए आपको दिमाग में बस एक चीज सीखना है आपको, कि सर, इस जो ABC, और एक चीज लास्ट, कि जब ऐसे 4, 5, 6 element ऐसे proportion में रहते हैं, तो आपको, उनको continued fraction का, sorry, continued proportion का नाम देना है, मतरा, जब यह ऐसे 4 element, 5 element, 7 element ऐसे proportion में रहते हैं, align करके, तो उनको कहा जाता है, continued proportion, they are said to be in continued proportion, तो यहाँ पे 3 element continued proportion में हैं, और proportion में होने के लिए आप आपको तो proportion का सर सिंबॉल चाहिए, अब सिंबॉल तो दो ratio के बीच में establish होगा, यहाँ पे तो element ही 3 है, तो जब भी 3 element आपके continued proportion में हो, तो उसका simple सा meaning निकल के आता है, कि जो बीच में बैठा है B, वो A के साथ और C के साथ बराबर ratio करेगा, मतलब B को मैं यहाँ पे रख द में जो बैठे हैं, उनका product यानि की A into C, और middle में जो बैठे हैं, उनका product यानि की B into B, यह क्या होना चाहिए, constant बराबर होना चाहिए, तो यहीं से मैं कह सकता हूँ कि C का value कितना आजाएगा, B into E, B square by A, यह रखने वाली बात नहीं है, यह चीज concept एक बार सिख जाएगे, आ इस सवाल को कैसे solve करेंगे, तो यहाँ पर suppose इसको थोड़ा अलग ले लेते हैं, कटेगा तो, 3, यह तो कटनी रहा है, तो चले इसको 15 ले लेते हैं, कुछ अच्छा ले लेते हैं, 9, 15, और यहाँ पर suppose question mark, तो यह third element है, continued proportion का, तो इसको third proportion कहा जाएगा, तो third proportion निकालने के मेरे पस formula क्या है, कि यह जो question mark का value या फिर जिसको आप c कहते हैं, वो क्या हैगा, बीच वाले element का square, यानि कि 15 into 15, 225 लिकने के जरूरत नहीं, divided by पहला element a, यानि कि 9, अब 3 से काटूंगा 3, 3 से काटूंगा 5, 3 से काटूंगा यह बन गया 5, 5 into 5, कितना बन गया आपका 25, तो एक last चीज़ भी सीख के जाएए, कि आपका mean proportional क्या होता है, mean proportional या फिर mean proportional जो भी इसको कहते हैं, उसको कैसे निकाला जाता है, तो अगर मैं बात करूं इस mean proportion की, तो यह mean proportion आपका क्या होता है, मैं वो चीज़ बता देता हूँ, mean proportion is a very simple thing, कि अगर आपके दो element कुछ भी ratio कर और मुझे इन दोनों element को continued proportion में लाना है, continued proportion में, देखे हर दो ratio ना, हर दो element हमेशा ratio में रहेंगा और proportion में भी रहेंगा, लेकिन इसको continued proportion में लाने के लिए मुझे एक और term चाहिए, क्योंकि तीन element तो कम से कम proportion में रहने चाहिए, तो एक term मुझे इनके बीच में insert करना है, जिसके वज़े से तीनों के तीनों continued proportion में आ जाएं तो suppose मैंने इनके बीच में introduction किया suppose x का या फिर introduce किया x को तो x आते ही ये कुछ इस तरह दिखने के लिए लगेगा अब इस x का काम क्या है यही आपका mean proportion है जो x हम अंदर इनके डालते ही ये तीन element आपके continued proportion में आ जाने चाहिए अब तीन element continued proportion में आ जाने चाहिए तो मैंने देखा कि पहले ही हमने सिखाय था तीन element continued proportion में रहेंगे तो बीच वाला पहले वाले के साथ जो ratio कर रहा होगा, दूसरे वाले के साथ वही ratio कर रहा होगा, तो अगर यह बराबर है, तो मैं यह कह सकता हूँ, कि extreme terms के product, middle terms के product के साथ बराबर है, middle term का product यानिकी x into x, x square, extreme terms का product यानिकी a into b, ab, तो x square बराबर अगर ab तो यहीं से मुझे पता चल गया कि x is equal to root under of ab तो मैं यहीं से एक simple सा example लूँगा कि 3 यहाँ पे जो continued proportion है तो वहाँ पे आपको अगर mean मतलब आपको दे दिया जाएगा एक ratio और बोला जाएगा कि इसका mean proportion क्या है तो अगर मैं वो ratio को देता हूँ यहीं से ले लेते हैं न कितना आया था 9 और 25 अगर मैं बोलूँगा कि 9 और 25 का mean proportion कितना होगा तो आपको कैसे निकालना होता है mean proportion निकालने कि आपके पास formula है कि 2 number जो element ratio में है उनका product का root over तो root under up यहाँ पे 9 into 25 बन जाएगा अब इसको पूरा solve करेंगे ज़रूद नहीं कि 25 का 9 और ना करेंगे यहाँ पे 9 का square root कर सकते हैं 3, 25 का square root कर सकते हैं 5, 5 into 3 कितना आ जाएगा 15 आ जाएगा और last चीज कहके इस part को खतम करते हैं कि 9 और 25 के बीच में अगर मैं 15 को ले आऊँ पूरा revise हो जाएगा तो मेरे पढ़ायने के हिसाब से 9 और 15 जो ratio करेंगे 15 और 25 वही ratio करने चाहिए 9 और 15 को अगर मैं 3 से काटूंगा तो 3 to 5 का ratio कर रहे हैं और 15 और 25 को अगर मैं 5 से काटूंगा तो वो भी 3 to 5 का ratio कर रहे हैं मतलब पहला दूसरा दूसरा तीसरा इनके बीच में ratio बराबर होगा तो ये continue proportion में हो जाएंगे और वही चीज़ अगर आपके दिमाग में चलना है कि 5-6 element कैसे होंगे वही चीज़ पहला दूसरे के साथ दूसरा तीसरे के साथ तीसरा चौते के साथ ऐसे ratio आपको बराबर परकरार करने चाहिए लेकिन उतने element आपको ज़रूरत नहीं है चार से ही आपका सारा चीज़ बन जाएगा अगर हमने proportion को इतने बारीकी से देख लिया है तो एक चीज़ और क्यों मैं skip करूँगा complete chapter लिखें तो उसको भी आपको बता देते हैं सोचे नहीं तो बताएंगे इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है बट खतर उसके बाद हम basic question से start करेंगे कि आपके कुछ types of ratios रहते हैं क्या क्या ratios रहते हैं उनके नाम अब अब आपका ट्रिप्लिकेट रेश्यो और एक आता है आपका compounded ratio को मैं question में करवाँगा इसको ठोड़ दीजे इन चारों को बस देख लिजे इन चारों को देखने में क्या है सपोस्थ मैं कहूंगा कि एक नॉर्मल जो अपना ratio है वो सपोस्थ आपका है a is to b का तो उसका अगर मुझे duplicate ratio चाहिए तो उसका मुझे सिर्फ square करना होगा यानि कि a square is to b square हो जाएगा duplicate ratio मतलब अगर यह 3 चार था 3 is to 4 तो यह 3 का square 9, 4 का square स्वोला तो यह 9 is to 16 हो जाएगा 7 is to 8 होता तो 7 का square 49, 8 का square 64, 49 is to 64 बस ऐसा ही direct अगर कोई पूछ देगा कि 7 is to 9 का duplicate ratio बता तो 7 का square 49, 9 का square 89, 49 is to 81 sub duplicate ratio मतलब जो a b होगा उसका root under a, root under a, root under b मतलब अगर मैं कहूंगा एक ratio है 9 is to 4 तो उसका sub duplicate निकालो 9 का square root 2, 13, 4 का square root 2, तो 3 is to 2 तो यही चीज होता है ट्रिप्लिकेट में बस ट्रिपल कर दो a क्यों is to b क्यों बाज आएगा sub duplicate में cube root कर दो, cube root of a is to cube root of b मेरे ख्याल से मैंने सारे के सारे kind of ratio भी आपको explain कर दिया सिर्फ compounded ratio जिसको मैं proper question के तुरू करवाऊंगा तो आपको मज़ा आएगा उमीद करता हूँ कि अभी तक जो चीज आपको पढ़ाया गया है वो आपके दिमाग में सही से गुसा होगा लेकिन अभी तक इतना ज़्यादा important चीज कुछ नहीं आता चलिए कुछ basic सवालों से कुछ basic concept को पहले सिखते हैं उसके बाद धीरे-धीरे अपना level बढ़ाएंगे उमीद करते हैं कि अभी तक आपने session को एक बार like जरूर से कर लिया होगा तो चलिए अपने बढ़ते हैं basic सवालों की और चलिए दोस्तों आज का जो सबसे पहला concept रहेगा वो ratio में कैसे divide किया जाता है कैसे बाटा जाता है उसके उपर रहेगा तो पहला सवाल बहुत ही simple है आप लोग लिप्टा सकते हैं रूपिस 15,500 divided into 3 parts proportional to 1 by 2 is to 1 by 3 is to 1 by 5 are respectively सवाल के उपर जादा focus मत कीजिए language बस आपको इतना कहना चाहता है कि 15,500 को बाट दो किस अनुपात किस ratio में 1 by 2 is to 1 by 3 is to 1 by 5 ratio में अब इसका क्या करें अब ये ratio जब भी आपको fraction में मिले तो उसको whole number में convert कर दीजिए whole number में कैसे बनाएंगे अगर मैं ratio में कुछ भी multiply करूँ तो ratio में कोई change नहीं आएगा बिल्कुल नहीं तो मैं multiply कर सकता हूँ अब ऐसा एक number multiply कर दीजिए जो की 2, 3 और 5 को eliminate कर रहा होगा यानि कि 2, 3, 5 के multiples में रह रहा होगा 2, 3, 5 के multiples यानि कि 3 के common multiple भी होगा और जितना चोटा है मेरे लिए अच्छा है तो common multiple और सबसे चोटा यानि कि मैं LCM की बात कर रहा हूँ तो जब भी आपको ratio fraction में दिखे आपको सीधा focus करना है उनके denominator के उपर denominator 2, 3, 5 है उनका LCM के उपर 2, 3, 5 का LCM कितना होगा 5 into 3, 15 into 2, 30 होगा और वही LCM 30 को आपको multiply करना है और जब मैं 30 multiply करता हूँ इस ratio में सारे के सारे element के साथ वो multiply होगा यानि कि 1 by 2 into 30 ये कितना बन जाएगा मेरे पास 15 1 by 3 into 30, 3 10 जा 30, 5 6 जा 30 तो पूरा का पूरा ratio मेरे पास whole number में आ गया अब सर्फ मुझे इस रुपे को इस ratio में बांटने है अब इस ratio में बांटने के कई सारे तरीके होते है सबसे पहले में आपको एक basic तरीका बताता हूँ जो शायद आप लोग कर रहे होंगे लेकिन उससे कुछ advance कुछ हट के हम कर सकते है basic method हमें कहता है कि total हमें इसको 15 parts देने इसको 10 parts देने इसको 6 parts देने ratio का मतलब यह होता है 15 is to 10 is to 6 का मतलब 15 part 10 part 6 part अब यह अगर 15 part लेगा यह अगर 10 part लेगा और यह अगर 6 part लेगा तो total इन्होंने कितने parts लिये होंगे 15 plus 10 25 25 plus 6 31 parts इन total होगा इनका और यह जो इन 3 का total 31 parts है यही तो है क्योंकि यही रुपए इन तीनों के बीच में बाटा गया, मतलब तीनों के रुपे को अगर मैं एड करूँगा तो इतना आना चाहिए तीनों के ratio parts को अगर मैं एड करूँगा तो 31 आना चाहिए तो मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि 15 plus 10, 25 plus 6, 31 parts जो उनको total मिला है वो total कितने रुपे के साथ बराबर है 15,500 के साथ बराबर है तो 31 parts बराबर अगर इतना तो वही से मैं 6 part का अगर आपको value पूछू कि last वाला है का 6 part निकालो तो 6 part में कैसे निकाल सकता हूँ मेरे ख्याल से unitary method सब लोग जानते होंगे कि just moment पे मैं 15,500 divided by ये 31 कर दू तो मुझे 1 part का value मिल जाएगा अब 1 part नहीं मुझे तो 6 part चाहिए तो ये 1 part में 6 multiply करने से 6 part का value आ जाएगा अब 31, 5 जा 155 लेकिन बचा है 2,0 5 into 6, 30 होता है लेकिन उसके बाद और 2,0 तो जो 6 part का जो share है वो कितने का आगया वो आगया आपका 3,000 का लेकिन इसको थोड़ा short में लिपताय जा सकता है कैसे इसको short में लिपताने के लिए मिए कहना चाहता हूँ कि आपको total कितने बाटने सर मुझे total तो 15,500 बाटने है और ये 15,500 को कितने parts में बाटने है सर 31 parts में बाटने है तो कर दीजे बाट दीजे 31 parts में तो 31 parts में divide करने से एक part का value मिल जा अब एक part का value मिलते ही आपको अगर 15 part का value चाहिए तो इन 2 का 15 कर दीजे सर समझ में नहीं है एक और बार समझाते हैं समझे total आपके पास कितना है total अपने पास 15,500 है इसको थोड़ा दूर रखे यह आपका यहाँ पे रखे 3000 इसका 15,500 इस total 15,500 को आपको 15 plus 10, 25 plus 6 31 parts में break करने है तो 31 parts में break करने के लिए मैंने divide by 31 कर दिया break हो गया 31 parts में एक part का value आ चुका है अगर मुझे इसका चाहिए 10 parts तो 10 parts के लिए मुझे क्या करना होगा इन्टू का 10 करना होगा अब इसको अगर मैं काटूंगा तो यह देखिए 5 और यह double 0 5 into 15 यह आ जाएगा 75 में 2 0 similarly यह कट जाएगा आपका 5 और यह आ जाएगा आपका 2 0 500 into 10 आ जाएगा आपका 5,000 तो इसका 7,500 उमीद है कि आपने next सवाल को पढ़ा होगा उसको भी बहुत ही जल्दी क्योंकि बेसिक चल रहा है अगर इतने बेसिक सापके बहुत अच्छे से clear तो आप आगे बढ़ सकते हैं आपको हर सवाल देखना जरूरी है मैं नहीं कर रहा हूँ लेकिन आगे आप सवाल स्किपी नहीं कर पाएंगे मुझे कहने की कोई ज़रूरी है क्योंकि आगे है दिल देला देने वाले सवाल सवाल कह रहा है कि तो यानि कि बात की जा रहे है एक परसन के एक्सपेंस की और उसके सेविंस की और यह जो उनका एक्सपेंस और सेविंस है वो किस रेशियो में है वो 26 इस तू 3 के रेशियो में है अगर उसका मन्थली इंकम 14,500 रुपे है तो उसका मन्थली सेविंस कितना होगा अब दे रहा है एक्सपेंस और सेविंस का रेशियो लेकिन पैसा दे रहा है income का तो मुझे बताइए ना कि expense, savings और income के साथ एक प्यारा सा relation रखते हैं क्या? कि either जो मैं income करता हूँ वो मैं कुछ expense खर्चा करूँगा और बाकी का save करूँगा तो मतलब में यह कहता हूँ कि expense में saving add होने से मेरा income आना चाहिए तो 26 पार्ट तो मैंने खर्चा किया 3 पार्ट तो मैंने बचाया, saving किया तो 26 प्लस 23 तो 3 मने 29 पार्ट डेफिनेटली मैंने क्या क्या होगा? income क्या होगा? क्योंकि 29 का income होगा तब ही तो यह 26 का खर्चा और 3 का बचत होगा तो इन दोनों को add करने से मुझे income मिल गया similarly सवाल आपको गुमाफिरा के कुछ भी language में दे सकता है उमीद करते हैं आप समझ गया होगी तो यही से मुझे दे दिया गया कि आपका जो income है वो कितना है? 14,500 यानि कि income जो है वो 29 parts का होना चाहिए अगर 29 parts का value 14,500 है तो 1 part कितना आएगा? 14,500 divided by 29 clear है? यह 1 part आने के बाद आपको savings 3 part चाहिए तो into का क्या कर देंगे? 3 29 यहाँ पे कटा 5 times 5 into 100 500, 500 into 3 तो correct answer आपका savings कितना आगया? 1500 आगया अगर आपको expense पूछता तो क्या करना होता? सवाल को वहीं पे लिप्टा दीजिएगा कैसे? यह 26 और 3 मिला 39, 29 39 जो है वो? 1,500,000 के बादर है तो 1 part बादर कितना आएगा? 14,500 divided by 29 और अगर आपको expense पूछा जाता तो into का 26 करते उमीद करते हैं यह चीज़ आपका clear होगा बढ़ते हैं अगले सवाल क्यों? यह और प्यारा सा सवाल है बेसिक सा जल्दी से कीजिए यह सब करवाने के लिए मुझे भी शौट नहीं है लेकिन करना पड़ता है बहुत सारे beginners भी हैं जो sessions को follow करते हैं regular basis पे तो income की बात करें तो A का जो income है और B का जो income है वो कितने कितने है छे हजार है और आठ हजार है रेस्पेक्टिवली यानि कि यह बात की जा रही है उनके income के फिर मुझे बोला जा रहा है कि if their expenses are 70% and 80% इसका expense अगर 70% है और इसका expense अगर 80% है तो मुझे पूला गया है कि find the ratio of the savings of both दोनों के savings का ratio बताईए अब मैं आपको कई तरीके से इस चीज़ को समझा सकता हूँ लेकिन जो मैं समझाना चाहता हूँ वो समझाईए कि savings आपको A का exact नहीं चाहिए या फिर savings आपको B का exact नहीं चाहिए उन दोनों के savings का ratio चाहिए तो मैं exact value कभी नहीं निकालूँगा क्योंकि यहाँ पर values बहुत simple आप निकाल सकते हैं यहाँ पर 73% होता यहाँ पर 98% होता तो exact मुझे निकालने की ज़रूरत नहीं है सर एग्जाक नहीं निकालेंगे तो करेंगे कैसे मैं यह करना चाहता हूँ कि अगर खर्चा 70% हुआ तो बचत 20% का हुआ होगा 30% का हुआ होगा और यह 30% का saving income का हुआ होगा मतलब savings जो वो क्या होगा 6000 का 30% यानि की है सर काट दें क्या रुको इंतिजार करो similarly अगर मैं कहूँगा कि B का total expenditure 80% है तो B का savings 20% होगा मतलब 8000 में से वो 20% save किया होगा तो 8000 का 20% उसने save किया होगा तो यह values exact ना निकाल के भी मैं directly ratio कैसे निकाल सकता हूँ 0000 कटा यह देखे 000 000 सब कट गया अब यहाँ पे सीधा गया यह 3 times 3 into 3 यहाँ पे बचा 9 और यह बचा यहाँ पे 8 70 ऐसा एक सवाल दे देता है मैं पताता हूँ आपको क्या होगा आपको एक ऐसा सवाल दे देगा कि यहाँ पे इसका income 7,200 इसका income 8,300 ठीक है इसका जो expenditure है मैं बताता हूँ न प्यारा से 17% है और इसका जो expenditure है वो suppose है आपका 28% तो बताईए savings के बीच में ratio कितना दिमाज चकरा जाता आपका इसका 70% निकालेंगे calculation कोच करने की ज़रूद नेसर क्या से करेंगे अगर expenditure 17% तो इसका savings कितना होगा 83% तो यानि कि 7,200 का 83% हाँ सर समझ में आ गया अगर expenditure 28% तो बाकी का savings हो गया होगा 72% किसका 8,300 का तो इसका savings 8,300 का 72% अब देखो प्यारा 00 कटा 0000 कटा 72 से 72 कटा 83 से 83 कटा यानि कि ratio कितना आ गया 1 is to 1 आ गया savings में मजा आ गया तो एक बार दिल खोल के like कर दीजेगा तो इसलिए आप पूरा values मत निकालिएगा जब भी आपको ratio पूछा जाए तो आप खेलिएगा ratio के साथ ठीक है यही चीज समझाना चाहता था इस सवाल में ठीक है तो बढ़ते हैं अगले सवाल के और उमीद करते हैं कि मज़ा आया होगा अब इस सवाल को भी जल्दी से ही लिटा सकते हैं यहां पे और लिमिटाने की ज़रूरत नहीं थी वगर थोड़ा जगा होता थो सवाल बोला कि money is divided into A, B and C in the ratio 3 is to 5 is to 7 if C's share is rupees 1600 more than A's share then what is B's share यानि कि 3 लोगों के बीच में पैसा बांटा गया है किस के किस के बीच में A, B और C के बीच में किस ratio में 3 is to 5 is to 7 के ratio में अगर C का share जो है वो A के share से 1600 ज्यादा है तो मुझे बताइए B का share कितने है अब सबसे पहले तो मुझे ही बताइए कि C का share अगर 7 पार्ट होगा तो A का share 3 पार्ट होगा यानि कि वाकई में C का share A के share से कितने पार्ट ज्यादा है 4 पार्ट ज्यादा है और यही जो 4 पार्ट C A से ज्यादा है वोही कितने के बराबर है 1600 क्योंकि 4 पार्ट ज्यादा है पर 1600 रुपे जादा है तो 4 पार्ट का value 1600 4 पार्ट का value 1600 तो आपको B का शेर चाहिए यानि कि आपको 5 पार्ट चाहिए तो 5 पार्ट कैसे निकालेंगे यूनिटरी सिखा सिखाते हैं मुझे आज बोर लगने लगा है 1600 डिवाइड़ बाई 4 कर दूँगा तो एक पार्ट आ जाएगा और एक्जेमपल अगर मैं बात करूँ छूटे से एक्जेम cantikes कि A और B के बीच में मान लीजिए रेशियो है अपना 2 इस्टू 3 और B और C के बीच में मान लीजिए 4 इस्टू 5 तो इनको कॉम्बाइन करके अगर मुझे रेशियो A इस टू B इसू C तो कैसे निकालेंगे, इसको तो आप बड़े प्यार से निकाल सकते हैं, इसके कई सारी तरीके हैं, अगर मैं ट्रिक की बात करूं, तो त्रिक में आप यह कर सकते हैं, कि 2 x 4 कर दीजिये, कितना आ गया, 8, 4 x 3 कर दीजिये, शेप देखेगा, पुरा इन का शेप आएगा, 4 x 3 कितना आ जाता है आपका 12 आ जाता है similarly 3 into 5 कितना आ जाता है आपका 15 आ जाता है तो ऐसे नीचे फिर डाइगोनल फिर नीचे नीचे डाइगोनल नीचे डाइगोनल नीचे अगर आप multiply कर देंगे तो आपको ratio मिल जाएगा combined ratio इसका बीचे में कुछ logic तो होगा तो logic की अगर मैं बात करो तो हम ultimately कर क्या रहे है हम दूढ रहे हैं कि दोनों ratio को जोडने वाला common element वो कौन है यहाँ पर बी है जैसे कि उपर वाले ratio में भी है नीचे वाले डेशो में भी है और अगर बी की बात करो तो बी उपर ratio में 3 पाट का है लेकि नीचे वाले ratio में 4 पाट का है ऐसा तो असंभव है बी तो एक है न तो उपर और नीचे same होना चाहिए तो उपर और नीचे दोनों जगा बी को same कर दिजे मतलब यह एक तरीके का actual concept देखा देखा दे तो balancing का है balancing हम अलग से पढ़ेंगे लेकिन यहां पर concept को जानना जरूरी है क्यूंकि इसके उपर बेस्ट सवाल आपको मिलेंगे तो मैं इसको पहला बता दिता हूँ कि अगर मैं बी को दोनों जगा same करूँगा तो यहां पर 3 है यहां पर 4 है दोनों जगा में 12 कर सकता हूँ तो 12 करने के लिए उपर में 4 का multiply नीचे में 3 का multiply तो उपर यह बन गया आपका 2 into 4 8 3 into 4 12 का ratio और यह बन गया आपका 4 into 3 15 और 5 into sorry 4 into 3 12 क्या हो गया गंदा हो गया पुरा तो यह आपका हो गया कि तरह 4 into 3 आगया आपका पास 12 और 5 into 3 आगया आपके पास 15 तो यह आपका ratio आगया अब मैं यह कह सकता हूँ कि भाईया बी जब आपका 12 होगा तो यह आपका 8 होना चाहिए और से आपका 15 होना चाहिए तो पूरा confirm आपका 8 इस्टो 12 इस्टो 15 आप आगया मतलब का सकते हैं लेकिन मैं आपको कहूँगा एक जबर्दस्ता तरीका जिससे आप बड़े बड़े ratio को जोड सकते हैं कैसे आपको ABC लिखना है A और B के बीच में ratio 2 is to 3 तो एक के नीचे 2 और B के नीचे 3 डाल दे रहा है अब आपको क्या करना है सिर्फ देखना है कि कौन से जगा आपके पास वैकंट है यह जगा आपका वैकंट है अब इसको क्या डालने है सिर्फ इतना फोकस कीज़े आजू बाजू यानिके left right left right में जो है तो इस element के इधर तो कोई नहीं है इधर परडोसर में कौन बैट है 3 डाल दीजे इस line में उधर तो कोई नहीं है इस दर क्या है 4 तो डाल दीजे 4 मतलब left right में जो element होगा उसको डाल दीजे line में देखिए horizontal line में अब multiply कर दीजे 2 इंटो 4 8 3 इंटो 4 12 3 इंटो 5 15 तो आपको वही ratio मिल जाएगा इसका advantage क्या है सर ये तो मुझे n वाला सबसे सही लग रहा है n वाला या फिर ये combine इसको वाला इनका क्या disadvantage रहता है और इसका क्या advantage रहता वो आपको पता चलेगा अब क्या जब मैं आपको कहूंगा कि a और b के बीच में ratio है 2 is to 3, b और c के बीच में ratio है 4 is to 5, c और d के बीच में ratio है 3 is to suppose मैं कह देता हूं 5, d और e के बीच में ratio है suppose 4 is to 3, कुछ भी ले लिजे ना easy easy लिजे ठीक है तो मुझे अभी a is to b is to c is to d is to e बताईए तो वहाँ पर आपको ये सारे method लिन बन जाएगा, यहाँ पर यही method दीजे a के नीचे 3, b c के बीच में 4 is to 5, b के नीचे 4, c के नीचे 5, c d के बीच में ratio 3 is to 5, 3, 5, d के बीच में ratio 4 और 3, sir अगर मुझे कहीं पर c is to b देया होता 5 is to 4 तो मैं क्या करता, आपको इसको पूरा sequence में लिखना है, sequence के हिसाब से a b उसके बाद b c आना चाहिए तो अग उसको express कीजिए, b is to c 4 में, और यह उलट जाएगा, तो अगर 5 is to 4 उलट के क्या बन जाएगा, 4 is to 5, मतलब c is to b अगर 5 is to 4 है, तो b to c 4 is to 5 नहीं आएगा, तो उलाट के करवा कर सकते हैं, अब इतना अगर हो गया, तो मेरे पास अभी कई सारी जगा खाली है, यह जगा खा पडोसी में कौन है? 4, यहां क्या डाला जाएगा, पडोसी में कौन है? 5, पडोसी में कौन है? 5, अब देखे समझे, अब यहां पे इसका पडोसी है 3, तो 3, अब यह आगया यहां पे 5, इसका पडोसी 4, अब यह इसका पडोसी बन गया 4, फिर यह बन गया इसका पडोसी 4 अब आपको multiply करना मैंने सिखा था 2 x 4 8, 3 x 4 12, 5 x 3 15, तो multiply अगर मुझे करना है तो एक और चीज भी मुझे common देखना है, धूनना है, कि अगर मैं इसको 2 x 4 x 3 x 4 करूं, फिर 3 x 4 x 3 x 4 करूं, आपको multiply करूं, उससे अच्छा, multiply करने से पहले में देखूंगा कि हर column में, मतलब इस हाँ सर, 3 दिख रहा है, हर column में अगर आपको 3 दिख रहा है, तो आप 3 को क्या कर दीजे, काट दीजे, cancel कर दीजे, सर मुझे हर column पे 4 दिख रहा है, लेकिन मुझे नहीं दिखा, यहां पे 4 है, यहां पे 4 है, यहां पे 4 है, लेकिन यहां पे 4 नहीं है, सर मुझे 5 दिख रह यहां पे बचा है तरी तो कड़ गया 4 x 3 12 12 x 4 48 5 x 3 15 x 4 60 5 x 5 25 x 4 100 5 x 5 25 x 3 75 तो अब उनके बेच में कुछ common नहीं है तो इनका जो प्यारा सा ratio आ गया वो इतने का आ चुका है तो यह सबसे best method कहलाता है एक-एक को common लेके करने से बेतर ऐसे method आप follow कर सकते हैं अब यहीं uniformity का concept मैंने अगर आपको प्यार से जिखा दिया है तो जल्दी से यह जो सवाल आपके सामने आ रहा है इसको भी जल्दी से लिप्ता दीजिए एक सेकड़ इसको मिटा देने से सवा सवाल आपके सामने लख देंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा दिखेगा नहीं ठीक से अब सवाल आ रहा होगा कीजिए उसको सवाल को प्यार से बड़े आराम से कीजिए वही concept सेम कॉंसेट सवाल आपको कह रहा है कि इस सम अप मनी इस डिस्टिब्यूटर अमॉंग A, B, and C such that B gets 12.5% more than A मतलब A, B, C के बीच में कुछ पैसा बाटा जा रहा है और जब बाटा जा रहा है तो पता चल रहा है क्या कि B जो है वो 12.5% ज्यादा ले रहा है A से तो मुझे सबसे पहले तो यह बताइए कि 12.5% का मतलब क्या होता है 12.5% का मतलब होता है 1 by 8 1 by 8 ज्यादा मतलब 8 पार्ट में 1 पार्ट ज्यादा मतलब अगर A आपका 8 पार्ट का होगा तो उससे 1 पार्ट ज्यादा B आपका 9 पार्ट का होना चाहिए यह पहला रिलेशन है किसके बीच में A और B के बीच में ठीक है अब आगे मैं बढ़ा तो बोला 25 परसंट का मतलब होता है 1 by 4 1 by 4 मतलब 4 में 1 ज्यादा होगा तो अगर आपका 4 होगा तो यह उससे एक ज्यादा कितने का होगा 5 का होगा इतना तक तो आप सभी को कनफर्म होगा मेरे ख्याल से तो अब यहाँ पे दो अलग अलग रेश्यो है उपर वाला जो ratio 8 is to 9 वो A और B का था नीचे वाला जो ratio है 5 is to 4 वो B और C का था अब मुझे इनके बीच में combine ratio निकालने तभी जाके मैं पैसा को बान सकूँगा तो अगर मैं combine ratio इनके बीच में निकालूँगा तो बढ़िया सा आ जाएगा देखे यहाँ पे line में कौन है 5 next दाण दीजिए यहाँ पे इस line में next कौन है यहाँ पे बाजूँगा 9 8 into 5 बन जाएगा आपका 40 9 into 5 बन जाएगा आपका 45 9 into 4 बन जाएगा आपका 36 तो यह आपका combine ratio आगया ratio आने के बाद बोला जा रहा है कि if A and C is rupees 5,700 मतलब A and C मतलब A और C का sum ही होगा A और C का अगर sum आपके पास 5,700 है तो आपको A और C के बीच में difference पूछा गया तो A और C का अगर sum की बात करूँ तो A और C का sum कितना है? 76 parts और यही 76 parts आपका कितने है के साथ बराबर है? A and C तो A और C के बीच में difference कितना होगा? A अगर 40 होगा तो C आपका 36 होगा? 40 और 36 के बीच में difference आपको कितना होगा? 4 parts आपको निकालना है तो 76 का value given है 4 का निकालना है तो कैसे निकालेंगे? 57 divided by अगर मैं 76 कर दूँ तो यह मुझे 1 part मिल जाएगा और यह 4 parts into यहां पे कर दूँ तो काम खतम मुझे 4 parts मिल जाएगा अब 19 में काटूँगा 4 बार, 19 में काटूँगा 3 बार 57, 300 चार यहां पे 4 के साथ कर दिया तो 4 parts का value clearly मुझे कितना मिल गया? 300 मिल गया, done उमीद करता हूँ कि बहुत ही प्यार से मैंने इस concept को आपको सिफाया होगा और अगर सीखे हैं तो यह pause कर रहें के video को एक बार बनाईए तब आपको लगेगा हाँ आज सीखे इतने दिन बार यह सवाल और मुझे तंग नहीं कर रहें पूरा exact उसी तरह सवाल है तो एक बार इसको भी एक try दीजिए, खुद करने की कोशिस कीजिए सवाल कह रहा है कि अब सेम सवाल है यहाँ पे A है B है C है और D भी है और आपका D भी है बोला जा रहा है कि A जो है अब 10% का मतलब में आपके अगर पूछू तो 10% का मतलब हर कोई बता सकता है 10% का मतलब 1 by 10 है तो 10% 1 by 10 मतलब 10 प्रतिशत कम मतलब अगर A आपका 10 parts का होगा तो B उससे 1 part कम यानि की 9 part का होगा confirm है यह data तो मुझे मिल गया but 20% less than C मतलब वही बत लगया मतलब वही भी जो A से 10% कम हुआ करता है वो C से 20% कम होगा अब 20% का मतलब सबको पता होगा 1 by 5 अगर 20% का मतलब 1 by 5 मतलब 5 में से 1 part कम मतलब अगर C आपका 5 part होगा तो B आपका 1 part कम यानि की 4 part का होगा यह दूसरा ratio आगया किस के किस के बीच में B और C के बीच में और finally मुझे दे दिया गया मतलब C अगर आपका 3 part होगा तो यही है न उसका मीनिंग 33 all 1 by 3% ज्यादा है D किस से? C से तो C अगर 3 part होगा तो उससे 1 part ज्यादा D कितने का होगा? 4 part होगा यह C और D के बीच में आगया लेकिन अग तो सबसे पहले मुझे combine ratio निकालना है क्यों? क्योंकि मुझे पुछा है then find where? then find D is what percent more than A D जो है वो A से कितना प्रतिस्त ज्यादा है? वो तो तभी पता चलेगा जब D और A के बीच में common relation establish होगा तो यह common relation establish करने के लिए मैं आपको एक प्यारा सा चीज़ बताना चाहरा हूँ और एक तरीका से बताओंगा आपका 40, 9 x 4 बन गया आपके पास 45 और 5 x 4, 20 x 3 बन गया आपके पास 60 तो अब मैं कह सकता हूँ कि अगर 40 होगा तो यह आपका 60 होगा यह अगर आपका 40 होगा तो D आपका 60 होगा तो मुझे पूचा गया है कि D जो है वो कितना प्रतिशत ज्यादा है तो what percent more निकालने के लिए हम सबसे पहरे क्या करते हैं उनके बीच में difference देखते हैं 40 और 60 के बीच में difference कितने का 20 का है divided by जब more की बात आती है तो denominator में less को रखा जाता है 40 और 60 में less को ने 40 का रखा जाता है into किसका करेंगे 100 करेंगे अब यह कटा आपका 1 by 2 1 by 2 मतलब 50 या फिर काट के देख लिजिए तो answer आपका correct इतना होगा 50 percent लेकिन अब मैं आपको एक बहुत ही गजब सा concept सिखाने वाला हूँ गजब सा concept यह आपको कहेगा कि अगर आप इस ratio को अलग से रख देते तो यसे आपको multiply ना करने से भी बन जाता का मतलब सर मैं समझा नहीं अगर मैं आप से कहूँ कि आपका question को हटाते है यह ratio तो मेरे पास है ना इस ratio से मैं आपको बता सकता हूँ कि यह alternate method है question को हटा दिया मैं यह आपका alternate method alternate method में मैं आपको directly A और D के बीच में ratio देने वाला हूँ मैं directly आपको A और D के बीच में ratio देने वाला हूँ सर कैसे अब मुझे जो जो दिया गया उन common ratio को लेके एक एक करके चलूँगा A और B के बीच में ratio कितना था 10 is to 9 सर यह कहां से आया था सवाल दिया था कि B जो है वो A से 10 प्रतिशत कम है 10 प्रतिशत कम अतलब 1 by 10 मतलब 10 में से 1 कम तो A अगर 10 तो B आपका 9 दूसरा ratio आपके पास दिया था कि B is to C वो कितने का था आपके पास 4 is to 5 सर यह कहां से आया था आपका B जो है वो C से 20 प्रतिशत कम था 20 प्रतिशत का मतलब 1 बटे 5 मतलब 5 में से 1 कम था कौन B मतलब किस से C से तो C अगर 5 होगा तो A उससे 1 कम 4 होगा यह था ratio फिर C और D के बीच में ratio क्या था C और D के बीच में ratio था अपना 3 is to 4 क्या था यह D जो है वो C से 33 होल 1 by 3 परसंट ज्यादा है 33 होल 1 by 3 परसंट का मतलब 1 by 3 होता है तो 3 में से 1 ज्यादा होगा अपना D 4 यह ratio मिलने के बाद में A और D आराम से निकाल सकता था without any calculation इतने multiplication कैसे अगर मेरे पास A is to B है इसका मतलब मेरे पास A by B है हाँ सर B is to C का मतलब B by C C is to D का मतलब C by D तो अगर मैं इन ratio को multiply कर दूँ अगर मैं इन ratio को multiply कर दूँ तो यहाँ पे B के साथ B कट जाएगा C के साथ C कट जाएगा finally बचेगा numerator में A denominator में D और A by D का मतलब क्या होता है A is to D मुझे मिल जाएगा अब इसको कैसे करना है अब A by B मेरे पास कितरा है 10 by 9 तो डाल दीजे A by B आपका 10 by 9 B by C आपका कितरा है A by D आपका 2 by 3 आगया और यह ratio आपका 2 is to 3 आगया और अच्छा सर गलत है यह तो 40-60 हो रहा था अरे काट के देखो 20 में काटेंगे 2 बार जाएगा 20 में काटेंगे 3 बार जाएगा वही ratio आगया A और D के बीच में और A और D के बीच में 2 is to 3 आगया तो इसी को कहा जाता है आपका compounded ratio यही आपका होता है starting में मैंने कहाता है compounded ratio आपको बता दूँगा तो compounded ratio कुछ नहीं होता अगर आप chain of sequence properly aligned है उनको अगर मैं multiply कर दूँ तो हमेशा मुझे first element और last element के बीच में ratio मिल जाएगा A और D क्योंकि बाकी सारे के सारे आपके कट जाएंगे अगर आगर D E था होता तो D by E लिखते D D कट जाते E F था तो E E कट जाते F G F F कट जाते तो रहेगा कौन कहला element और आखरी element और वही जब ratio को multiply करके हमें पहला और आखरी के बीच में ratio मिलता है उसी को हम compounded ratio कहते है मतला product of ratio is known as compounded ratio और अगर वह product आप जब करते हैं वह chain of sequence में properly aligned है कट जाते हैं तो ratio ultimately आपको first और last का मिलेगा उसी को compounded ratio कहा जाता है और इसी concept से जो A by B मेंने divide किया B by C divide किया C by D divide किया इसी से मैं जबरदस्ट सवाल आपको solve करवाने वाला हूँ जो कि बहुत अच्छे level का सवाल है तो चलिए बढ़ते हैं आपका next सवाल उमीद करता हूँ कि ये concept आपका clear होगा और ये वाला सवाल जो इसको आप जल्दी से लिप्टा दीजे immediately जितने कम टाइम में हो सके और यहां पर आप सभी लोग एक गलती करेंगे सभी लोग जो लोग नहीं जानते हैं जो लोग जानते हैं वो लोग तो गलती नहीं करेंगे is 3,30,000 to his daughter, wife and son in such a way that half of the part of the daughter, one-fourth of the wife, one-fifth part of the son is equal. परसन को 3,30,000 रुपीज बातने थे. किसके किसके बीच में बातने थे? डॉटर, वाइफ और सन के बीच में बातने थे. और ऐसे बातने थे कि डॉटर का हाफ, यह नवई, वाइफ का one-fourth, one-by-four of wife, और सन का one-fifth, one-fifth of son, यह बराबर हो जाए. बस यही उसकी कामना थी, कि डॉटर को जितना दिया जाएगा उसका आधा, वाइफ को जितना जाएगा उसका एक चौत है, और सन को जितना दिया जाएगा, उसका one-fifth बराबर हो जाए, कामखतन. यह देखते ही, आपके दिमाग में एक चीज़ आजाएगा, सार. स्टार्टिंग में तो यही कियेते हैं, जब ऐसा रेशियो मिलता है, तो हम L-SIM denominator का ले लेते हैं, multiply करते हैं, यह गलत है. यह रेशियो है ही नहीं, यह तो equal to है. अब equal to को मुझे रेशियो में convert करने के लिए, यह method आप सोच रहे हैं वो गलत है. वो कब लगता है, अगर तीनो रेशियो होते हैं, यह तो रेशियो ही नहीं है, यह तो equal है, यह तो एक equation है. तो equation से कैसे जाएंगे, मैं आपको एक trick बताओगा. जिस trick में मैं आपको equation से ratio को पलग जपकते लेके चला जओंगा, पलग जपकते हैं. लेकिन उससे पहले क्या होता है क्यूं होता है उसका concept जानना जरूरी है तो trick से पहले हम concept के उपर focus करेंगे तो concept के लिए मैं यह कह सकता हूँ कि अगर यह बराबर यह और यह बराबर यह है तो यह suppose बराबर है आपका k के साथ तो मुझे ratio किसका चाहिए मुझे daughter is to wife और is to son का ratio चाहिए equation नहीं चाहिए ratio चाहिए अलग है दो चीज़ तो अभी अगर मुझे इन दों तीनों के बीच में ratio चाहिए तो मैं कह सकता हूँ कि अगर half of d बराबर k है मैं यहाँ पे extra यहाँ पे alternate यहाँ पे उपर लिख रहे है न तो टूके नहीं आ जाएगा तो d का value में डाल सकता हूँ 2k similarly wife को कितना मिलना होगा अगर one-fourth of wife में एक बार और समझा देता हूँ one-fourth of wife यह भी बराबर अगर आपका k का हो गया तो wife बराबर कितना हो जाएगा यह 4 multiply होने से 4k हो जाएगा तो wife के जगा में डाल सकता 5k तो इसके जगा मैंने डाल दिया directly 5k अब डालने से फाइदा यह हूँ कि k k k k ratio में cancel हो के है cancel होने के बाद मेरा प्यारा ratio आ गया 2 is to 4 is to 5 तो ratio आ गया आपके पास 2 is to 4 is to 5 अब इसी ratio में आपको बस यह रुपे बांट रहे हैं और मुझे सिर्टर का हिस्सा बता रहे है व तो आपको equation से ratio जाने के लिए कुछ नहीं करना सिर्फ उनका जो coefficient है उन coefficient को उल्टा देना है reciprocate कर देना है तो 1 by 2 का उल्टा 2 1 by 4 का उल्टा 4 1 by 5 का उल्टा 5 तो यह ratio आ जाएगा आपका 2 is to 4 is to 5 उमीद है यह चीज आपका clear है लेकिन यह जितना आसान दिक रहा है उतना अगर आपको एक सवाल देता है कि 2 3rd of x is equal to 3 4th of y is equal to 4 5th of z suppose तो वहाँ पे x is to y is to z निकालने के लिए इसका coefficient का reverse 3 by 2, 3 by 4 का reverse 4 by 3, 4 by 5 का reverse 5 by 4 करना होता और यह जब आपका ratio आ जाता अब जाके आपको denominator का LCM लेके multiply करना होता उमीद है यह चीज clear है कि जब भी आपका equal to में मिलें आपको वस उनके coefficient को उल्टा देके ratio बना देना है अब ratio निकलने के बाद मुझे पूचा गया कि अगर मैं 3,30,000 रुपे बांटूंगा इन तीनों के बीच में इसी ratio में 2 is to 4 is to 5 तो daughter का हिस्सा बताओ सबसे पहले तो मुझे बताइए यह 2, 4, 6, 5, 11 पार्ट में अब 11 यहां पे कटा यह तो आपका 3, 3 into 4, 0 यानि कि 30,000 का दुगना यानि कि 60,000 इस सवाल का सही बतर हो जाएगा यानि कि option number 260,000 is the correct answer for this question उमीद है कि यह गजब सा concept आपका clear हो गया और अगर आपका यह गजब सा concept clear हुआ है तो चलिए जल्दी से बढ़ते हैं सबसे interesting चीज यहां पे मैं आपको 3 golden rule बताने वाला हूँ जिससे कि आप बहुत ही आराम से चीज़ों को solve कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं अपना next session जो कि ए golden rules चलिए तो दोस्तों मैंने इन golden rules को 3 part में बाट दिया है rule number 1, rule number 2, rule number 3 ताकि अलग-अलग जब मैं आपको समझा दूँगा तो एक better conceptual clarity रहेगा और यहां पे इन तीनो रूल में मैं एक जलग दिखाऊंगा आपको balancing of ratio का जो कि अपना next section लेने वाला है और वो धमाकेदार होने वाला है वहां पे मैं आपको एक अलग ही दुनिया में लेके चला जाऊंगा लेकिन यहां पे सिर्फ उसका एक जलग दि 17 find the difference between both the initial number तो इसको मैं दो तरीके से करूँगा obvious सी बात है आपको traditional बताना बहुत important है because traditional is the most important part अब traditional में अगर मैं करता तो क्या करता दो number है उनके बीच में ratio 7 is to 13 है तो मैं यह कहता कि पहला number अगर आपका 7x का है तो जो दूसरा number है वो आपका 13x का बन जाएगा क्यूंकि उनके बीच में ratio 7 is to 30 है तो यह 7x होगा तो यह 30x होगा यह तो मैंने starting से बता दिया था अब बोला जा रहा है कि जब दोनों number में 24 का addition बन जाएगा हो जाएगा तो पहले number में अगर मैं 24 add कर दूं तो पहला number कितना बन जाएगा 7x plus 24 दूसरे number में भी अगर मैं 24 का addition कर दू तो यह कितना बन जाएगा 13x plus 24 अब जब 24 दोनों में add कर देता हूँ तो अब जो यह नए numbers आते हैं इनके बीच में जो ratio है वो ratio किसके साथ बराबर हो जाएगा 11 is to 17 के साथ बराबर हो जाएगा अब A is to B का मतलब A by B है तो इन दोनों का ratio बराबर 11 is to 17 अब इन दोनों का ratio क के लिए divide करना होगा कि 7x plus 24 और 13x plus 24 के बीच में ratio यानि कि divide बराबर 11 is to 17 मतलब 11 by 17 अगर यह traditional आपका पूरा concept लेकिन यहां पर आपको बहुत मेहनत करना होगा देखिए 17 into 24, 17 into 7, 13 into 11 अब तक खतमने होगा फिर प्लस माइनस करेंगे इतना पापड बेलने के बाद आपको जाके x का value भी लेगा आप लोग भर बैठे हैं करी दे रहे होंगे इतना x का value निकालने के बाद आपको जो पूछा गया हम निकालेंगे बाद में लेकिन हमें इस method x निकालने के बाद आपको क्या करना है वो भी बता देते हैं आपको पूछा गया the find the difference between the both the initial number तो initial number आपक आपको 6x का value निकालना है इतना आप करके आप इतना answer को tally कर सकते हैं हमारे साथ लेकिन हम जो यहाँ पर advance method बताएंगे वो कुछ और कहता है advance method यह कहता है कि अगर पहले number में 24 का addition हुआ और दूसरे number में भी 24 का addition हुआ तो आपका जो ratio change होता है ratio change होने के बाद भी उनके बीच में different same रहना चाहिए क्योंकि दोनों में बराबर addition हुआ है मतलब सर समझ नहीं है मैं समझाता हूँ आपको अगर मैं कहूँगा कि पहला number आपका 7 parts का था और दूसरा number आपका 13 parts का था पहले number में भी आपने 24 add किया second number में भी आपने 24 add किया तब जाके आपका ratio बन गया 11 is to 17 तो मैं आपको इतना समझाना चाहता हूँ कि जब मैं इसमें 24 add करके यह निकालता हूँ इसमें 24 add करके यह निकालता हूँ तो इसमें भी 24 addition इसमें भी 24 addition हुए तो यह जितने से बढ़ा होगा यह भी उतने से बढ़ना चाहिए क्योंकि 24 24 तो बराबर बढ़े रहे हैं और अगर बराबर बढ़ रहे हैं तो यह 7 से 11 कितना बढ़ा है 4 part बढ़ा है यह 13 से 17 कितना चार पार्ट बढ़ा है तो यह जो 4 चार पार्ट बढ़ गए कितने आने के वज़े से कितने add करने के वज़े से 24 तो मैं यह कह सकता हूँ कि 4 पार्ट बराबर 24 तो यहीं से आपको निकल के आ जाएगा एक पार्ट बराबर कितना आ जाएगा 6 आ जाएगा और चार पार्ट उन दोनों के बीच में difference आपका कितने पार्ट का है, 7 और 13 के बीच में 6 पार्ट का है, अगर 1 पार्ट आपका 6 है, तो 6 पार्ट आपका 6 इंटो 6 कितना आ जाएगा, 36 आ जाएगा correct answer, मतलब आपको कुछ मेहनत नहीं करना था, direct screen के उपर से करना था, कैसे, अब 7, 13, 11, 17, 7 से 11 4 पार्ट, 13 से 17, 4 पार्ट, 4 पार्ट जो दोनों बढ़े, 24 एड होने के वज़े से बढ़े, 4 पार्ट का वैल्यू 24 तो एक पार्ट का वैल्यू 6, आपको तो initial number के बीच में difference चाहिए, initial number तो 7 और 13 पार्ट के थे, तो उनके बीच में difference 6 पार्ट का होगा, तो एक पार्ट अ और कहाँ पर डाल सकते हैं, अब देखिए यह जो income वाला सवाल है, यहाँ पर भी डाला जा सकता है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा, the ratio of the monthly incomes of Ram and Sham is 9 is to 8, Ram और Sham का जो monthly income है, वो किस ratio में है, 9 is to 8 ratio में है, and their monthly expenditures are in the ratio 7 is to 6, और उनका जो monthly expenditure है, वो कि ratio में रहता है, 7 is to 6 ratio में रहता है, अब मुझे बोला गया, if each of them saves rupees 8,000 per month, अगर दोनों के दोनों 8,000 रुपे प्रती महीने save करते हैं, तो बोला गया है, find the sum of their monthly income, तो उनका sum monthly income का कितना होगा, सवाल सिंपल है, सबसे पहले तो मैंने देखा कि एक बंदा अपना Ram है, और income मैंने देखा, तो वो income आपका किस ratio में था, 9 is to 8 के ratio में था, और उनका जो expenditure है, वो मैंने देखा, तो किस ratio में था, वो आपका 7 is to 6 ratio में था, तो सबसे पहले बताईए कि यहाँ पे कौन सा ऐसा चीज है, जिसने मुझे यह प्रूफ कर दिया, कि यह rule number 1 में लगी जाएगा वो है 8,000 का savings कैसे, कि A ने भी, each of them saves, 8,000 मतलब A ने भी 8,000 सेव किया होगा, और B ने भी 8,000 सेव किया होगा, मतलब यह उल्टा दे रहा है, कि 8,000, 8,000 सेव कर रहा है, मतलब यहाँ पे ratio के बीच में जो difference है, वो same रह रहा है, अगर ratio के बीच में difference है, मतलब दोनों का saving से, दोनों का difference है, तो यह rule number one में लग सकता है, सर, थोड़ा clarity, दिखाई, income 9 part, expenditure अगर 7 part वाकई में है, तो 9 part income से 7 part का expenditure गया, तो 2 part का saving रहा, सर, starting वाले question में तो कुछ अलग ले थे, यहाँ पे मेरा luck साथ है, कि यह पूरा properly balanced होके मुझे दिया गया है, कि जैसे कि 8 part का income कर रहा ता शा, 6 part खर्चा कर दिया, 6 part जाने के बाद उसका जो savings होगा, वो कितना का होगा, 2 part का होगा, तो यहीं से मुझे पता चल गया कि दोनों के savings क्या है, बराबर है, इसका भी 2, इसका भी 2, और यह जो दोनों के savings, 2-2 part के बराबर चल रहे हैं, वो कितने के है, 8,000, इसका भ monthly income, तो इसका income 9, इसका income 8, तो total 9 plus 8 income, monthly income total कितने होगा, 17 parts होगा, तो एक part अगर 4000, तो 17 part आपका कितना आ जाएगा, 17 into 4000, 17 into 4K, या फिर 4000 जिसको हम कह सकते हैं, 68,000, तो इसी तरह से सवाल को solve कर सकते हैं, सर, यह ratio क्या हमेशा ऐसा different same देगा, different same होना चाहिए, अगर सवाल में directly different same हो रहा है, तो आपका किस्मत अगर नहीं हो रहा है, तो उसको कैसे करेंगे, उसको अगले सवाल में मैं आपको दिखाऊँगा, लेकिन सर, क्या यह savings 8,000, दोनों का होगा माई नहीं, इसका 8,000, इसका 3,000 नहीं हो सकता है, लेकिन तब और यह rule number one नहीं लेगेगा, तब आपको purely traditional जाना होगा, और purely traditional कैसे जाएंगे, मैं आपको वो भी सिखा देता हूँ, purely traditional जाने के लिए आप वेराइटी वेस में का और solve कर सकते हैं, तीन तरीके से कर सकते हैं, आपको basic से कहता हूँ, ठीक है, basic method से अगर मैं आपको कहूँगा, तो A का income को मै ले लेता हूँ, 9X, और B के income को ले लेता हूँ, 8X, A के expenditure को मैं ले लेता हूँ, 7Y, यह तो मैंने starting में clear किया है, क्योंकि income का अलग ratio 9 is to 8, expenditure का अलग ratio 7 is to 6, तो A का expenditure 7Y तो A नहीं है, राम है, शाम है, ठीक है, मैं उनको A भी कर दे रहा हूँ, शाम का expenditure है, सब तो 6Y, तो income से expenditure जाने के बाद आजाता है, आपका savings, जो आपको दिया गया है, सबाद में अगर यह 4000 दिया जाता है, तो 4000 लेते, अगर इधर इसको minus करूँगा, income से expenditure, तो यह इसका savings, यहाँ पे अगर सबाद में, एक का 4000, एक का 6000 देता, तो आप इस equation को solve कर देता है, आपका answer आ जाता है, किसी भी तरीके से कर सकते हैं, यह तो एक तरीका मैंने कहा कि, income से expenditure को minus करके savings, यह lengthy process है, यहाँ पे double variable के सवाल आ जाएंगे, लेकिन इसको single variable में भी आप solve कर सकते हैं, किता भी शायद इस solution इस तरीके से दिया है, लेकिन इसको थोड़ा और advance way में solve किया जा सकता है, सवाल को हटाते हैं, ताकि हम और एक तरीके से कर सकते हैं, कैसे, अगर मैं दो variables ना लेके, एक single variable में इस सवाल को solve करने के पीछे जाओ, तो मैं क्या करूँगा, मैं right hand side में एक ratio को रख दूँगा, अब आपके पास दो ratio है, एक income का, एक expenditure का, आप RHS में किसको रखेंगे, यह आपके मर्जी, तो suppose मैं easy terms में समझाने के लिए, मैं RHS में expenditure का ratio रखना चाहता हूँ, sir, मैं कुछ समझा नहीं, मैं अभी समझाता हूँ, तो मुझे यह बताईए कि मैंने suppose, RAM के income को 9x लिया, ठीक है, और sham के income को suppose मैंने 8x लिया, ठीक है, RAM का savings कितना था, sir, RAM का savings आपका 4,000, दोनों दे रहा हूँ आपको, ठीक है, तो यहाँ पर इस question में दोनों का savings कितना हुआ है, 8,000 का हुआ है, अगर दोनों का savings 8,000 का हुआ है, तो income से मैंने जो बचाया है, उसको अगर मैं निकाल दू तो बाकी का खर्चा हुआ होगा, तो 9x से अगर इसने 8,000 का savings किया है, तो 8,000 जा राम का, अब राम का और श्याम का जो expenditure का खर्चे का ratio है, वो कितने का है, 7 is to 6, खर्चे का ratio, 7 is to 6, यह इसका खर्चा, इनका ratio कितना आगया आपके पस, 7 is to 6, इससे भी आप solve कर सकते हैं, आपको एक्स का value मिल जाएगा, एक्स का value मिलने के बाद आपको दोनों के income का sum चाहि राम का expenditure को suppose आप ले लिए 7y, ले लिए ना, श्याम का expenditure को ले लिए 6y, अब 7y खर्चा था plus savings था 8,000, 6y खर्चा था plus savings था 8,000, मतलब मैंने इतना खर्चा, इतना savings, इतना कर्चा, इतना savings, खर्चा और savings मिलने के बाद क्या आ जाता है, income आ जाता है, तो यह राम का income, यह श 7y प्लस 8,000, 6y प्लस 8,000 और उन दोनों को add करने से दोनों का total income आजाएगा सवाल एक method में आपको 4 कह दिया ताकि आप परेशान ना हो, tension ना लो लेकिन ऐसा सवाल usually आपको इस ratio के trick में देखने के लिए मिल जाएंगे इसके लिए मैं अभी आपको लेके चलता हूँ, अपना प्यारा सब next सवाल जो कि आपके सामने already नहीं आया होगा क्योंकि मिटा रहें, मिटा नहीं, तो आपके सामने ये रहा next सवाल तो यहाँ पर मैं ये next सवाल डिस्प्ले करने से पहले नहीं डिस्प्ले क्या क्योंकि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि सर क्या हमेशा increase or decrease होना मतलब same होना mandatory है मैंने का नहीं mandatory नहीं है, लेकिन एक ऐसा chapter है, जो कि ages, ये सवाल दिख रहे हैं, जो कि ये ages वहाँ पे आपका age के बीच में difference same होना mandatory है, सर कैसे थोड़ा प्रूफ करके दिखा सकते हैं, वो प्रूफ करने के लिए में बोलना हूँ कि इसको आप traditional में कैसे करेंगे, आप जानते होंगे, ठीक है, मैंने अभी age पढ़ाने का ठीक है नहीं लिया, तो मैं इसको directly इस method में करके दिखाना चाहता हूँ कि एजस के जो भी problems होंगे, वो इस method से तो solve हो जाएंगे, अगर आपको कुछ साल पहले का और कुछ साल बाद का मतलब दो different time का ratio अगर आपको दिया गया हो तो, यहाँ पर मुझे एक ratio मिला कब का, 6 साल पहले का, 7 is to 3, और एक ratio मिला 8 साल बाद का, 7 is to 4, ऐसे सवाल आपने डे बत हो रहा है, एक B की mother है, और एक अपना B है, और B के mother और B के age के बीच में जो ratio है, वो कितने का है, वो 7 is to 3 का है, वो कितने का है, 7 is to 3 का है, और यह जो 7 is to 3 का ratio है, वो कम है, 6 years ago, मतलब यह ratio आपका 6 साल पहले का आगया, कितना, 7 is to 3, किया यहां तक clear है, अब मुझे और दिया जा रहे है, कि 8 years है, आठ साल के बाद, जो ratio आजाएगा, वो आजाएगा, उनका कितना, 7 is to 4, दन पूछा गया, find the present age of B, B का present age मुझे बताईए, अब मैं आप से यह पूछना चाहता हूँ, कोई भी इनसान हो, जिसके 6 साल पहले और 8 साल बाद के उमर के अगर मैं ब जोड़ा common sense, दिमाग इस्तमाल करेंगे, तो 14 दिखेगा, कैसे, अगर मैं बात कहूँ कि आज मुझे suppose 25 साल का उमर है, तो 6 साल पहले मुझे 19 साल था, और 8 साल बाद मुझे 33 years होगा, 33 और 19 के बीच में difference कितने का है, 44 का है, 14 का है, similarly कोई भी person हो, अगर आप जो अभी वीड 14 और 28 के बीच में gap कितने का है, 14 years का है, तो मैं यह कह सकता हूँ, चाहे mother की बात की जाए, या बेटे की बात की जाए, या बी की बात की जाए, दोनों के age कि में 14 साल का gap तो आया होगा इसी दोरा है, और अगर यह gap 14 का बराबर है, तो उनके ratio के बीच में difference भी बराबर होना चाहिए according to rule number one, but जब मैंने difference देखा, तो 7 और 7 के बीच में difference जीरो है, 3 और 4 के बीच में difference तो 1 है, अब difference तो सेम नहीं है, आपका method काम नहीं आएगा, यह मेरा method नहीं है, यह ratio का natural approach होता है, अब अगर difference नहीं है, तो आप difference को same minute में मना सकते हैं, sorry, minute तो बहुत जादा हो जा में multiply कर दीजिए, नीचे difference जो है, 7 और 4 का वो कितने का है, वो 3 का है, उसको उपर multiply कर दीजिए, मतलब उपर ratio का difference 7 और 3 का 4 नीचे multiply, नीचे ratio का difference 7 और 4 का 3 उपर multiply, अब multiply करते ही, 7 into 3 यह 21, 3 into 3 यह 9 बन जाएगा, 7 into 4 यह 28 और यह 4 into 4 यह 16 बन जाएगा, अब यह ratio चेंज न से काटेंगे, 7 is to 3, ratio is variable ना, और ratio यहाँ पर change नहीं हुआ, आप multiply करने से ratio चेंज नहीं होता, यहाँ के भी ratio में multiply हुआ, ratio चेंज नहीं होता, यहाँ को पता है कि दोनों में 14 years का gap difference आना चाहिए था, अब दोनों में 14 years का difference सेम होगा, तो यह ratio में भी difference सेम चाहिए, लेकिन आपको नहीं मिला था, तो अब मिल गया, 21 और 28 के बीच में gap कितने part का आ रहा है, 7 parts का, 9 और 16 में difference कितने part का आ रहा है, 7 part का, और यह जो mother में और बेटे में B में, जो 7 parts का difference आया है, वो कितने साल में आया है, 14 साल में आया है, काम खाता, अगर 7 part बराबर 14 years का हो गया, तो म मुझे पूछा क्या गया है, find the present age of B, B का present age बताइए, देखिए मैं यह मानता हूँ, आपके साथ agree करता हूँ कि यह A, sorry, यह mother है, और यह B है, B 9 part तो मुझे दिख रहा है, 1 part अगर 2, तो 9 part 9 into 18 वो मुझे दिख रहा है, लेकिन 18 is not the correct answer for this question, why, because जो उपर वाला ratio है, वो कब क है, 6 साल पहले का, मतलब जो उपर age आया B का 18 वो कब का है, 6 साल पहले का, अगर 6 साल पहले B 18 का था, तो अभी present में B को कितना हुआ होगा, 18, प्लस और 6 मिलके 24, क्योंकि इसी 6 साल में, वो 6 साल बढ़ भी तो गया होगा, क्योंकि 6 साल पहले का उमर है 18, तो 6 साल बाद ही त मुझे पता है, तो अभी मुझे 16 लेके clear करने दीजे, मैं अगर 18 से नहीं जाओगा, तो मैं इदर से देख सकता हूँ कि B का 16 पार्ट का भी age हो रहा है, एक पार्ट बराबर दो तो 16 पार्ट आपका कितना होगा, 16 इंटू तो 32 येर्स होगा, लेकिन B जो 32 येर्स होगा, वो कब होगा, 8 साल बाद, क्योंकि ये second ratio से निला है, और second ratio आट साल बाद का है, तो अगर कोई आदमी 8 साल बाद 32 का होने वाला है, अभी तक हुआ तो नहीं, तो अभी 32 से 8 कमी तो होगा, तो इदर से भी मैं B का present निकाल सकता हूँ कि 32 से 8 कमी तो होगा, यानि कि अब भी दिमाग में perfectly fit बैठा होगा, अगर मज़ा आएगा होगा, तो definitely like कीजे ताकि हम बढ़ सकें अपने ratio का, जो golden rule है, उसका rule number 2, और rule number 2 को समझाने के लिए ये मैंने अपना second सवाल आपके सामने display किया है, rule number 2 बहुत ही प्यारा है, जैसे rule number 1 में आपके दोनों चीजों के बीच अच्छा होगा, जिसमें अभी प्रूफ किया, लेकिन rule number 2 में थोड़ा आग है, rule number 2 ये कहता है, कि अगर आपका एक चीज ही change हो, और दूसरा चीज constant यानि कि fixed रहे, तभी में rule 2 लगा सकता हूँ, क्या है, the ratio of milk to water is 7 to 9, आपके पास जो milk और water है, उसके बीच में जो ratio है, व 27 liters of water is added, अगर 27 liter का water add किया जाएगा, the ratio becomes 7 to 12, तो यह जो milk और water के बीच में जो ratio है, वो कितने का बन जाएगा, 7 to 12 का बन जाएगा, find the amount of milk in the mixture, then मुझे कितने amount का milk है mixture में वो निकालना है, अब मैं आपको यहाँ पर पूछना चाहता हूँ, कि यहाँ पर दोनों चीजे नमर वान नहीं लगा सकता है, क्योंकि यहाँ पर चेंजे सिर्फ वाटर में हुआ है, लेकिन रूल नमर टू लगा सकता हूँ, क्योंकि आपका milk जो है वो constant है, क्योंकि जो changes आया, 27 liter water मतला water में आया, और अगर water में आया, तो milk तो बराबर constant रहना चाहिए, क्या milk constant है, बिल मतलब में यह कहना चाहता हूँ, कि अगर starting में मेरे पास water 9 part का था, तो अब 27 liter water add होने के बाद water 12 part का हो चुका है, 9 से 12 कम बनता है, जब 3 part का addition होता है, तो 3 part का water मिलाने से 9 से 12 होगा, तो water 3 part का मिला गया है, और कितने liter का मिला गया, 27, मतलब 3 part बराबर 27 liter बन गया, अगर 3 part 27 liter बन गया, तो 1 part बराबर यहां पर आपका divide करने से 9 liter आगया, जिसके कोई जरूरत नहीं, मैं सिखा रहा हूं तो सिखा थे, एक part बराबर अगर आपका 9 liter आगया, तो आपको पूछा गया है, कि मिल्क के मिक्स्चर में कितना था, अब पहले की बात करें, या अब की बात क अगर यह balance नहीं होता, यहां पर तो साथ और साथ बराबर है, आपके दिमाग में इतने सवाल जो फूडते रहते हैं, उसका कभी answer हमने नहीं दिया क्या, हम हर सवाल का answer देते हैं, तो यह रहा आपका next सवाल, जहां पर आपको rule 2 लगाना है, और balance नहीं हुआ होगा, आपक सवाल को पढ़ा, the ratio of milk to water is 5 is to 3, same सवाल है, पूरा copy पर सवाल है, बस यहां पर balance करना सिखाऊंगा, और कुछ नहीं उससे ज्यादा, ratio जो है, milk to water के बीच में, वो कितने का है, 5 is to 3 का है, तो मैं यह कह सकता हूँ, कि milk और water के बीच में, ratio आपका 5 is to 3 का है, if 68 liters of water is added, अगर 68 8 liters का water add किया गया, तो यह जो ratio बन गया, 7 is to 11, तो आपको पूछा गया है, कि the find the new amount of water in the mixture, ने, मात्रा बताए, water के, बोल जाए जो निकालना है, अब सबसे पहले तो focus में ने यह किया, कि अगर changes water में आया है सिर्फ, तो milk तो अपना constant रहना चाहिए, और अगर milk constant रहना चाह तो अब भी 5 part का होना चाहिए था, लेकि नहीं है, तो मुझे दोनों जगा milk को बराबर बनाने हैं, क्यों, क्योंकि milk में तो changes हुआ ही नहीं, तो ratio balance नहीं है, तो ratio को balance बनाने है, मैंने क्या काता है, आपको एक छोड़ा छोड़ा जलक दिखाऊंगा balancing का, तो यहां पे ratio balance न बन जाएगा, और नीचे के ratio में 5 multiply कर दो, तो 35 मतलब आप यह कह सकते हैं, कि उपर वाला नीचे, नीचे वाला उपर, नहीं तो LCM करना है, 5 और 7 के तरह है, 35 बनाना है, तो 35 बनाने के लिए 5 में 7, और 7 में 5 multiply होगा, अब यह जब पहला ratio multiply होगा, तो 7 into 5 बन जाएगा आप आपका 35, यह आपका 7 into 3 बन जाएगा 21, 7 into 5 बन जाएगा आपका again 35, जो हम चाहते थे, 11 into 5 बन जाएगा आपका 55, तो मैं यह कह सकता हूं, कि अगर milk मेरा starting में 35 parts था, तो वो अब भी 35 parts है, बराबर हो चुका है, लेकिन उस according water जो 21 parts का हुआ करता था, वो अब 55 parts का होना चाह है, तो water 21 से 55 हो गया है, मतलब कितना part बढ़ गया है, difference देखे, 34 parts बढ़ चुका है, अब यह जो 34 parts बढ़ा है, मतलब add करने से बढ़ा है, और यह 34 parts जो add किया गया है, वो कितने के बराबर हैं, 68 liters तो आड किया थे, तो 34 parts बराबर 68 liters, 34 parts बराबर 68 liters, तो 1 part बराबर यहां पे मेरे पास दो लिटर आ गया डिवाइड करके देख सकते हैं वन पार्ट अगर आपका दो लिटर आ गया तो मुझे पूछा गया है कि find the new amount of water in the mixture सर पुराना amount 21 part का था water लेकिन नया amount कितने का है 55 parts का है तो मुझे सिर्फ 55 parts का value निकाल ला है तो 55 parts का value कैसे निकालेंगा वन पार्ट बराबर दो तो 55 parts बराबर 55 into 2 यानि कि 110 later will be the correct answer for this question I guess कि जितने भी ऐसे सवाल आएंगे आप उनको लिप्टा सकते हैं जब आपका एक चीज फिक्स्ट हो और दूसरा ही चेंज में तरक्की हो या फिर increment हो या फिर decrement हो तो जो fixed है उसको आपको ratio बैलंस करके fixed करना ही होगा फिर आपका answer आपके सामने होगा उमीद करता हूँ कि ये मला आया होगा एक बार आपने like का बटन दबाई दिया होगा अब बढ़ते हैं आगे एक प्यारा कम डालता हूँ लेकिन मेरा काम है सिखाना आपका काम है सीखना अगर आप प्रक्टिकली इस चीज को बहुत प्रक्टिस कर सकते हैं तो लगा सकते हैं तो कोई बात नहीं है और इतना बोलने के बाद अगर आप सोचने कि बहुत ट्राडिशनल भी बनाते और मेरे पास भी ट्राडिशनल के अलावा कोई दूसरा option नहीं है, एक है, वो छोड़ दीजे, वो सब के पास होता है, जो भी है, तो अगर मैं बोलूँगा कि A का age 3 साल बाद, B का age 3 साल पहले, उनके बीच में ratio 10 to 9 था, तो मैं यह कहा सकता हूँ कि मेरा जो present age है, suppose A का age A है और B का age B है, यह तो fixed है, A का age 3 साल बाद कितना होगा, A plus 3, B का age 3 साल पहले कितना होगा, B minus 3, और A का age 3 साल बाद, B का age 3 साल पहले के बीच में ratio कितना था, 10 to 9, किया रहे, दूसरा relation कहा से लाएंगे, respective ratio between A's age 3 years ago, A का age 3 साल पहले, B is age after 3 years, B का age 3 साल बाद, जो ratio आता हो कितने का आता है, 17 to 21, so this is your first ratio, this is the second ratio, दो ratio आने के बाद, अब मुझे अगर पूछा गया, what is the A's present age, यहने के A निकालना है, तो मेरे पास कोई दूसरा option में, इससे linear equation in 2 variable निकालना होगा, इससे linear equation in 2 variable निकालना होगा, फिर आपको solve करना होगा, मतलब इसको कैसे करना होगा, 9A plus 27, 10B ऐसे करका होगा, यहाँ पर A और B के term में एक equation, यहाँ से आपको A और B के term में एक equation, दोनों equation को solve करने के बाद, आपको A और B के values मिलेंगे, लेकिन मुझे इतना मेनत नहीं करना, ऐसे सवालों को traditional के अलावा, अग चीज सिखाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, यह आपका पहला option 39, 35, 27, 41 और 37 का है, सवार आपको क्या पूछा गया, what is A's percentage, A का percentage कितना है, तो मुझे सबसे पहला बताईए कि A का percentage कितना है, मतलब यह सारे के सारे option में जो दीवन है, वो A के percentage ही given है, अगर A के percentage given है, मतलब A का value given है, आपको जब भी कोई बोलता है कि A और B के age के बीच में ratio 10 is to 9 है, तो आप क्या करते हैं, A is equal to 10x, B is equal to 9x, और कभी सोचे हैं कि अगर मैं कहूं A और B के बीच में ratio, suppose मैं कहता हूं कि 7 is to 3, तो आप क्या करते हैं, A को अगर मैं 7x लोंगा, तो B को मैं 3x लोंगा, यह करते हैं, क्या आपने कभी सोचा है कि 7x या 3x का मतलब क्या है, A is chapter में usually आपके जो सवाल आते हैं, वो whole numbers में आएंगे, और अगर आपके whole numbers में आने चाहिए, A जो हो whole number में अगर आएगा, तो यह total part A का whole number होगा, तो यानि कि 7x यानि कि 7 का multiple ही होगा, अगर 7 का कोई एक multiple है तो मैं यह कहा सकता हूँ कि 7x का मतलब अगर 7 का multiple, तो B is equal to 3x मतलब 3 का कोई एक multiple है, X multiple, कितने बार वो नहीं पता, लेकिन 3 का multiple होना चाहिए, तो यही छोटा सा hint को में डालूँगा सवाल में, कि अगर A का present age 39 वाकई में होगा, तो A 3 साल बाद, अगर 10 is to 9 ratio करता है, तो 10 का multiple होना चाहिए, कब? 3 साल बाद, तो मैं देखा कि 39 में 3 जोडते हैं, 42, यह अगर 10 is to 9 ratio किसी के साथ कर रहा होगा, तो यह 10 का multiple होना चाहिए, 3 साल बाद, लेकिन क्या 40 to 10 का multiple है, नो, not a multiple of 10, तो यह आपका answer कभी नहीं हो सकता, सिमले अगर मैं 35 की बात करूँ, तो 35 not a multiple of 10, so this will be discarded again, 41, sir, बीच में छोड़ने हैं, मुझे पता है क्यों छोड़े, 41 plus 3 will be 44, after 3 years, it should be a multiple of 10, is it a multiple of 10, no, so now move on to 27, if I add 27 and 3, after 3 years, it will be 30, and 30 is a multiple of 10, sir, यह answer होगा, नहीं होगा, क्यों, 37 भी तो है, क्योंकि 37 भी 3 साल बाद 40 बन जाएगा, और 40 बनते ही यह भी आपका 10 का multiple बनने लग गया, तो sir, अब आपका method fail हो गया, क्या, सिर्फ एक ही option चाहिए तो नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, method अब भी यह बरकरार है, कैसा बरकरार है, अब मेरे पास दूसरा equation भी तो बरकरार है न, ऐसा तो नहीं है, कि सिर्फ a 3 साल बाद 10 का multiple हो, यही data मेरे पास limited है, मे 24 एक 17 का multiple होना चाहिए, क्या 24 एक 17 का multiple है, no, not at all, but अगर मैं बात करूंगा, 37 एक दूसरा option मेरे पास available है, जो पहला condition satisfy कर रहा है, दूसरे condition के हिसाफ से, अगर एक प्रेजेंटेज 37 है, तो 3 साल पहले, 37 minus 3, 34 होना चाहिए, और 3 साल पहले, it should be a multiple of 17, and since 34 is a multiple of 17, 17, 2 जा 34 न, so this 37 satisfies both the condition that after 3 years, it is a multiple of 10, and before 3 years, it was a multiple of 17, so hence, it is satisfying both the conditions, so this will be the answer, and 99.99% cases में आपको 2 options मिलेंगे, जहां पे आपके दोनों के दोनों vary कर रहे होंगे, मतलब दोनों के दोनों satisfy कर रहे होंगे, दोनों equations को, and it is, मतलब मैंने आँख बंद करके मार सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है, तो यहां पर अगर आपको फिर भी doubt है, तो मुझे मत पूछे, comment करके मत पूछेगा, कि सर दो option अगर होते, तो आपको पता है कि आपको traditional में सिखाया गया है, मैं यह नहीं कि सिरफ आपको trick के उपर dependent करवाता हूँ, आपको मैंने traditional में बताया हुआ है, so it's completely depend upon you, how you utilize the resources, मेरा का मैं आपको provide करना, now it's your turn to take it, accept it, और deny, तो चलिए उमीद कहता हूँ कि अभी तक अगर शेशन आपको मज़ेतार लगाओगा, एक पर like कर दीजे, ताकि मैं next जवर्दस concept के और आपके लेके चलू, जो कि यह balancing of ratio, ratio का सबसे important, सबसे गजब, सबसे, मतलब जाजवाब, सबसे खतरना concept है वो, तो चलिए बढ़ते हैं अपना next session जो कि यह balancing of ratio चलिए, तो दोस्तों अब बारी है ratio का सबसे powerful concept है, यानि कि balancing of ratio सीखने का, अब यह balancing में आपको करना क्या होता है, सब कुछ मैं एक एक करके stepwise बताऊंगा, तो बिल्कुल skip मत किजिएगा, क्योंकि बहुत ही म ratio of इतना, but by mistake it was divided in the ratio of इतना, the amount in excess received by C, मतलब एक पैसा है कुछ, पांच हजार दोसो का, उसको उस पांच हजार दोसो रुपे को आपको actually किस ratio में बाटना था, 1 by 3, is to 1 by 4, is to 1 by 2 ratio में बाटना था, सबसे पहले तुम्हें देख लूँगा कि यह जो गंदा गंदा fraction ही, इसक का LC, मैंने 12 का multiplication किया, 12 का multiplication करते ही है, जो ratio निकल किया है, बड़ा प्यारा सा 4 is to 3 is to 6 कहा गया, मतलब actually, मुझे 5,200 को इस ratio में बाटना था, लेकिन क्या मैंने इस ratio में बाटना, नहीं, मैंने गलती से इसको किस ratio में बाट दिया, मैंने इसको 7 is to 4 is to 15 के ratio में बाट दिया, अ अब आपको पूचा गया है, इस नए ratio में बाटने के कारण C को excess कितना मिल गया, तो आप क्या करते हैं, मैं आपको बताता हूं, अब पहले 5,200 को इस ratio में बाट दे, और C का share निकलते, फिर 5,200 को इस ratio में बाट दे, फिर C का share निकलते, अब इधर से, इधर वाले में कितना difference आता है वही access होगा फिर निकालते हैं लेकिन मैं एक ही calculation में निकालूँगा और वही बहुत है simple से लेकिन उसके लिए आपको कुछ सीखना होगा क्या पैसा तो भाई या 5200 ही जा रहे है चाहे इस रेशियो में जाए या इस रेशियो अगर मैं नीचे देखू तो 7 प्लस 4 11 प्लस 15 नीचे उनका जो सम है तीनों को जोडने से 16 पार्ट्स का आएगा अब बैटा चाहे आप आपस में जितना भी चेंज कर लो वही पैसा अगर आप आपस में ले रहें तो इन दोनों के पैसा को जब भी मैं एड करूंगा तो बराबर रहना चाहिए अरे मेरा पैसा A का पैसा B के पास जा सकता है B का C के साथ लेकिन A B C के बीच में तो रहेगा तो इधर भी आड करने से 5200 इधर भी आड करने से बवराबर आना चाहिए लेकिन यहां पर तुटार थोटीन हो रहा है यहां पर टूंटी सिक्सश्बाट हो रहा हैustर तो अब मुझे बैलंस करना की बाया तुम दोनों जो सम होना तुम तो सेम होने चाहिए लेकिन तुम सेम क्यासे नहींowych ऑधें करण अब थोच ग multiply करना है तो उपर वाले ratio में जब मैं 2 का multiplication में दो बार लिख रहा हूँ जब की ज़रूत ने आप यहीं पर काट के 8, 6 और 12 कर पाते हैं लेकिन मेरा काम है clarity देना आपको तो चलिए पहले वाले ratio में अगर मैं multiply करता ये 8 आता 3 into 2 ये आता 6 और ये 6 into 2 आता 12 मतलब actually इस ratio में बांटना चाहिए था लेकिन हमने गलती से 7 is to 4 is to 15 के ratio में बांट दिया तो अभी आपको पूछा गया है C excess कितना ले रहा है मतलब actually में C को 12 पार्ट लेना था लेकिन इस ratio में बांटने के कारण C को 15 पार्ट में मिल गया है मतलब अब मैं कह सकता हूँ कि ratio balance है मतलब उपर वाला और नीचे वाला एक दूसरे के साथ एक uniform ratio maintain कर रहे है यहाँ पर भी आपका अगर x में चल दा होगा नीचे भी आपका x में सर समझ में नहीं आ उपर यह अगर 8x यह 6x और यह 12x है तो यह 7x, 4x और 15x ही होगा y की आने के ज़रत नहीं क्योंकि यह पूरा balance होके एक single uniform ratio बन चुका है अब अगर एक को 12 parts मिलना था लेकिन x मिल गया उसको मतलब total मिल गया उसको 15 parts तो clearly यहाँ पर c को x कितरा मिला sir c को x मिला है 12 और 15 के बीच में difference यानि की 3 parts तो आपको सिर्फ 3 parts का value निकालने अब 3 parts का value मैं कैसा निकालूंगा मुझे पता है कि चाहे मैं उपर add करूं या नीचे add करूं total तो भहिया 26 parts का 26 parts ही रहेगा हाँ sir क्योंकि मैंने already दोनों को 26 बना दिया और total जो 26 parts होता है total sum ABC का कितना होना चाहिए 5200 ही तो रुपे बांट रहे तो 26 parts बराबर आपका आगया 5200 अगर 26 parts बराबर 5200 तो एक part बराबर divide करने से 200 नहीं आ जाएगा 262 जा 52 इतना तो करी सकते हैं तो एक part अगर आपका 200 आगया तो 3 parts बराबर आपका कितना आगया 200 into 3 यानि कि 600 का आगया मतलब कुछ calculation नहीं देखते ही आप बना सकते थे इन सथ सवालों को लेकिन इसके लिए सीखना ज़रूरी है अब आप अगर कहेंगे और भी कुछ conceptual clarity बहुत चीज निकाल सकते हैं अब आपको अगर मैं पूछू कि C के पास यह जो 2 parts extra आया sorry 3 parts extra आया वो कहां से आया अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि A का 1 part कम हो गया 8 से 7 B का 2 parts कम हो गया 6 से 4 और यही जो इसका 1 part कम हो गया इसका 2 part कम हो गया वही 3 parts excess कहां चला गया 12 से 15 C के पास extra 3 चला गया मतलब देखा पूरा का पूरा balance है जो 3 यहां से जाता है वो 3 इसके पास आता है जो 3 इसके पास आता है वो यहीं से गया है मतलब सारा का सारा चीज अगर आपको बोला पूछा जाता कि B का share कितने से कम हो गया तो आपको 2 part निकालना था एक part अगर 200 तो 2 part आपका 400 A का share कितने से कम हो तो एक part answer आता एक part तो आपका 200 ही है तो इसी तरह से आपको मैं दूसरा सवाल डिस्प्ले कर रहा हूँ और उमीद करता हूँ कि आप एक बार खुद के उपर भरोसा रखके pause करके कीजिए और पूरा copy paste सवाल है ताकि मैं आपको एक confidence देना चाहता हूँ कि आप सीख रहे हैं आपको ऐसे demoralize करने का मैरा कोई motto नहीं है तो पूरा का पूरा अभी ये second जो question है अब प्लीज एक बार try कीजिए बस यही request है आप सभी से फिर मज़ा आएगा आपको हाँ सर सीखे ठीक है pause कीजिए और कीजिए चली उमीद करता हूँ कि pause करके आप लोगों ने करी लिया होगा answer और अगर कर लिया होगा तो मिलाने का बारी है कि आपने जो क्या वो सही है या गलत है सवाल हमें क्या दे रहा है कि a sum of money was to be divided among a, b, and c in the ratio इत्रा कुछ पैसा जो कि a, b, और c के बीच में किस ratio में बाटा जाना चाहिए था 1 by 4 is to 1 by 6 is to 1 by 3 ratio में बाटा जाना चाहिए था कि जो पैसा है आपका किस ratio में बाटा जाना चाहिए था 1 by 4 is to 1 by 6 is to 1 by 3 ratio में बाटा जाना चाहिए था तो इस ratio को पहले तो whole number में convert कर देते है 4, 6 और 3 का il sim 12 होता है अगर मैं 12 multiply कर दू तो ये ratio आजाएगा आपका 3, 2 और 4 मतलब पैसा जो है वो 3 is to 2 is to 4 ratio में actually बाटा जाना चाहिए था बट गलती से ये जो divide हो गया वो किस ratio में divide हो गया 7 is to 8 is to 12 ratio में divide हो गया अब गलती से चाहे इसका पैसा इधर जाए उसका पैसा इधर जाए पैसा तो इन्हीं तीनों के पास ही रहेगा मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये अगर 3 ये अगर 2 और ये अगर 4 लिया है तो 3 प्लस 2, 5 प्लस 4 इन्होंने total 9 parts लिया है और यहाँ पे अगर इसने 7, 8, 15, plus 12 27 parts लिया अब ये तो नहीं हो सकता कि पैसा जो है इधर 9 parts और इधर 27 parts total पैसा तो अपना fix ही होगा वो आपस में ही बांटा गया होगा balancing तो अभी मुझे ये पता चल गया है कि दोनों का जो total sum है वो तो same होना चाहिए तो 9 को 27 मनाने के लिए मैं उपर वाले ratio में 3 multiply कर सकता हूँ और हाँ एक चीज हाँ अगर आपको लग रहा है कि नीचे वाला सम्वान हमेशा ऐसे उपर वाले के multiple में आ जाएगा एक ही ratio में multiply ऐसे गलत होगा अगर पहले वाले का sum 7 आता और दूसरे वाले का sum 4 आता तो आपको balance कैसे करना है उपर में 4 multiply करना है नीचे में 7 ताकि उपर वाला 28 और नीचे वाला 28 बन जा है ये चीज मेरे ख्याल से आप लोग कर सकते हैं इतना तक अगर आपका clear होगा तो मैं अभी बढ़ूँगा आगे सवाल क्या दिया है कि अभी अगर मैं उपर वाले ratio में 3 multiply कर रहा हूँ तो उपर वाला जो ratio है वो कुछ प्यारा सा कुछ दिखेगा 9 is 2 2 into 3 is 6 4 into 3 is 12 मतलब इस ratio में बांटा जाना चाहिए था लेकिन गलती से हमने इसको 7 part, इसको 8 part और इसको 12 part दे दिया है अब आपको पोला गया है कि if B received rupees 200 excess अगर B 200 रुपे excess पा रहा है then what was the money distributed among A, B and C तो A, B और C में कितने पैसे बांटे गए है और देखिए B को 6 part मिलना था लेकिन मिल गया 8 part तो B को excess कितरा मिल गया B को excess मिल गया आप 2 parts और B को जो 2 parts extra मिला 6 से 8 वही 2 part जो है वो कितने के बराबर है 200 के बराबर है अगर 2 part 200 के बराबर है तो 1 part 100 ये तो और अगर 1 part 100 है तो आपको क्या पूछागे total कितना पैसा है अब total को तो हमने fixed कर दिया न चाहे 9 into 3 27 का है या इधर 27 का है total उनके पास 27 part होना चाहिए क्योंकि next ratio जो है इनका sum देखिए निकालके 27 parts का होगा उपर भी और नीचे भी तो पैसा total उनको कितने parts बाटा गया होगा कितने रुपे बाटा गया होगा एक part बराबर अगर 100 तो 27 part बराबर 27 ये आपका correct answer होगया अभी अगर मैं आप से पूछता कि भाईया ये जो B के पास access चला गया 2 part वो कहां से आया अब देखिए C जो है न वो अपना बराबर लिया है C में कोई changes नहीं C को पहले भी जो मिला था अब भी मोही मिलना है लेकिन जो extra B के पास दो आगया वो कहां से आगया A का 9 part मिलना था लेकिन उसको 7 part मिलिया तो इधर से जो 2 part कम हुआ वही यहां पे 2 part extra मिला balancing क्यूंकि total fixed रहना चाहिए clear है अब इसको थोड़ा next level पे लेके चलते हैं ये शायद आपको थोड़ा trouble दे सकता है लेकिन मेरी पूरी कोशिस रहेगी कि इन चीजों को पूरा आज clear करके ही जाओ ठेका उठा रखा है हमने एक सकंड पॉस करके आप अपने अंदाज में कम से कम तो करी सकते हैं न कीजिए एक बार पॉस करके हाई question को जब आप पॉस करके करेंगे न तो आपको भी पता चलेगा कि आपका मेथड और हमारे मेथड में क्या difference है और अगर सेम है तो क्या कुछ problem हो रहा था आपको past में आज सही हो रहा है सब कुछ देखते the income ratio of a b and c is 4 is to 5 is to 7 a b और c का a b और c का जो income का ratio है इसको थोड़ा ज्यादा बड़ा लिखना होगा तो मैं यह कह सकता हूँ देखे a b और c का जो income का ratio है वो कितरा है हमारे पास 4 is to 5 is to 7 का है ठीक है and the expenditure ratio is 5 is to 4 is to 6 और उनका जो expenditure का ratio है वो है आपका 5 is to 4 is to 6 अब बोला जा रहा है कि a saves 25% office income a जो है वो अपने income का 25% save करता है then आपको बोला जा रहा है कि office income but c जो है वो 6,800 save करता है then find the saving of b then b का saving कितना है अब देखे मैं आपको पुरा clarity से बता रहा अगर मैं इस equation को मतलब इस question को पुरा equation लेके solve करू तो यह 4x बनेगा यह 5x बनेगा यह 7x बनेगा मतलब income को मुझे x के term पे लेना होगा और expenditure को और x के term पे नहीं ले सकते एक दूसरा ratio है 5y, 4y, 6y तो इसको मुझे y के form में लेना होगा तो यही पर मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि मैं इनको इक common ratio में establish करना चाहता हूँ मतलब income और expenditure को एक ही combined ratio में एक ही uniform ratio में एक ही balanced ratio में बनाना चाहता हूँ मतलब without x and y but x और y को निकालने से पहले मुझे x और y का इस्तेमाल करना होगा कैसे? income अगर इसका 4x होगा मैं आपको बता रहा हूँ तो इसका expenditure कितना होगा? 5y तो a का income से expenditure जाएगा तो savings आएगा तो a का savings कितना होना चाहिए? according to question according to question a saves 25% 25% मतलब क्या? एक चौथाई तो a का income जो है 4x उसका एक चौथाई वो save करेगा एक चौथाई मतलब जो savings है a का वो x आना चाहिए तो मैं यही कह सकता हूँ कि 4x के income से 5y का expenditure जाने से x रहेगा तो 4x के income से 5y का expenditure जाएगा तो savings x बचेगा सरीए savings x कहां से और एक बार confirm करवा दीजे savings a का कितना percent होता है? 25% होता है 25% का मतलब 1 4th होता है a का income अब यही से मैं x और y के बीच में बस ratio निकाल दूँगा मतलब ratio of ratio यहाँ पे चलना है क्यासे? अब देखिए x minus होगा तो यह बनेगा आपका 3x यह बनेगा यहाँ पे 5y और यहाँ पे यह बन जाएगा अपना x by y बराबर 5 upon 3 और x by y आपका 5 by 3 आने के बाद अब directly आप क्या कर सकते है पहला वाला ratio का आपने x के term पे जूम किया है तो हर एक जगा आपको x के जगा सीधा सीधा क्या multiply कर देना है x के जगा सीधा सीधा 5 को डाल देना है दूसरे equation पूरा y के form है दूसरा ratio उसके जगा y के जगा आपको 3 डाल देना है तो उपर वाला में x के जगा directly कितना डाल सकता हूँ x अपना 5 है 4 into 5 5 into 5 7 into 5 यह आपका 4 मतलब y का value आपका 3 है तो यह 5 into 3 4 into 3 6 into 3 अब यहां से मुझे क्या पता चल गया कि इसका देखिए income देखिए balance कैसे हुए मैं आपको बताता हूँ income इसका कितना हो जाएगा sir income इसका हो जाएगा 20 मैं इधर लिख रहा हूँ हाँ ठीक है और एक बार प्यार से देखिए a b c अब मैं आपको बता रहोगे इसका income यह हो गया expenditure 4 into 5 income हो गया 20 5 into 5 एक दो स्टेप लिखने की जरुवत नहीं है समझा रहे है इसलिए मुझे चाहिए जगा 35 expenditure इसका 5 into 3 15 4 into 3 12 6 into 3 18 अब पहला मैं इस चीज़ को पहले प्रूफ कर देता हूँ कि अगर income 20 है expenditure 15 है तो savings कितना हुआ होगा 5 का savings होना चाहिए क्योंकि ratio balance है और xy नहीं है पूरा एक ही uniform है तो देखते हैं क्या यह अपना condition को satisfy करता है condition क्या है income का 25 परसंट या नहीं कि एक चौथा ही saving होना चाहिए तो अगर आपका income 20 का होगा तो उसका savings 1 फोर्थ 25 परसंट अगर मैं कर दूँ तो कितने का आ रहा है 5 का रहा है savings perfect अगर यह ratio perfectly balance हो गया तो मुझे बताइए 25 के income से 12 का expenditure जाएगा तो B का saving कितना होना चाहिए 13 part 25 के income से 18 part का expenditure चला गया तो savings कितना रहा 17 parts अब सवाल के हिसाब से दिया गया है कि C जो है वो 6,800 रुपे save कर रहा है मतलब यह जो 17 parts का value है वो आपका कितना है आपके पस 6,800 अगर 17 part बराबर 6,800 है तो 1 part बराबर 400 और अगर 1 part बराबर आपका 400 अगर 1 part बराबर आपका 400 हुआ तो 13 part बराबर 13 into 400 तो 13 into 452 तो answer आपका आगया option number A 5,200 तो इसी तरह से आप लिप्टा सकते हैं सवालों को और यह ना बहुत कम टाइम लेगा बस आपको यह चीज लिखना था बस यह चीज आपको बनाना होगा एक और य फिर आपको डारेक्ली मल्टीप्लाइ करना होगा 20, 25, 25, 25 देखिए ओर लिया रहा है फिर डिफरेंस देखेंगे इनका सेविंग्स और इनका सेविंग्स इसके सेविंग्स का आपको रिलेशन दिया है और इसका सेविंग्स आपको पूछा था इसी तरह क्या से आप सवालों को solve कर सकते हैं उमीद करता हूँ यह अगर clear तो इसको तो नेक्स्ट लेवल पर आपको लेके चलना चाहता हूँ, इसको अगर आप सीखे तो आप बहुत कुछ खुदवखुद कर सकते हैं, अब अगर हम बैलंसिंग पूरा सीख जाते हैं, सिर्फ सीखने से काम नहीं बनता, आपको इंप्लिमेंट करना होता है, आपको प्रैक्टिस करना होता है, तो यह चीज़, आप सभी से रिक्वेस्ट है, कि बुक जो भी आपके पास है, खोल के लगाना स्टार्ट कर दीजे, हाला कि ऐसे इतने टफ क्वेशन शायद आपको बहुत कम मिलेंगे, लेकिन जोहाँ पी भी मिल रहा है, करना स्टार्ट कीज़, ठीक है, तो अपना A है, B है, और C है, और उनका जो एक्सपेंडीचर का रिशो है, वो गिवेन है मुझे यहाँ पे, 4 is 2, 9 is 2, 5, प्यार से देखिएगा, इफ A, B and C, सेफ 20%, 25% and 66.6, 16.66%, तो A, B, C जो सेविंग्स कर रहे हैं, वो 20%, 20% मतलब 1 by 5, मतलब 5 पार्ट में से एक पार्ट सेव, 25% मतलब 1 by 4, मतलब 4 में से एक पार्ट सेव, and 16.66% मतलब 1 by 6, मतलब 6 में से एक पार्ट से, देन मुझे पूछा गया है, कि if the total income of A, B and C is इतना, then the income difference जो भी है, अगर income के बीच में relation चाहिए, तो मुझे सबसे पहले तो इतना idea लग जाना चाहिए, कि income का ratio चाहिए, अब income का ratio के लिए मुझे देखना है कि क्या कुछ यहाँ पे बन सकता है, अब देखिए, 5 पार्ट का income में से ही तो एक पार्ट सेविंग करेगा, और अगर 5 में से एक का सेविंग कर रहा है, तो expenditure खर्चा बाकी का 4 क्या होगा, और यहाँ पे 4 है, तो यह बैलंस्ट है, तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि income को अगर मैं 5 ले लूँ, तो 5 में से एक का सेविंग सा जाएगा, और 5 में से एक का सेविंग होगा, तो बाकी का चार का खर्चा done, यहाँ पे आजाएए direct, क्योंकि यहाँ पे 1 by 6 का मतलब है, 6 पार्ट अगर आपका income हो, तो उसी में एक पार्ट का सेविंग हो रहा है, तो बाकी के 5 पार्ट का expenditure हो रहा है, तो यह भी 5 पार्ट आपका पूरा balanced है, तो 6 में एक पार्ट का savings मतलब income अगर 6, उसमें एक पार् लेड़ी बैठा होगा है, already balanced है, सर सब ऐसे होंगे, क्या इसे इतना easy हो जाएगा, क्या सवाल, नहीं इतना easy नहीं होगा, समझाने आए हैं जो यह देखिए, यहाँ पे problem हो रहा है कि 4 पार्ट में से, अगर मैं एक पार्ट save करूंगा, तो 3 पार्ट खर्चा करना चाहिए, तो यहाँ पे आना कितना चाहिए, सर यहाँ पे 3 आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है, 9 है, 9 मतलब यहाँ पे into कितना हुआ है, 3 हुआ है, तो balance करने के लिए मतलब यह अगर 4, देखिए, प्यार से, नीचे अगर देखिए, देखिए, कैसे, बहुत प्यार तरीके से थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन प्लीज कॉंसेंट्रिट कीजिए मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ आपको पता है कि रेशियो के इसाब से यहां पे आपके पास 9 है यहां पे जो सेविंग से वो कितना परसंट है देखा यहां पे कितना होना चाहिये यहां परके वोना चाहिए मेरे इसाब से तीन चार इंकम एक सेविंग तो बाकी का तिन खरचा लेकिन है कितना यहां पे 9 9 कैसे आ रहा है यहां पे 3 multiply करने से 9 आ रहा है तो similarly यहां पे हर एक जगा 3 multiply कर दीजे मतलब 1 into 3 कर दीजे यह भी आपका आ गया 3 और इसको 4 into 3 कर दीजे यह भी आ गया आपका 12 पूरा balance आ गया मतलब अगर 4, 1, 3 जो है 12, 3 और 9 भी तो वही है ratio पढ़ रहे है इससे अच्छा balancing और कहां सीखेंगे तो जैसे यहां पे 4 होने से 1 होने से 3 होना चाहिए 4, 1, 3, 12, 3, 9 भी तो वही ratio रख रहे हैं तो आपको यहां पे 9 मिला इसलिए आपने 9 बनाने के लिए यहां पे 3 into 3 किया तो हर जगा में 3 multiply करते हैं अब मैं कहा सकता हूँ हाँ भया 12 का income है 3 का मेरा savings बचत है जो की 25% भी होता है और 12 से 3 का बचत तो बाकी का 9 का खर्चा मतलब सारी के सारी मेरे पास balance चेक काम खतम खुश इतना ही आपको मेनत करना था और कुछ नहीं अगर कुछ x-x लेके करते हैं तो काम खतम हो जाता है अब मुझे सवाल दिया गया है कि अगर ABC का total income 4,600 है तो total income के अगर मैं बात करूँ तो A का 5 पार्ट B का 12 पार्ट और C का 6 पार्ट add करने से 17 plus 6 total income 23 पार्ट का है और total income according to question 4,600 का है तो 23 पार्ट बरावर अगर 4,600 तो मुझे income difference B और C के बीच में चाहिए तो B का अगर 12 पार्ट का income है और C का अगर 6 पार्ट का income है तो उनके income के बीच में difference कितने का है 6 पार्ट का है तो 6 पार्ट का value आपको निकालना है कैसे 4,600 बटे में अगर मैं 23 कर दूँगा तो एक पार्ट का value आजाएगा मुझे 6 पार्ट चाहिए तो into 23 यहां पर कटा 2, 2 में 0 यानि कि 200 में 6 गुना हो जाएगा तो यह आजाएगा आपके पास कितना हलका सा 1200 तो ऐसे तरीकों से आप सवालों को लिटा सकते लेकिन इसके प्रैक्टिस चाहिए मैं यह नहीं कह रहा है कि एक बार सीख जाएगी तो कर देंगे प्रैक्टिस कीजिए ना हमारा काम है सिखा ना अब आपका काम है तो चलिए अगर इतना तक क्लियर हुआ तो यह कुश्चिन करके आप थोगा सवाल को पॉस करके आप लोग लिटा दीजे बस यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से सवाल यह कह रहा है कि तो फस्ट दिविजन और थर्ड दिविजन में पास होने वालो बच्चों का जो रेशियो है वो किस रेशियो में है अब आफ्टर रिचेक दे कॉपी रिचेकिंग दे कॉपी 200 स्टुदेंस प्रमोटेर फ्र्ड दिविजन तो फस्ट दिविजन 200 बच्चे 3rd दिविजन से पहले दिविजन और 2nd दिविजन में आगे पहले में कितना है दूसरे में कितना पता नहीं लेकिन पहले और दूसरे को मिला के टोटल 200 बच्चे आके आगे अब बोला जा रहा है then find the total number of students in the class then total number of students class में कितने है अब भया बच्चे जो भी थे जो third division में थे वो first or second ही तो है मतलब यहाँ पे उपर first, second, third बच्चे total मिलाने से जो होगे नीचे भी तो वही होने चाहिए क्योंकि बच्चे third से first, first से second, second से third जहां भी जाए उन्ही तीनों division में ही तो रहेंगे तो total number of students अगर fixed होगा तो उपर भी आपके total बच्चे और नीचे भी आपके total बच्चे क्या होने चाहिए सेम होने चाहिए उपर आपके पास first division 5, 6, 11, 7, 18 parts के बच्चे है नीचे आपके पास 4 plus 5, 9, 9 plus 3, 12 parts के बच्चे है तो मैंने क्या कहा था क्या हमेशा है से multiples में आगा मैंने हर चीज सिखाने की कोशिश कर रहो each and every छोटा-छोटा चीज में छोडने की कोशिश नहीं कर रहा मतलब जैसे ना छूटे ठीक है तो अगर इन दोनों के मुझे बराबर करना है तो 18 को अगर मैं और 12 को अगर मैं किस से multiply करूँ? LCM इनका 36 है तो 18 को 2 से multiply करने से 36 आ जाएगा 12 को 3 से multiply करने से 36 आ जाएगा बराबर हो जाएगे बच्चे तो आपस में गूम रहे है तो टोटल तो 36 पार्ट से होगा अब मुझे ये बताएगे कि पहले रेशो में थर्ड डिविजन में बच्चे 14 पार्ट के होने चाहिए थे और रिचेकिंग के बाद 9 पार्ट हो गये मतलब कितने पार्ट कम हो गया? 5 पार्ट कम हो गया क्यों कम हो गया? क्योंकि ये 5 बच्चे, 5 पार्ट के बच्चे प्रमोट हो गए इधर तो यही जो 5 पार्ट के बच्चे इधर से निकले वो कितने के बराबर है? 200 तो यहीं से मुझे पता चल गया कि 5 पार्ट बराबर 200 आपका 200 का, तो यहीं से आप प्यार से निकाल सकते हैं, एक पार्ट बराबर डिवाइड करने से 40, अगर एक पार्ट का वैल्यू 40 आ गया, तो आपको टोटल नमर व स्टुडेंस पूछा गया है, तो टोटल तो ऊपर लेजिए या नीचे लेजिए, बच्चे तो फिक्स जी 40, यानि कि 36 का दुगना, 72 का दुगना, 144 में एक 0 आ गया, आपका 1440 is the correct answer for this question, उमीरे पूरा परफेक्टल यह सब चीज़ें आपके निमाग में घुशा हैं, और अगर आपको कोई बोल देता, कि 3rd में अगर 200 बच्चे प्रमोट हो गए हैं, 1st और 2nd को तब जाके यह सब ह आ गया, तो आप इस ratio को balance करने के बाद आपको बता चलना चाहिए, कि 1st में जो 10 पार्ट थे, वो 12 पार्ट के बन गया, मतलब 2 पार्ट बढ़ गया, 2nd division में जो 12 से 15 हो गया, वो 3 पार्ट बढ़ गया, तो यहां पे जो 2 पार्ट और यहां से जो 3 पार्ट, टोटल जो 5 पा पार्ट है, एक पार्ट अगर 40 है, तो 2 पार्ट 80, मतलब 1st division में 80 बच्चे ज्यादा है, और अगर 2nd division में कितना ज्यादा है, तो 3 पार्ट निकालना होता है, एक पार्ट 40 आया है, तो 3 पार्ट आपका 120 आजाएगा, मतलब मैं individual ही निकाल सकता हूँ, जो कि अगर मैं X Y Z ल का concept, जितना हो सके मैंने आपको solve करवाया, आप लोग थोड़ा practice करेंगे, तो ये सब चीजों के उपर master आप भी ले सकते हैं, अगर पसंद आ रहा होगा अभी तक session, तो जम के आप सभी से यही request है, कि एक बार session को like और share कर दीजे, जितना हो सके, क्योंकि बहुत मैहनत से च complete कर देते हैं, चले बढ़ते हैं अपना next concept, जो कि ये mixture का चले है, तो दोस्तों अपना next topic है mixture, ये सबसे important है, because इससे आपको directly examination में questions देखने के लिए मिलते हैं, और यहाँ पे आप हर सवाल को allegation लगा के कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको allegation से एक भी सवाल नहीं करवाऊंगा, क्योंकि allegation से बहुत सारे easy चीज़े भी बहुत complicated बन जाते हैं, और अगर आपको यकीन नहीं होता, तो मैंने एक separate video बना रखा है, mixtures and allegation के उपर, जो आपको one video, one chapter के playlist में मिल जाएगा, उसको एक बार देख लीजे, आपका दिमाग काम नहीं करेगा, जिस हद तक मैंने allegation डाला है, मतलब ऐसा सवाल जो आपको कभी जिन्दगी में सोची भी नहीं होगा, उसको भी मैंने allegation में लिटा दिया है, लेकिन वह बहुत complicated बन जाते हैं, और आपने ही उस comment, मतलब उस video में खुरी comment के हैं, तो इस से अच्छा तो normal method है, तो हम सारे के सारे यहां पे ratio का approach सी तो चलिए इस concept की सुरवात एक basic सवाल से करते हैं, in a 200 gram alloy, the ratio of copper and zinc is 2 is to 3, मतलब एक 200 gram का आपके पास alloy है, और यह जो 200 gram का आपके पास alloy है, उसमें आपके पास दो type के metal है, एक आपका copper है और दूसरा आपके पास zinc है, और बोला जा रहा है कि वो जो copper और zinc है, उनके बीच में जो ratio वो कितने का है, 2 is to 3 का है, अब बोला जा रहा है कि how much copper is to added to it and the ratio of, so that, अब चोड़ दिये, so that the ratio of copper and zinc in the new alloy will be 3 is to 2, कितना copper आपको add करना है, ताकि आपका जो copper और zinc का जो ratio वो 2 is to 3 से 3 is to 2 बन जाए, तो सबसे पहले मुझे यह बताइए कि 200 grams में, अगर 2 part और 3 part के copper और zinc है, मतलब 5 parts में मुझे break करने, 200 को अगर मैं 5 parts में break करूँगा, अब तो कर सकता हूँ, इतना पढ़ा चुका हूँ आपको, 200 divided by 5, एक part आजाएगा 40, एक part अगर 40 आजाएगा, तो 2 part बराबर आपका 80 आजाएगा, और 3 part बराबर आपका 120 आजाएगा, 40 into 2, 40 into 3, इतना आने के बाद, और अगर आप सोच रहें कि ये कहा से है, तो पूरा वीडियो आपने देखा नहीं, skip करके आ रहे हैं, इसलिए, मैंने 100 बार ये चीज़ पढ़ा तो, अब मुझे बोल ला है कि, आपको copper add करने है, और copper add करके, आपको ये copper और zinc का ratio ने उसको 3 is to 2 बनाता है, तो condition, तो मुझे ये पता चल गया कि, इसके बाद, ये मेरा पुराना mixture था, ये मेरा नय mixture बनने वाला है, तो नय mixture में, आपका जो दो पार्ट का value चल रहा है, वो 120 का चल रहा है, अगर दो पार्ट का value आपका 120 चल रहा है, लिखने के ज़रूत नहीं है, बट स्टिल मेरा काम है एक पार्ट का value कितना आगया आपका, 60 आगया, और अगर एक पार्ट का value 60 आगया, नय condition के हिसाब से आपका copper तो 3 पार्ट का होना चाहिए, तो 3 पार्ट कितना हो जाएगा, वन पार्ट 60 तो 3 पार्ट आपका कितना बन जाएगा, 180 बन जाएगा, तभी तो 181, 203 to 2 रेक रहेंगे ना common sense तो आपको यह बोला गया कि यह सब condition को satisfy करने के लिए कितना copper add करना है यह नहीं कि 180 आपका answer होगा नहीं कि 180 आपको चाहिए सच लेकिन आपके पास already था कितना 80 तो 80 था और 180 बनाने के लिए आपको additional add कितना करना पड़ेगा इनके बीच में difference 100 add करना होगा तो option number A 100 grams will be the correct answer for this question और उमीद है कि इस तरह कि जो भी सवाल आपको देखने के लिए मिलेंगे आप उनको लिफटा सकते हैं बस यह चीज़ दियान देना है कि जो change नहीं हो रहा उसी को constant रखके उसी के इसाब से part का value निकालिएगा तो हम सब आगे बढ़ते हैं next सवाल जो है वो काफी interesting है इन सवालों को आप कैसे solve करते हैं मुझे पता नहीं लेकिन मैं आपको बढ़िया सा approach तो बताने वाला हो सवाल दिया गया है कि A and B are two alloys of gold and copper A और B दो alloys है वो भी किसके किसके आपके gold and copper के हैं ठीक है और जिन में आपका ratio है 7 is to 2, 7 is to 11 मतलब अगर मैं बात करूँ एक अपना पहला alloy है A एक अपना दूसरा alloy है B A में आपका copper, gold भी है और copper भी है, gold A AU लिखेंगे तो आप लोग confused हो जाएंगे गोल्ड को AU नहीं लिखें मैं gold को G ही लिखता हूँ तो gold है और आपके पास क्या है copper है तो यहाँ पे भी आपके पास gold है और यहाँ पे भी आपके पास copper है पहले में gold और copper 7 is to 2 के ratio में रहते हैं दूसरे में gold और copper आपके 7 is to 11 के ratio में रहते हैं अब बोला जा रहा है कि if equal quantities of these alloys, two alloys are melted to form a new alloys C, then the ratio of golden copper in C is कितना? आप allegation का सोचिए, उससे पहले answer आजाएगा. अगर आपको मेरे balancing जो सिखा है, उसको आपने perfectly पकड़ा है. यहाँ पर यह 7 और यह 11, यहाँ पर कितने parts का है? 18 का है. आपको जो third alloy बनाना है, वो कैसे बनाना है? equal quantities of these two alloys, मकलब इससे और इससे बराबर quantity लेना है. अब आपके पास तो यह 9 part का है, लेकिन यह 8 पार्ट का है, तो बराबर करने के लिए इसको और into 2 कर दीजिए, तो यह बन गया मेरे पास 4, और 7 को 2 से multiply किया, तो यह बन गया मेरे पास 14. अब देखिये, ratio में कोई changes नहीं है, 7 is to 2 जो था, इसको भी 2 में cancel करने से 7 is to 2 वहीं मिल जाएगा, लेकिन अब फाइदा क्या हुआ, जब मैं इसको 14 और इसको 4 लेता हूँ, तो अब total जो है, वो 18 parts का होता है, और यहाँ पे 7 और 11 में, और एक बार लिखने ही जरूरत नहीं थी, पर सीधा सीधा लिखने से आपको थोड़ा अच्छा लगेगा, यह 18 parts का है, अब मैं directly कह सकत इधर आपका copper कितना 11, 4 plus 11 का copper add होने से आपके पास total copper कितने का हो जाएगा, total 11 plus 4, 15 का हो जाएगा, अब total आपका gold और copper यह 21 हुआ, तो यह 15 हुआ, तो इनके बीच में ratio 3 में क्या आपने से क्या हो जाएगा, 7 is to 5, तो correct answer for this question will be option number A, 7 is to 5, तो आपको सीधा कुछ नहीं करना आपको अगर बराबर, अगर, sir, यह अगर total 7 होता है, यह अगर total 6 होता है, तो इस ratio में 6, इस ratio में 7, यह मैंने सिखाया हुआ है, तो अगर equal quantities, sir, यह तो equal quantities था, अगर अलग-अलग quantities दे, अरे अलग-अलग क्या, मैं आपको 3000 वाले सवाल करवा दूँग, आप tension ना लें, ठी ही, आप सभी से request है, ठीक है, जल्दी, जितना जोल्दी हो सगे, pause करके कर रहे हैं न, question, तभी तरक्य होगा, बेटा, नहीं तो नहीं, सिर्फ, बेड़ पर लेट के देखने से कुछ फाइदा नहीं होगा, इस सब चीज़ होगा, अगर आप talented हैं, तो, मैं तो ऐसे देख ल और 60 लीटर का milk और water रखते हैं, language बहुत important है, पहला आपके पास A है, दूसरा आपके पास B है, यहाँ पे आपके पास क्या है, यहाँ पे भी मेरे पास milk water है, और यहाँ पे भी मेरे पास milk water है, अब पहला आपके पास जो है, वो 80 लीटर का है, और दूसरा जो है, आपके प गया है कि if both the mixture are poured in vessel C, अगर ये दोनों mixture को में एक vessel C में डाल दूँगा, तो मुझे बोलिए then what will be the ratio of milk and water in the new vessel, last question के तरह, कि इन दोनों को अगर मैं मिला दूँगा, तो मुझे बताईए कि किस ratio में आपका milk और water रहेगा, अब देखिए last सवाल में ये 80 और 60 का quantity नहीं दिया थोड़ा दिमाग लगाई है, last सवाल में 80 और 60 का quantity नहीं दिया था, बस बोला था, same है, बीना quantity के मैंने उस सवाल को solve कर दिया था, तो यहाँ पे भी quantity की कोई जरूरत नहीं है, मतलब 80 और 60 के बीच में अगर मैं देखूं, तो 4 is to 3 के ratio में, मैं इसको balance करके कर सकता हूँ, लेकिन वो advisable नहीं है, आप तो बोलते हैं balancing, अरी यहाँ पे आपके सामने answer है कैसे, 80 को अगर मैं 5 is to 3 ratio में break करूँगा, 5 is to 3 यानी कि 8 parts में break करना है, 80 को 8 parts में break करूँगा, तो 1 part 10 आएगा, 1 part 10 तो 5 part आपका 50 आएगा, और 3 part आपका 30 आएगा, ओर नहीं, 60 को अगर 7 plus 5, 12 parts में break करूँगा, तो 60 by 12, 1 part आपका 5 आएगा, तो 7 part आपका 7 into 5, 35, 5 part आपका 5 into 5, 25 आएगा, अब जब मैं मिलाओंगा, तो यहाँ से milk 50 और यहाँ से milk 35 total add होके milk कितना बन जाएगा, 85 बन जाएगा, और जब add होगा, इधर से water 30 और इधर से water 25 add होके कितना बन जाएगा, 55 बन जाएगा, और 85 milk और 85 water ही तो आपको इनी के बीच में ratio पूचा था, तो यह 5 में काटने से 17 बार, 5 में काटने से 11 बार ratio आग गया, आपका 17 to 11 option number A, मतलब आपको बैलंसिंग के बार में सोच ना नहीं था, आप एक ही बार में चलते answer आ जाता, तो कई बार, जो 5 star chocolate है किस कुछ नहीं करना भी अच्छा होते है, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना भी अच्छा है, आपका सामने सब कुछ दिया हुआ है, आप एक बार निकालते चलिए, answer आपका आजाएगा, दन है, तो बड़ी आगे, next सवाब, यह रहा, sir, यह तो sir, मेरा favorite है, allegation डालूंगा, इसम इसने shortcut method, नहीं है, allegation कई कबार बहुत बड़े चीजों को छोटा बना देता है, लेकिन कई कबार बहुत छोटे चीजों को बहुत बड़ा बना देता है, तो आप इस method को देखिए, आप उसके बाद ही decide कीजे किजे कि आप allegation लगाएंगे, यह अपना यह general वाला method लगाए यहां पे भी आपके पास acid and water है, यहां पे acid water का ratio A में कितने का है, 5 is to 2 का है, यहां पे acid and water का ratio कितने का है, 8 is to 5 का है, in what proportion should quantities be taken out from these two vessels, so as to form a mixture in which the acid and water will be in the ratio 9 is to 4, हर बार आपको मिलाने के लिए दे रहा ता और finally acid water का ratio पूछ रहा था, इस बार आपको दे दिया गया है कि 9 is to 4 का चाहिए, अगर आपको इन दोनों को मिलाने से acid और water के बीच में ratio 9 is to 4 का चाहिए, तो मुझे बताओ कि इन दोनों से मैं कितना ratio में मिलाओ, तो यहां पे आप अपना allegation कर सकते हैं, allegation वाले पता है, यह 5 by 7 होगा, क्योंकि acid को लोगा, तो यह acid 5 part out of 7, 5 by 7, acid 8 part out of 13, 9 by 13, acid 9 part out of 13, 9 by 13 minus minus करके आप कर सकते हैं, लेकिन वो गया है, आप सीख चुके हैं, कुछ नया सीखें न, use कीजिए, ना कीजिए, उसके उपर depend नहीं कीजिए, आप सीखें पहले, तो सीखने के लिए मैं simple सा method आपको कहता हूँ, कि यहां पे अगर acid 5x होगा, तो water 2x होगा, तभी तो यह 5x to x है, यह 8y और यह 5y, acid 8y और यह 5y कब बनता है, जब total 8y प्लस 5y मिलके 13y total b बनता है, तो total a अपना 7x है, total b अपना 13y लिया है, आपको इनी दोनों के बीच में ratio चाहिए, किसके किसके बीच में, 7x और 13y के बीच में ratio, इतना आपको करना है, तो उससे पह दो, क्योंकि इधर से 5x का acid आएगा, इधर से 8y का acid आएगा, तो दोनों के अगर मैं add कर दूँ, तो total final acid मेरे पास कितना आएगा, 5x प्लस 8y, सर समझ नहीं है, मैं समझाता हूँ, इधर आपके पास water कितना है, 2x, इधर आपके पास water कितना है, 5y, अब इन दोनों को अगर करके, total acid और water निकालता हूँ, तो total acid और water के बीच में आपको ratio कितना दिया है, 9 is to 4, this is ratio, this is ratio, this should be love, अब 4 को अगर मैं multiply करूंगा, तो ये 20x बराबर प्लस 32y, ये हो गया, आपका 18x प्लस 45y, 2x बराबर 13y, x by y बराबर 13 by 2, ये step में लिख सकता हूँ, आप लोग मैनत, ये मेरा मैनत में कितना step तो लिखे सकता हूँ, तो x by y 13 और 12 आने के बाद, यहाँ पर मुझे ratio ही चाहिए, मुझे x का exact value नहीं चाहिए, मुझे 7x और 13y के बीच में ratio ही चाहिए, और अगर ratio चाहिए, तो मैं x के जगा 13 डाल सकता हूँ, तो x के जगा 13 डालने से, ये आगया मे 7 parts लेंगे, इससे आपको 2 parts लेना होगा, तो finally जो ratio इसको और इसको मिला के आपको लेना है, वो किसका है, 7 is to 2 मतलब, A अगर आप 7 parts का लेते हैं, और B अगर आप 2 parts का लेते हैं, तो ultimately ये condition आपका 9 is to 4 का satisfy होगा, unless नहीं होगा, उमीद करता है ये चीज clear और allegation में भी 7 is to 2, वाइका कुछ अलग तो नहीं आएगा ना, तो चलिए बढ़ते हैं, allegation का disadvantage देखते हैं, जब 3 mixtures की बात आती है, तो वहाँ पर allegation fee का पढ़ जाता है, अगर मैं कहूं कि allegation 3 में लगा सकते हैं, लेकिन हर बार नहीं, और उसके पीछी भी बहुत से reasons हैं, ठीक है, आप लगाते हैं, उसका reason में बता देंगे, ठीक है, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, वो बहुत ही छोड़ा concept है, क्योंकि अगर आप लोगों को बता है, कि 3 में allegation लगाने से variable, multiple answers आते हैं, अगर जितने लोगों को पता है, तो वो भी comment कीजिएगा, हासर multiple answers आते हैं, कि 3 element में allegation ratio क कोई matter नहीं रेता है, तो चलिए, लेकिन ये complete अलग जीज़, ये सवाल ही अलग है, सवाल यहाँ पर simple दिया गया है, 3 containers A, B and C, यहाँ पर balancing से करेंगे, and having mixtures of milk and water in the ratio इतना, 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 आपके पास एक A है, हासर, आपके पास एक B है, हासर, और आपके पास एक C है, हासर और ये जो A, B, C है, वहाँ पर milk और water है, हासर, इसमें भी milk water है, इसमें भी milk water है, और इसमें भी milk water है, और ये जो milk और water आपके पास तीनों में है, वो किस ratio में है, यहाँ पर 1 is to 5 में, यहाँ पर 3 is to 5 में, और यहाँ पर 5 is to 7 में है, अब आपको बोला गया है, if the capacities of the containers are in the ratio 5 is to 4 is to 5, मतलब इसका capacity आपका 5 पार्ट का तो इसका आपका 4 पार्ट और इसका आपका 5 पार्ट का होना conform है यह अगर 5, यह 4, यह 5 तो बोला गया है कि find the ratio of milk and water, same सवाल लेकिन 3 mixture, find the ratio of milk and water if all the mixtures, if the mixture of all the containers are mixed together अगर यह सारी के सारी containers को मैं mix कर दो, तो जो finally milk और water का ratio आएगा, वो कितना होगा, इससे बढ़िया सवाल और नहीं हो सकता, और approach देखिए उससे जबरतस्त, अब मैं क्या करूंगा, अब यह 5 का multiple, यह 4 का multiple, यह 5 का multiple है अगर मैं 5 का second multiple लूँगा यह 10, तो यह 1 is to 5 ratio में break करना impossible है, अगर मैं इसको 4 का third multiple लूँ fourth multiple तो यह बहुत से confusion होगे तो मुझे कुछ ऐसे multiples 5 के, 4 के और 5 के लेने हैं, जिससे कि मैं इसको 1 is to 5, 3 is to 5 और 5 is to 7 ratio में break कर पाऊं 1 is to 5 ratio में break करना मतलब 6 parts में break करना 3 is to 5 ratio में 8 parts में break करना 5 is to 7 ratio में break करना मतलब 12 parts में break करना तो एक चीज़ को 6 part में, 8 part में और 12 part में break किया जा सकता है इस तरह का सबसे छोटा number लीजिए सर इनका L से, सर कितना आ गया, 24 अब 24 अगर एक element होगा उसको मैं 6 part में भी break कर सकता हूं, 8 part में भी break कर सकता हूं, 12 part में भी break कर सकता हूं, तो 24 मेंने common रख्खा, सब में लेकिन ये 5 का multiple, ये 4 का multiple, ये 5 का multiple, तो इनका common multiple में ले लूँगा 24 मतलब, मैं इसका जो total capacity है, इसको 5 into 24 लूँगा 4 into 24 लूँगा, 5 into 24 होगा, क्योंकि यहां पे में benefit क्या होगा, benefit दिखाते हैं 5 into 24, इसका total capacity 120 का बन गया 4 into 24, इसका total capacity 96 का बन गया 5 into 24, इसका total capacity 120 का बन गया, done, अब 120 को जब मैं 5 is to 1, 1 is to 5 ratio में break करता हूं, तो 1 is to 5 का मतलब क्या पता है, 6 part में break करना 120 divided by 6 20, 1 into 20 मतलब, 1 part आप गया, 1 into 20 20, और 5 part आगया, 5 into 20 100, मेरे ख्याल से ये चीज़ पूरा clear है, अगर ये चीज़ थोड़ा जगा कम है, तो यहाँ पे इनका LCM24, यह आपको याद रहा क्या होगा, चीक है, बस screenshot के लिए लिखे रहे है, 20 100 अब यहाँ पे मैं कह सकता हूं कि 96 को अगर 3 is to 5 यानिके 8 पार्ट में ब्रेक करूंगा, 96 divided by 8 हर पार्ट 12 आएगा, तो 3 पार्ट बराबर आपका 12 into 3, 36 का आएगा और 5 पार्ट 12 into 5, 60 का आएगा, बहुत ही प्यार से 180 को 5 is to 7 यानिके 12 पार्ट में ब्रेक करने, 120 को 12 पार्ट में ब्रेक करूंगा, तो हर पार्ट 10 का आएगा तो 5 पार्ट आपका 50 का आएगा और 7 पार्ट आपका 7 into 10, 70 का आएगा तो इधर मिल्क इतना है वाटर इतना है, इधर मिल्क इतना है इधर मिल्क इतना है और वाटर इतना है, अब फाइनली इधर 60, 160 और इधर 70, 230 अगर मैं add कर दूँगा तो आज जाएगा तो finally जो ratio आएगा, वो 106 is to 230, 4 में तो नहीं जाएगा 2 में अगर काट दूँगा, तो 2 में ये 53 टाइमस जाएगा 2 में काट दूँगा, तो 115 ऐसा गंदा option है 53 is to 115, option number B is the correct answer for this question तो आपको सिधा क्या करना था, कि तोड़ने के लिए इधर 6 पार्ट में, इधर 8 पार्ट में और इधर 12 पार्ट में तोड़ना था तो 6, 8, 12 का LCM, 24 अगर मैं ले लूँगा इधर अगर 24 का कोई भी multiple है, तो 6 पार्ट में break करना possible है 24 का कोई भी multiple, 4 multiple, 6 multiple, 7 multiple, 9 multiple, odd multiple, even multiple, prime multiple, जो भी लो 8 यहां पे 24 से कट जा रहा है, मतलब तो answer पूरा का 24 से कट जाएगा तो similarly मैंने सिर्फ यह किया, कि जिसमें मुझे break करने हैं, उनका LCM ले लिया और इस LCM को सब में multiply कर दिया उमीद करता हूँ कि यह चीज आपको गजब लगाओगा और इसी के लिए आपको एक like ही मांगते हैं और उससे जादा हम कुछ मांगते भी नहीं है अब यह रहा आपके सामने गजब सा सवाल अब आता है कि mixture के कुछ सवाल देखने के mixture का concept अभी तक यूज नहीं हुआ अभी तक हमने सिर्फ ratio का concept सीखा mixture का कुछ एक concept होता है क्या concept होता है mixture का mixture का एक बहुत ही छोट असा प्यारासा concept होता है क्या कि अगर बस एक line में आपको सिखा देता हूँ एक second अगर आपके पास एक mixture है और उस mixture में आपके पास milk और water जो है वो अगर आपके पास 5 to 7 के ratio में है कितना liters मुझे matter नहीं करता तो इससे आप जो भी remove करेंगे उसमें obviously milk भी जाएगा और water भी जाएगा और अगर milk और water 5 to 7 ratio में already present है तो जो जाएगा milk और water वो भी 5 to 7 ratio में जाएगा और यहाँ पे जो remove होने के बाद जो remaining बचेगा वहाँ पे भी आपके पास milk और water रहेगा और वो remaining milk water भी आपका 5 to 7 में रहेगा because this is a homogeneous mixture each and every drop of mixture consist of milk and water in the ratio 5 to 7 so whatever amount you remove from the mixture will be removed in the ratio 5 to 7 and after removing certain amount of mixture whatever remaining amount of mixture will be there that will also remain in the ratio 5 to 7 this is the simple concept of mixture जो जाएगा उसी ratio में जो रहेगा उसी ratio में यह प्यारा सा concept सीखने के बाद मेरे ख्याल से जो सवाल आपके सामने अबी डिस्पले हो रहा है उसको आप बड़े प्यार से कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे और कुछ नहीं है बस यही concept को एक practical example है और कुछ नहीं सवाल आपको बोला गया है कि there are two vessels A and B containing 25 liters each of pure milk and pure water respectively मतलब यहाँ पे और ऐसा नहीं कि A है B है यहाँ पे milk water नहीं A में pure milk है और B में pure water है और कितने कितने liters का यहाँ पे 25 liter का और यहाँ पे 25 liter का respectively इसका मतलब यही था language को तीन बार पढ़िए क्योंकि language ही सबसे ज़ादा गेम करता है 5 liters of milk from A is taken and poured into B इससे 5 liter का mixture निकाल दिया गया और अगर इससे 5 liter निकाला गया तो यहाँ पे milk कितना रहेगा 20 liter का और यह 5 liter का milk जो है यह इसमें डाल दिया गया अब इसमें अगर मैं डाल दूँगा तो यहाँ पे milk अभी आ जाएगा कितना 5 liter का पहला step clear है दूसरा step बोल दा है कि then मतलब यह पहला step खतम होने के बाद 6 liter 6 liters mixture from B is taken and poured into A मतलब यह पहला step milk 5 liter का इधर से इधर जाने के बाद अब 6 liter का mixture इस B से निकल के A में आएगा अब मैं आपको पूछना चाहता हूँ कि B में अब सिर्फ water नहीं था कि आप 6 liter का water निकाल दोगे यहाँ पे अभी water भी और milk भी है और अगर आप देखें तो water और milk यहाँ पे किस ratio में है 5 में काटने से 5, 5 में काटने से पांस-to-1 ratio में है और अगर 5-to-1 ratio में water and milk है तो इसमें से अगर आपका 6 liter का remove होगा तो वो जो remove होगा वो भी 5-to-1 ratio में remove होगा तो 6 liter अगर मैं 5-to-1 ratio में remove करूँ तो 5-to-1 मतलब यह 5 पाट यह आप टोटल 6 पाट जाएगा टोटल 6 लिटर जा रहा है टोटल 6 पार्ट जा रहे है, 6 पार्ट 6 लिटर तो 5 पार्ट का आपका water जाएगा मतलब 5 लीटर का water remove होगा minus और 1 लीटर का आपका ये remove होगा milk minus अब ये remove होके कहां पर add होगा A में add होगा तो जब A में add होगा तो मैंने देखा कि 1 लीटर का milk इधर मिल गया, एक लीटर का अब milk इधर आने के बाद यहाँ पर finally 21 liters of milk है मुझे ये जरूरत नहीं है, सवाल आप पूरा पड़ सकते हैं लेकिन मैं समझा रहा हूँ, तुम्हें पूरा समझा दे रहा हूँ और ये 5 लीटर का water अब यहाँ पर आ चुका है, तो finally यहाँ पर end होते होते water आ गया total 5 liters का, क्योंकि इसको मैं निकाल के यहाँ पर डाल दिया, लेकिन यहाँ पर मुझे कितना water है, अब 25 लीटर का water था, आपने 5 लीटर निकाल दिया तो यहाँ पर finally water कितना रहेगा 25 से 5 जाने के बाद, यहाँ पर finally 20 liters का water रहेगा और यहाँ पर finally milk कितना रहेगा अब देखिए, आपके पास 5 liters का starting में milk डाला गया था न, उसमें से अभी सिर्फ 1 लीटर गया है, तो अभी भी 4 liters का है water, sorry milk आपके पास, अब आपको पूछा गया है finally, what is the ratio of water in A and B respectively A और B में, finally कितने water जो है, उनका ratio क्या है A में water आपका 5 ले B में water आपका 20 है, तो 5 और 20 water के बीच में ratio कितना आएगा, और यह 5 और 20 के बीच में ratio कितना आथा, 1 is to 4 will be the correct answer for this question उमीद करते हैं कि यहाँ पे वही mixture का concept जो मैंने समझाया था, उसका proper example के तरह हमने आपको दे दिया अब बढ़ते हैं थोड़ा सबसे interesting सवाल मिक्चर का, यही exam में आपको direct देखने के लिए मिलेगा यह और इसका अगला वाला सवाल, direct मिलेगा तो इन दोनों को प्यार से सीख जाईए एक बार सवाल क्या कह रहा है, एक बार देख देते हैं a can contains a mixture of two liquids, a and b in the ratio 7 is to 5 एक can है, जो a और b liquid रखा है, तो आपके पास एक can है उस can में आपके पास milk और water है, बहुत प्यार से देखेगा इस concept को, और ऐसे धायंकर सवाल को जो से आप ex-vacs लेके करते हैं, मैं इसको आज एक नए तरीके से करूँगा, और एक अगला तरीका allegation, मैं इसको भी allegation में लिटा दिया हूँ, mixture and allegation वाला वीडियो एक बार देख लीजेगा, ठीक है तो milk और water जो है, इसमें किसी ratio में है, 7 is to 5 ratio में है when 9 liters of mixture are drained off, मतलब निकाल दिया गया, कितना, 9 liter का and the can is filled with B, और उस can को B से, और ये milk और water है नहीं क्या, A भी है, ठीक है हर बार वही सोच रहा, तो एक can है, उसमें A और B है, ठीक है, एक can है और उस can में आपके पास A है और B है, मैंने milk water लेया था, ठीक है और ये A, B किस ratio में है, 7 is to 5 के ratio में है, इससे 9 liter का mixture निकाला गया और इसको fill किया गया B से, तो आपको अभी बोला गया है, the ratio of A and B become 7 is to 9, तो ratio आपका A और B के बीच में 7 is to 9 का हो गया तो पोला गया है कि how many liters of liquid A was contained in the can initial, starting में कितना आपके पास A था, वो सब भूल जाई है मैं आपसे जितना पूछ रहा हूँ, वही बताईए, can में milk और water का, sorry, A और B का ratio 7 is to 5 था तो इससे जब 9 liter का mixture आप रिकाल भी देते हैं तब भी कोई फरक नहीं पड़ेगा यहां पे milk और water वही 7 is to 5 के ratio में रहेंगे, अभी पढ़ाया तो मैंने, concept तो अभी बताया ना, कुछी देर पर, skip मत किया कीजिए, ठीक है, skip करेंगे तो वही गुरे बसेंगे, ठीक है तो 9 liter जाने के बाद यह मेरा नया था, इतना था, और 9 liter जाने के बाद भी अगर 7 is to 5 है, उसके बाद मैंने क्या क्या, 9 liter जितना मैंने mixture निकाला था, उतना मैंने B add किया, सवाल में दिया गया है कि if 9 liters of mixture are drained off, and the can is filled with B, मतलब अभी 9 liter का सिर्फ B ही डाला गया है, तो आपका जो ratio A और B के बिन पे बन जाता है, वो 7 is to 9 का बन जाता है, rule number 2, याद है आप लोगों को, golden rule 2, कि अगर changes सिर्फ B में हुआ है, तो A अपना constant होना चाहिए, तो अगर A constant है, तो क्या A constant है, तो 5 part का मेरे पास B होना चाहिए, वो ये 9 liter add होने के बाद 9 part का बन जाता है, 5 अगर 9 बन जाता है, तो definitely 4 part add किया गया होगा, 4 part add किया गया है, और 9 liter add किया गया है, तो मैं ये कह सकता हूँ यहाँ से, कि 4 part का value 9 liter होए, क्योंकि यहाँ पे 4 part का increment हुआ है, यहाँ पे 4 part का increment तो यह जो 4 part बढ़ा है, वो इस 9 liter के बज़े से बढ़ा है, और अगर 4 part बराबर 9, मुझे पता है कि 1 part 9 बटे 4 कट नहीं रहा, लेकिन इस line के नीचे, इस line के नीचे यह आपका 7 part है, और यह आपका 5 part है, मतलब total mixture आपका 7 plus 5, 12 part का है, अब 12 part निकाल सकता हूँ, कैसे, 4 part अगर 9, तो 12 part मतलब 4 का 3 गुना, तो 9 का 3 गुना 27 लीटर, इतना तो कर यह सकते हैं, तो अगर 4 part 9 लीटर होगा, तो 12 part 27 लीटर, तो यह जो 12 part लीटर था, यह कब था, 9 लीटर रिमूव करने के बाद 27 लीटर आपके पास था, तो इस step से पहले, इस line से उपर, और 9 लीटर का mixture आपके पास definitely हुआ होगा, तो 27 में 9 जोडने से आपका जो initial mixture है, वो 36 लीटर का होना चाहिए, और जो initial mixture है, 36 लीटर का, वो milk 7 part और what's a 7 part और B 5 part का रखता है, मतलब वहाँ पे 12 part का जो mixture है, वो 36 के साथ बराबर है, अगर 12 part बराबर 36 स्टार्टिंग में था, तो स्टार पर बराबर 36, तो एक part बराबर 3 लीटर, एक part 3 लीटर तो 7 part 7 into 3, 21 लीटर का मखाता है, correct answer for this question, option number 8, 21 लीटर, सही है, पूरा चीज तो आपको कुछ नहीं करना था, आपको बस एक line draw करना था, उसके बाद आपको ratio को बरकरार रखना था, ये मैंने golden rule 2 में बता दी था, high level को जाएंगे तो सारी के सारे चीज़ें आपके revise हो जाएंगे, ठीक है, तो अब बढ़ते हैं, next जबाद जिसके बिना mixture अधूरा है, ठीक है, और ये concept से questions आपको exam में directly मिलते हैं, लेकिन मैं आपको इसका formula भी कहूंगा, और आपको इसका basic भी कहूंगा, लेकिन आपको exam में सिर्फ इसका formula डालना है, इसका basic से आपको exam में कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, लेकिन मेरा काम है सिखाना तो मैं सिखाऊंगा, a jar contains 120 liter pure milk, from this 24 liter of alcohol is taken out and replaced with water, this process was repeated once more, find the final alcohol in the mixture, तो आपके पास एक jar था, और उस jar में मैं यहाँ पे कर रहा हूं, चीक है, आपके पास कैसा लिगा, यहाँ पे चली, यहाँ पे लिगते, suppose आपके पास एक jar था, और उस jar में आपके पास alcohol था, pure alcohol, और कितने liters का था, 120 liters का था, पहले सीखे बढ़िया से, अब इस से आपका 24 liter का alcohol निकाला जाता है, अगर 24 liter का alcohol में निकाल देता, तो कितने liter का alcohol बचता, 86 liter का बच add कर दिया गया, from this, 24 liter of alcohol is taken out and replaced with water, तो अब आपका water कितना आ चुका है, वही 24 liter का, मतलब water आ चुका है, आपका पास 24 liter का, this process is repeated once more, अब यह process रिपीट करूँगा, मतलब मैं फिर से 24 liter का निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अब जब मैं 24 liter निकालूँगा, तो यह कहन मुश्किल हो जाएगा, कि सिर्फ alcohol निकलेगा, क्योंकि alcohol के साथ अभी आपके पास water भी है, starting with pure alcohol था, तो pure चला गया, लेकिन अब यह भी है, यह भी है, तो दोनों मिलके जाएगे, लेकिन इतना मुझे पता है कि जो जाएंगे, वो उसी ratio में जाएंगे, किस ratio में, अब दे ratio कितने का है, 4 is to 1 का है, अगर इनके बीच में ratio 4 is to 1 का है, तो अब मैं जब 24 लीटर निकालूंगा, remove करूंगा, वो भी 4 is to 1 ratio में जाएगा, 4 is to 1 ratio में जाएगा, मतलब 4 प्लस 1, 5 पार्ट जाएगा, और 24 जाएगा, अगर मैं 24, 5 पार्ट निकाल रहा हूं, और 24 लीटर नि इसको लिख रहा हूं, तो आपका 4 पार्ट का अलकोहल जाएगा, तो 4 पार्ट का अलकोहल जाएगा, जो कि कितना होगा, 24 by 5 into 4, 24 into 4, 96 by 5, 96 by 5 यानि कि आपको हो गया यह 19.2, क्योंकि 96 का डबाल होता है, 192, उसमें 0.2 लग गया हूं, 19.2, तो 19.2 का आपका चला गया क्या, अलकोहल, और यह गया होगा कितना, अरे 24 से अगर यह 19.2 है, तो यह बाकी का 4.8 लीटर गया होगा, और इससे मुझे कोई मतलब नहीं, क्योंकि फाइनली मुझे ऐसे सवालों में सिर्फ अलकोहल पूछता है, क्या सिर्फ अलकोहल नहीं, मेरे कहना का मतलब जो स्टार्टि वाले सवाल आते हैं, तो वहाँ पर होल, टॉटल, क्वंटिटी बराबर रहता है, मतलब अगर स्टार्टिंग 120 से हुआ, आप 10 बार, 20 बार, 40 बार, आप तो 24 निकाल के 24 एड़ी तो कर रहें न, मतलब टोटल हमेशा 120 कर रहेगा, तो अगर मैं आपको अलकोहल निकालने का ट्रिक बता दू, तो अगर आपको वाटर भी पूछा होगा, तो आप कैसे निकालेंगे, अगर फाइनली अलकोहल 70 होगा, तो 120 से 70 जाने के बाद बाकी का आपका वाटर होगा, तो 19.2 लीटर आपका चला गया, अब 96 से अगर 19.2 जाएगा, तो फाइनली आपके पास अलक 76.8 लीटर will be the correct answer for this question, कि फाइनली मेरे पास अलकोहल इतना रहा, अब मैं सवाल को साइड में लगाता हूँ, ताकि आपको एक concept इसका प्यारा सा बता दो, इसका concept बहुत ही simple है, कि जब भी आपको ऐसा दे कि आपके पास starting pure alcohol से हुआ है, starting, तो आपको वसी वही initial वाला, starting वाला quantity बताना है, अब initial quantity आपको रखना है, अब one minus जो quantity आप हर बार remove करते हैं, वो रखना है, divided by आपके पास जो initial quantity सवाल में दिया गया है, और बस उसका कितना power कर देना, जितने बार ये process को किया जा रहा है, यहाँ पे इस process को, पहले बार एक बार 24 निकारा, और once more, मतलब दो बार किया गया, ऐसा नहीं कि सवाल तीन बार नहीं दिया जा सकता है, यह अगर एक point में आच चुका है, तीन बार में और दो point आच सकते हैं, तो इसलिए इस सवाल को formula में लिप्टाना बहतर है, लेकिन मैंने आपको concept भी आपको कहा, ए यह भी initial भी आपको pure का लेना है, और final भी, क्योंकि alcohol अगर आप याद रख लेंगे तो सवाल अगर एक बार उल्टा दे देगा, pure water से start कर देगा, और alcohol उपर नीचे होगा, तो आग गलत कर देगे, इसलिए pure initial अगर में डाल दूँगा यहां पे, तो finally भी pure ही आ जाएगा, तो यहां पे pure alcohol से start किया था सवाल, कितना था, 120, whole, 1- removed quantity हर बार कितना remove हो रहा है, 24, 24, 24, किस से remove हो रहा है, initial, 120 है, और कितने बार हुआ, इस सवाल में तो 2 बार हुआ, सवाल 3 बार होता, तो 3, 4 बार max दे सकता है, 4, और इतना कर देने से मुझे final quantity मिल जाएगा, अब इसको यहां पे कटा, 5, 1 by 5, 1 minus 1 by 5, 4 by 5 होगा, 4 by 5 का square, 4 by 5 का square, तो 4 by 5 का square या निकी है, अब पांच यहां पे कटा, 24 में, 24 into 4 हो गया, आपके पास कितना, 24 into 4 मत किजे, 4 into 4, 16, 16 into 24, 16 into 24 कैसे करेंगे, बीच में 20 minus 4, 20 plus 4, 20 का square, minus 4 का square, 20 का square, 400, 4 का square, 16, 400 minus 16, 384, और 384 डिवाइड में आई आपके पास एक पांच, 5, 7 जा 35, 34, 5, 6 जा 30, 0.48, तो correct answer आपका हो गया, 76.8 लिटर, यह आपका final आ गया, सर आप कुछ बोलने थे कि हमेशा इसको initial pure वाला निकाल दो, यह आपका pure निकालने का formula है, अगर pure आपको starting में देता कि alcohol या milk, तो वही न निकालते है, alcohol तो है, pure अगर आपको milk भी देता, तो यह finally आपका pure milk किया, मतलब final milk किया था, लेकिन अगर आपको कोई दूसरा वाला पूछ दे, मतलब जो addition या subtraction हो रहा है water, तो वह कैसे निकालेंगे, मैंने यह समझाया, कि जब भी replacement का सवाल आता है, वहाँ पे आपका total value है, वह fixed रहेगा, 120 सवाल में, यह है, क्योंकि आप 24 निकालेंगे, तो next moment 24 आइड भी तो कर देंगे, तो यह अगर total 120 fixed है, इस 120 में से अगर इतने का आपके पास alcohol है, यह हम निकाल दिये, तो दूसरा वाला water निकालने के लिए आपको सीधा 120 minus 76.8 करना था, तो इसी formula, बच् concept यूज कर सकते हैं, लेकिन concept में disadvantage क्या होगा, आगे से point और आने वाला है, तो बस यही कहके मैं mixture को यहीं पर end करता हूँ, उमीद करता हूँ कि सारे के सारे लगबख सवाल मेंने ले लिये हैं, इसके आलावा अगर आपको allegation अच्छे सीखने हैं, तो उसके ऊपर वीडियो जल्दी आएगा, नहीं तो आप पुराना वीडियो भी रेफर कर सकते हैं, कोई issues नहीं है, one video, one chapter में सब कुछ आपके लिए रखा हुआ है, तो शरीय बढ़ते हैं अपना जो next topic है, तो दोस्तों अपना जो next topic है, proportion, वो हम सबको लगता है कि बहुत ही tough वाला पार्ट है, ल क्या लिखते थे, ऐसा लिखते थे, कि force is proportional to product of masses, inversely proportional तो नीचे लिखते थे, force is inversely proportional to the square of the distance between them, ऐसे, तो यहां पे भी मैं आपको simple सा एक concept बताता हूँ, वो concept यह है कि अगर कोई चीज किसी के उपर directly proportional है, जैसे कि आपने पढ़ा भी है, speed is equal to distance by time, यह होता है आपका, speed is equal to distance by time, तो इसमें हम क्या कहते हैं, कि अपना जो speed है, वो directly proportional to distance है, क्योंकि numerator के साथ directly proportion करेगा, और inversely proportional to time, तो denominator के साथ inversely proportion करेगा, directly proportional to product of masses, inversely, तो जो direct होगा, वो numerator में रहेगा, जो inverse, मुझे जितना चाहिए, आपको question के answer बनाने के एबल में, आपको इतना जादा घुसाना नही proportional to C, तो आप ऐसा लिखेंगे, अगर मैं कहूं कि A is inversely proportional to the cube of D, तो A inversely proportional मत्रम नीचे रहेगा, क्या किससे D के cubes है, तो D था क्यों, A is directly proportional to B and C, अगर A directly proportional B को भी है, और C को भी है, तो A is directly proportional to B and C, तो दोनों को multiply, A is directly proportional to M, inversely proportional to N, A is directly proportional to M and inversely proportional to N, तो नीचे रहेगा, यतना तक तो clear होगा, अब last thing हम जब यह करते हैं, तो इसमें क्या करते हैं, तो जब मैं इस proportionality को हटा के equal to ले आता हूं, तो right-hand side में constant, जो कि gravitational constant होता है, physics के हिसाब से, G, M1, M2, R square हो जाता है, या फिर हम इधर कहेंगे, तो यहाँ पर already अपना time क्या constant होता है, हमने यह पढ़ाया ना कि speed is directly proportional to distance when time is constant, speed is inversely proportional to time when distance is constant, तो हम यहाँ पर separate constant मी लेते हैं, हम directly उन दोनों को ही आपस में interchange कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर a directly proportional to b हैं, तो इस proportionality को हटा के equal to लाने के लिए यहाँ एक constant को इंटरेक्स कर आपना हो, तो similarly यहाँ पर इसको equal to लाने के लिए एक constant, तो जब भी हम proportionality को हटाएंगे, आपको बस एक constant लाना है, इतना आपके दिमार्ग में अगर properly घुस गया, तो पहला सवाल आपके सामने डिस्पले हो था, जो कि frequently asked in examination, बहुत ही बार बार पूछे जाने सवालों में से एक हैं, तो इस सवाल को जल्दी से आप pause करके एक बार of a piece of diamond varies according to the square of its weight, diamond का जो आपका price है वो directly proportional किसके साथ है, उसके weight के square के साथ proportional है, तो मैं यह कह सकता हूँ कि price is directly proportional to the square of weight, यह कह सकते हैं, फिर आपको बोला गया when he breaks, मतलब और किसी के उपर proportional नहीं है, तो next step में मैं यह कह सकता हूँ कि यह proportional, इतना आपको लिखना नहीं है, प होगा तो price is equal to, इस proportionality को हटाके में यह कह सकता हूँ कि weight का square होगा, अब weight सर की kg में होगा, ग्राम में होगा, आपको कोई मतलब नहीं, इसका मतलब इतना होता है, weight जितना ज्यादा होगा, उसका square उतना ज्यादा होगा, और square के उपर depend करेगा price, ओ भी उतना ज्यादा होगा आपको ज्यादा अंदर गुशनी के ज़रूत नहीं, इतना तक समझ में आ गया, प्रोपोर्शनल्टी को अटा के constant लेया, हाँ सर, तो अभी मुझे बताइए कि क्या question दे रहा है, सवाल बोला, when it breaks the diamond into four pieces of different weights in the ratio 2 is to 3 is to 4 is to 5, जब उसने इस diamond piece को गिरा के तोड़ दिया, किस the price of the original piece of diamond, सवाल confusing है, लेकिन एक बार में clear कीजेगा, तो मैं आपको पूछना चाहता हूँ, अगर कोई चीज, 2 is to 3 is to 4 is to 5 के ratio में तूट जाए, तो definitely वो चीज कितने का होना चाहिए, जोड दीजे, तो मतलब जब जूडा हुआ होगा, तो 2 प्लस 3, 5, 4, 9, 9, 5, 14 पाट का होगा, तभी तो 14 पाट का चीज तोड़ के 2, 3, 4, 5 में बढ़ सकता है, तो total जो starting वाला अपना weight है, वो था W, लेकिन जब तूट गया, तो individual weights में ये बन गया convert, तो अब मुझे price अगर बहुत ला, तो price आपका क्या होता है, के, एक constant, मुझे उसका value बता नहीं, लेकिन जो weight होता है, उसका square, तो अगर मैं आप से पूचू कि है, जो 14 पाट जिसका weight है, तो इसको मैं 14 gram कहा सकना हूँ, 14 kg, मुझे उससे कोई मतलब नहीं, 14 का weight रखता है, उसका price कितना होगा, प्राइस जो है, वो क्या होता है, k into weight का square, तो k into weight का square, यहाँ पे weight कितना है, 14, 14 का square, 14 का square 196, तो इसका value to 196 K, मतलब जो total बड़ा वाला piece होगा, उसका price 196 K होगा, लेकिन यह जो छोटा वाला, इसका price क्या होगा, मुझे पता है कि price का value क्या होते है, K, W square, K, यहाँ पे weight इसका कितना है, 2, तो यह इसका price होगा, 2 square, इसका price होगा, 3 का square, इसका price होगा, K, 4 का square, इसका इनके, 16 K, और 25 K, बन गया, तो यह जब उनके price आगे, टूटने के बाद, तो टूटने के बाद, अगर मैं total price की बात करूँ, तो add करने से यह कितना आ रहा है, पता है, total price, यह आगया, 16 plus 9, 25 plus 25, 50 plus 4, 54 K, उसका price आगया, is the constant, अभी भी हमें उसका value नहीं मिला, तो मैं यह कह सकता हूं, जिसका original price 196 का होना चाहिए, वो अभी 54 K का बन गया है, मतलब तूटने के बाद loss हुआ है, loss कितने का हुआ है, मैं कह सकता हूं, sir, 196 K से घटकर 54 K तक चलाया, तो इनहीं के बीच में जो difference है, वही तो loss है, तो यह जो difference आया, मेरे पास 142 K का loss, और according to question, जब तूट जाता है, तो कितने का loss होता है, 28,400, तो इसी का value आपका आगया, 28,400, अगर 142 को इजर में लाके divide कर दूँगा, तो K का value कितना आगया, देखे, 142, 2 जा 24, तो 2, उसके साथ 2,0, तो K का value तो 200 आगया, और अगर K का value 200 आगया, अब original price of diamond मुझे पूछा गया है, तो original piece of diamond जो बड़ा सा था, उसका तो price हमने 196 लिया था, तो जो original price है, original price है, वो मेरे पास कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 196 K, K का मतलब 200, 196 का दुगना 392, उसमें 2,0, तो correct answer हो जाएगा 39,200, यानि का option number A will be the correct answer for this question, लेकिन अगर इस total सवाल को मुझे examination में दिया जाता, तो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता, मैं सीधा क्या करता, चौदा लिखता, दो लिखता, तीन लिखता, चार लिखता, पांच लिखता, चौदा का price उसका square, 196, डाइरेक्ट लूँगा, दो का square, 4, डाइरेक्ट चार, के के लेने ही की जरूत नहीं, इस सवाल में तो particularly के की कोई जरू हो गया, तो यहाँ पर one part, जो हमने के निकाला इस सवाल में, उसका value आगया, but this should be the process, क्योंकि यह सवाल इतना easy होगा, माहिन नहीं है, सवाल को अगर मैं थोड़ा next level को confusing करने के लिए लूँ, तो यह रहा आपके सामने, जो next सवाल है, यह रहा आपके सामने next सवाल, the price of a book varies that is directly as the number of pages, तो आपको मैंने starting में जो concept सिखाया था, directly proportional, inversely proportional, उतना ही तो आपको जरूरत पढ़ा, उससे जादा तो आपको कुछ जरूरत नहीं पढ़ रहा है, and inversely as the time periods in years that have elapsed since the date of purchasing, जितने साल आपके गुजर चुके हैं, जब से book को purchase किया गया है, उसके उपर inversely proportional, logically देखा जाए, हाँ, पुराना किताब है, जितना time किताब को हो चुका है, उतना कम उसका value रहेगा, तो inversely proportional होगा जितना time पुराना, उतना value कम, तो वही कह रहा है, आपको इससे इतने logical, भूल जाईए, question का answer बताते है, the price of a book varies directly as the number of pages, मतलब price जो है, वो directly vary करता है number of pages के उ inversely as the time period in years that have elapsed since the date of purchasing, जितने पुरान, जितने time हो चुके हैं, purchase से अभी तक, उसके उपर depend करता है inversely, तो मैं सीधा लेता हूँ, कि आज को suppose 10 साल हो चुका है, उस time book को purchase करते हुए, तो यहाँ पर T के जगए 10, आज से 12 साल हो चुके हैं, book को purchase करते हुए, मतलब 12 साल पहले cost the same, however the number of pages in the first book is triple of the second book, if the first book is sold on 18 years ago, how long ago was the second book sold, इसको लिखने के बाद अगर आप सवाल को एक बार पढ़ लेंगे, तो आप वैसे ही बैठे रहेंगे, आंसर नहीं निकाल सकते हैं, इसका बाद वाला process मुझे कोई बताएगा, price, proportionally हटा, equal to आया, equal to आते ही, constant आया, constant, number of pages divided by time आ गया, price का value, पूरा exact value, अब बोल रहा है कि दो books का cost सेम है, मतलब पहले book का price और दूसरे book का price, पूरा का पूरा सेम है, और उसमें condition दिया गया, the number of pages, in the first book is triple of the second book, तो पहले book का price क्या होना चाहिए, constant के, price by time, इसका भी क्या value होना चाहिए, constant के, price by time, तो पहले book का जो page है, sorry, page by time, माफ करतीजेगा, price जो है, page by time, page by time, तो पहले book का जो page है, वो कितना है, वो दूसरे book का तीन गुना है, बोल ला है, the number of pages of the first book is triple the second book, तो second book में suppose आपका x page है, तो पहले book में आपका कितना है, 3x है, पेज के जगा में डाल सकता हो न, x और 3x, अब यहाँ पर divided by, divided by सिर्फ क्या आना चाहिए, number of years या फिर time आना चाहिए, अब बोला जा रहा है कि the first book is sold in 18 years ago, मतलब पहला book 18 साल पहले लिया था, तो यहाँ पर time आ गया, 18, तो पूछा गया है कि दूसरा book कब sold किया गया, तो देखते हैं, दूसरा sold कितने साल पहले sold किया है, suppose दूसरे book को X यहाँ पर X के साथ कड़ गया, 3 यहाँ पर कड़ गया, 6 के साथ, 1 by 6 बराबर 1 by T, तो यहाँ पर cross multiply हो जाएगा, तो T का value 6 आ गया, और जब आपको पिछला सावाल में मैंने कहा था कि gram हो, weight हो, kg हो, जो हो, मुझे फरक नहीं परता, लेकिन यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि यह 6 years इसलिए आएगा, क्योंकि यह जो time 18 था, वो years में था, तो obviously यह वाला जो time भी आएगा, वो भी years में आएगा, अगर यह 18 months देता, तो आपका यह answer 6 months होता, अगर यह 18 days होता, तो यह 6 days होता, तो time यहाँ पर 18 years था, तो हमारा time निकल के आगया, 6 years, तो आप अगर इस च इस चीज मेरा काम है, पूरा chapter को complete करना, इसलिए मैं कुछ भी अधूरा नहीं छोड़ना चाता, तो मैंने जैसे कि basic to advance आपको वादा किया है, इस से advance सवाल और आपको proportion में देखने के लिए नहीं मिल सकता, और हाँ, यह सवाल मैंने आपको quantum cat के book से लिया हुआ है, तो quantum cat ज अरविन सिंग पर्चेस्ट ए 40 सीटर बस, अरविन सिंग ए 40 सीटर बस खरीदे, मुझे फरक नहीं पड़ता, he started his service on route number 2 from, क्या है यह, तेरी पुलियर वगरा वगरा, route मुझे फरक नहीं पड़ता, his profit from the bus depends upon the number of passengers, over a certain number of passengers, n, and upon the distance travelled by bus, उसका जो profit है न, वो profit किसके उपर depend कर पता है, number of passengers, ऐसा नहीं कि 10 passenger bus पर बैठ के तो 10 के उपर depend किया, 12 बरेट के तो 12 के उपर depend किया, नहीं, उसका जो profit depend करता है, वो एक certain number के उपर depend करता है, इसका मतलब थोड़ा practically, practically मैं इसको समझाता हूँ, practically इस सवाल को अगर मैं देखो, तो suppose मेरा पास एक bus है, मुझे A से B जाने के लिए, petrol का जो cost होता है, मैं अपने इसाब से आपको बताता हूँ, petrol का cost जो होता है, वो 100 rupees का होता है, A से B जाने के लिए, मुझे petrol 100 rupees का खर्चा करना पड़ेगा, एक ticket जो है, एक ticket को, suppose मैं sell करता हूँ, 20 रुपे में, तो अगर एक ये passenger बैठा, तो क्या मेरा profit नि 3, 60, 4, 80, 500, जब 5 ticket बेचे जाएंगे, तो break even attain किया जाएगा, यानि कि no profit, no loss का condition आगया, मतलब अब भी profit नहीं आए, लेकिन profit आना कब सुरूआगा, जब 6 tickets बेचे जाएंगे, तो 120 का profit आएगा, 100 रुपे तो मेरे हाथ से खर्चा हुआ था, अब 120, यानि कि 20 रुपे का profit अब थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन 5 tickets के उपर मेरा profit बिल्कुल भी dependent नहीं है, अब 5 के बाद जब 6 ticket बेचा जाता है, तब मेरा profit बढ़ने लगता है, कैसे, अगर 7 ticket बेच दूँ, तो 140 रुपीज का revenue generate होगा, और profit 20 से बढ़के 40 पर चला आएगा, मतलब य 7 ticket बेचूं, तो profit 2 ticket के उपर ही मिलेगा, बाकी के 5 के उपर तो no profit, no loss का condition चल रहा है, अगर मैं 20 ticket बेचूं, तो 5 के उपर 15 के उपर ही मेरा profit depend करेगा, क्योंकि पहले के 5 तो मेरा खुद का cost price उठाने के लिए है, तो यहाँ पर same condition हुआ है, कि यहाँ पर जो profit आता है, वो कि number of passengers के उपर आपका profit depend करता है, तो मैं मान लेता हूँ, कि जो मेरा profit निकलता है, over a certain minimum number of passengers, उसने clearly दे दिया, कि minimum number of passengers, minimum number of passengers, आपके कितने होने चाहिए, minimum number of passengers, तो N होने चाहिए, मतलब यही N passengers आपको break-even तक पहुँचाएगा, no profit, no loss, N के उपर आप जितने profit, जितने tickets बेच चड़ेंगे, जितने passengers चड़ेंगे, उसके उपर आपको फाइदा होगा, तो यहां पर अपना जो profit है, वो N के उपर depend नहीं करता, वो N से उपर जितने लोग बैठते हैं, उसके उपर depend करता है, तो suppose मैं मैं मान लेता हूँ, कि total number of passengers, total number of passengers, अगर मेरे T बैठेंगे, तो मेर profit किसके उपर depend करेगा, पिछला case, 5 तक तो मेरा profit नहीं आता, 7 टिकट बैचने से profit मेरा 2 के उपर आता है, मतलब 7-5, 5 टिकट तक तो profit नहीं आता, 9 टिकट बैचने से profit 4 टिकट पर आता है, similarly, N टिकेट तक तक तो मुझे profit नहीं मिलेगा, लेकिन T में मुझे कितने का उपर profit profit मिलेगा, T से N जाने के बाद जो बाकी का rest है, उसके उपर, 7-5, 2, 9-5, 4, यहां तक clear है, यहां तक अगर clear है, तो पहला तो दूसरा, दूसरा चीज़ अभी क्या है, और, and, upon the distance traveled by the bus, सिर्फ इसके उपर, passengers के उपर नहीं करता, और एक चीज़ जो है, distance, जितना distance जा सकता ह अब next step में यह कह सकता हूँ कि बहिया, और में लिखने के form में नहीं हूँ, इस proportionality को हटाते ही, मुझे क्या मिल जाएगा, equal to और यहां पे constant लाना पड़ेगा, confirm है इतना, तो profit तो यह बन गया, अब मुझे सवाल क्या बोला है, कि if his profit is rupees 3600, उसका profit 3600 रुपे का होता है, with 29 passengers on the bus, जब total passengers 29 रहता है, मतलब T के जगा 29, in the bus, for a journey of 36 km, तो 36 km के journey, मतलब distance 36 दे दिया, तो यहां पे profit 3600 का आएगा, कब K का value पता नहीं, लेकिन जब T आपका 29 होगा, N का value पता नहीं, और D distance of 36 km जाएगे, फिर और एक data उसने दिया, क्या, कि and 6300 with 36 passengers in the bus for a journey of 42 km, मतलब 6300 का profit होता है, जब आपके bus में total 36 passengers बैठते हैं, 36 passengers बैठते हैं, N का value पता नहीं, और कितने km का journey होता है, distance 42 km का journey होता है, तो यहीं से आपको पूछा गया, what is the minimum number of passengers are required, so that he will suffer no loss, मतलब break even, no profit, no loss का condition है, कुछ suffer नहीं करेगा, तो वो condition कब है, जब N आपको मिल जाएग तो आपको minimum number of passengers यानि कि N की जरुएते है, तो N निकालने के लिए मैं simple कहा सकता हूँ, कि यह आपका equation बाने ही, यह आपका equation to N, दोनों equation को अगर मैं divide कर दूँ, तो यह बन जाएगा आपका LHS divided by RHS, बराबर, अब मैं जब काटूंगा, तो 0000 काटा, 36 काटा, 21 मैं होगा, तो यह K के साथ भी K कट गया, तो 36 into 2, 72 उपर जाके cross multiply हो जाएगा, 72, 2N, minus 2N, बराबर, 87, 87, minus 3N, minus 3N, minus 3N, इधर आके plus हो जाएगा, 3N से minus 2N जाएगा, तो N, 72 इधर आके minus हो जाएगा, 87 से 72 जाएगा, 15, तो N का value 15, मतलब अगर इन सवालों को आप एक बार सीख जाएगा, तो करने के लिए कोई नहीं है, इस से difficult और नहीं पूछ सकता, clear है, तो ऐसा ही सवाल आपको proportionality पे मिलते हैं, लेकिन उमीद करते हैं, कि तीन सवाल काफी थे, आपके proportionality को clear करने के लिए, अब बढ़ते हैं, अपने next topic को और उमीद करते हैं, कि आपने अभी तक session को like ज़रूर से कर लीजा होगा, तो चलिए बढ़ते हैं, तो दोस्तों, आप बार ही है कुछ miscellaneous, बहुत ही important questions discuss करने का, जहां पर आपका ज्यादा थर confusion रहता है, जैसे कि अगर मैं बात करूँग ये वाला सवाल, जो कि आपका dry fruit और fresh fruit के उपर depend होता है, काफी सारे confusion होते इसी तरह कि आपको एक डूसरा सवाल भी मिल जाएगा, जो salt होता है, evaporate हो जाता है, तो इन सवालों को कैसे salt किया जाता है, मैं आपको सिखा देता हूँ सबसे पहले, fresh fruit contain 80% water and dry fruit contains 15% water, जो fresh fruit होता है, वो 80% उसमें water रहता है, लेकिन जो dry fruit रहता है, उसमें बस 15% का water रहता ह तो start हम करेंगे fresh fruit क्योंकि यही हमें दिया गया है, यह जो आपका fresh fruit है, आपको कितने kg का दिया गया है, आपको 255 kg का दिया गया है, और यह जो 255 kg का fresh fruit होगा, clearly उसमें water definitely कितना percent होगा, water आपका 80% होगा, अगर water 80% होगा, तो बाकी का आपका pure fruit जिसको हम pulp कहते हैं, तो हम pulp ना कहते हैं, तो pure fruit बाकी का 20% होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ कि 80% और 20% का ratio कितना है, 4 is to 1, तो मैं यह कह सकता हूँ कि 255 kg को अगर मैं 4 part और 1 part में देख कर दूँ तो water और pure fruit का पता चल जाएगा, तो 255 को 4 is to 1 यानि कि 4 प्लस 1 5 part में अगर break किया जाए, तो 255 को अगर म 1 part 51 आ जाएगा, तो 4 part आपका 4 into 51 यानि कि 204 और 1 part आपका वही 51 आ जाएगा, तो यह तो मुझे clear है कि 255 kg में से यह आपका 204 kg का water और यह आपका 51 kg का pure fruit रहेगा, अब इसी से ही तो आपको dry fruit बनाना है, लेकिन इसी से जब आप dry fruit बनाएंगे तो एक condition याद रखेगा, 50% का होना चाहिए, तो बाकी का पूरा चीज आपका pure fruit होना चाहिए, अब water अगर 15% तो बाकी का पूरा मतलब आपका pure चीज कितने परसंट का होना चाहिए, 85% का होना चाहिए, तो मैं यह कह सकता हूँ कि 15% और 85% के बीच में ratio कितने का है, 3 is to 17, 5 में ब्रेक किज़े, 5 3 ज 17 parts का होगा, यह तो confirm है, लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि पानी तो बदल सकता है, पानी तो evaporate होके जा सकता है, पानी उसके अंदर सूख सकता है, दूब लगके सूख सकता है, कुछ भी उसे, पानी सूख सकता है, लेकिन fresh fruit जो starting में था, इस 255 kg में उतना ही रहा होगा, म पाकी का fruit तो, मतलब जो pure part है, वो तो वैसे का वैसे ही रहा होगा, मतलब end में भी आपका 51 kg का pure fruit होना confirm है, end में आपका 17 parts का होना चाहिए और 15 kg का होना चाहिए, 17 part बराबर 51 kg, तो 1 part बराबर 3 kg, और अगर 1 part बराबर 3 kg, तो पानी आपका 3 part चाहिए, तो 1 part 3, तो 3 part 3, यह आ अगर आपके पास सिर्फ 9 kg का पानी और 51 kg का fruit बचा है, तो 9 plus 51, तोटल अगर मैं अड़ कर दूँ, तो finally dry fruit मेरे पास 60 kg का ही बचा होगा, उमीद करता हूँ कि यह concept आपको clear हो गया होगा, ऐसे सवाल आपको जो salt evaporation वाला सवाल में, पूरा same to same डाल के देखी, कोई issues नहीं बस यहाँ पे आपको इसी पानी को ही हटाना है, इसको constant रखना है, यह confirm है, बस यही चीज़, और ऐसे दो तरीके के मैं और सवाल आज के session में करवा चुका हूँ, तो चलिए बढ़ते हैं, next सवाल, next सवाल आपका है, कुछ employees के related, in an office of 1200 employees, एक office है, जहाँ पे आपके 1200 employees रहत है, कुछ after joining of some new employees, कुछ नए employees जब join करते हैं, जिनमें से out of which 20 are rural, जिनमें से 20 आपके rural वाले हैं, the ratio becomes 5 is to 4, तो यह ratio जो है, वो 5 is to 4 का बन जाता है, the number of new urban employees is कितना, तो नए urban employees आपके पास कितना है, तो इस सवाल को solve करने के लिए मैं आपको प्यार से बताना चाहता हूँ, कि total आपके पास कितने employee है, total आपके पास 1200 employee है, ठीक है, और इन जो total 1200 employee में, आपके पास जो urban और जो rural है, उसके बीच में ratio कितना दे दिया गया, urban और rural के बीच में ratio दे दिया गया, 8 is to 7, सबसे पहले तो question को पड़े भी न, आप इसको break कर दीजे, क्योंकि break it चाहिए, यह आ 8 plus 7, जब मैं 15 parts में 1200 को break करूँगा, तो 1200 divided by 15, 1 part कितने का आजाएगा, 80 का आजाएगा, तो 1 part निकालने के लिए मुझे 1200 को divided by 8 plus 15 parts में break करने, 1200 by 15 कितना आजाएगा, 15, 8 जा 120, 1 part आपका 80 का आजाएगा, यह total 200 है, 1200, sorry, तो अगर 1 part आपका 80 आजाएगा, तो 8 part आपका 8 into 80 य आने कि 560 रूरल आ गया होगा, इतने आने के बाद वो बोल रहा है, after joining up some new employees, कुछ नए employees जब जोइन करते हैं, out of which 20 are rural, जिन में से 20 employee आपके रूरल है, मतलब कुछ employee जोइन कर रहे हैं, उसमें से 20 तो आपके रूरल है, तो आपका जो ratio बन जा रहा है, वो 5 is to 4, forget about that 5 is to 4, म होना चाहिए, 5 is to 4, मतलब addition के बाद, इस line के बाद, आपका जो rural है, वो 4 part का होना चाहिए, और 580 का होना चाहिए, तो मैं ये कह सकता हूँ कि 4 part का value यहाँ पे आपको 580 दे दिया गया, और अगर 4 part का value 580 है, तो मैं urban निकाल सकता हूँ, 5 part कैसे निकालेंगे urban, ये तो मैं पढ़ाते पढ़ाते ठक चुका हूँ आज, 580 बटे में 4 करूँगा, तो एक part into का 5, 4 यहाँ पे कटा, 4, 1, 4, 16, 25, 145 into 5, 140 into 5 हो जाता है आपका कितना 725, 5 का 5 को ना 25, तो last को, अगर 4 part 580 आपका rural होगा, तो urban 5 part दिया है सवाल में, तो 5 part आपका 725 होना confirm है, तो आपको बो होई हुआ करते थे, अब आपके पास 725 अर्बन employee है, तो यहाँ पे additional कितना आए होगे, इनके बीच में difference निकालिया, जब मैंने इनके बीच में difference देखा, 725 माइनस 640 किया, तो यह मेरे पास कितना आगया, 85 आए होगे, तो definitely आपका 85 आया होगा, कौन, urban के नए employees, उमीद है कि यह चीज़ भी बहुत ही अच्छे से clear हुआ होगा, बढ़ते हैं, नेक्स सवाल कोई time waste किये भीना, यह एक बढ़िया सा सवाल है, यहाँ पे मैं कोशिश करूँगा कि आपको यह समझाने कि यहाँ पे X और Y की कोई जरूत नहीं, आप पस अपना assumption ही चला, यह parts में assumption चल और MBA में preparation करने वाले बच्चों की संख्या किस ratio में है, 4 is to 5, यहाँ तक clear है, थोड़ा क्या सूख गया, sorry, माफ कर दीजेगा, ठीक है, अब मुझे बोला गया है कि the ratio of fees collected from each BTEK and MBA students is 25 is to 16, हर बच्चे, each student से, BTEK और MBA वालों में से, जो पैसा collection क्या जा रहा है, वो कितने ratio मे 25 is to 16 के ratio में, तो बोला जा रहा है कि if the total amount collected from all the student is rupees 1.62 lakhs, what is the total amount collected by only MBA aspirants, अगर सारे बच्चों से मिला के 1.62 रुपे क्या जा रहा है, तो सिर्फ MBA students से कितना collection हुआ होगा, तो मैं आपको एक number का खेल सिखाता हूँ, आपको जब भी ऐसे ratio में निकालना होता है, पूरा चीज आप पैसा को भी भूल जाईए, मैं एक बढ़ी हासा चीज बताओंगा, जो कि अगले सवाल में भी यूज आएगा, ठीक है, जब भी आपको ratio निकालना होता है, तो आप exact numbers को भूल जाईए, तो आप क्यों मानेंगे कि जो बच्चे हैं, वो 4 is to 5 ratio में, मैं ये assume करता हूँ कि मेरे जो बच्चे हैं, यहाँ पर B.Tech में 4 बच्चे हैं, तो MBA में 5 बच्चे हैं, मैं ये सोच लेता हूँ, और जो पैसा दे रहे हैं, मैं क्यों सोच हूँ कि 25 पार्ट और 16 पार्ट में, सोच रहे हूँ कि 25 रुपे और 16 रुपे, क्योंकि मुझे ultimate ratio चाहिए, जब ultimately अब चिस टोटल B.Tech वालों से कितना कलेक्शन हुआ होगा, 100 रुपे कलेक्शन क्या होगा, अगर मैं बात करो, आपके MBA में अगर 5 बच्चे होंगे, ये number of students हैं, और हर बच्चा अगर 16 पीस दे रहा है, each student collected लिखा है न, the ratio of fees collected from each student, 5 बच्चे हर बच्चे अगर 16 रुपे देगा तो टोल यहां से कलेक्षन कितना होगा, असी रुपेया, पर ये तो रुपेया नहीं है, मुझे भी पता है, क्यूंकि ये इनके बीच में ratio होगा, अगर 100 का कलेक्शन होगा, तो यहां पे 80 का कलेक्शन होगा, मैं बस इतना कहना चाहता हूँ, तो टो टोटल कि कुश्चिन तो एक ही अलग-अलग कहां पहुंचेंगे आप लोग अपने सोच को बदलिए आप अगर लेंगे तो नंबर अ स्टुडेंट यहां पे 4X लेंगे यह 5X लेंगे पर स्टुडेंट यह 25 लेंगे यह 16Y लेंगे और यह जो टोटल आपका 4X बच्चों से 25Y अग पर नंबर कोई issues नहीं होगा किंकि ultimately आपको कोई नंबर नहीं पूचा यह 180 हुआ कभी आपको और calculation होता तो 200-160 भी मिल पाता आपको यह ratio ही मिलेगा 5-4 उससे जादा और कुछ नहीं और once ratio मिलने के बाद में यह कह सकता हूँ कि total अगर 1,62,000 collection हुआ है तो मुझे MBA student से कितना collection वो निकालना है तो 1,62,000 total collection BTX से 5 part और MBA से 4 part या नहीं कि 9 part collection हुआ है 9 part अगर आपका collection हुआ है और वहीं अगर आपका बराबर 1,62,000 का है तो MBA से तो सिर्फ 4 part collection हुआ है तो 4 part कैसे मेरे ख्याल से यह एक step में आना लग रहा होगा divided by 9 कर देंगे एक part 4 निकालने के लिए इ 72,8 18,000 into 4 18 into 4 72 में 30 तो correct answer इस सवाल का क्या हो गया आपका 72,000 यानि कि option number C will be the correct answer for this question I hope कि ऐसे सवालों में और आप XXYY दो दो लेके करने की ज़रूरत नहीं है आप directly इन सवालों को रिप्टा सकते हैं अब बढ़ते हैं next सवाल के और यह रहा आपका यह जो approach में ने कहा उसी approach उसमें दूसरा वाला सवाल करेंगे ताकि आपका छोड़ा चीज बैटर हो तो दूसरा सवाल आपके पास जब आ गया है ऐसे अगर आपको में दो element देता ना सिर्फ मतलब यहां पे आपके पास तीन variety है अगर में आपको दो variety देता ना तो आपका दिमाग घुजब जा जा 10 रुपीज 45 पर केजी तो स्वामी जो है वो जो pulses खरीता है वो 32 में खरीता है और 45 पर केजी में खरीता है 45 पर केजी और जो तीसरा variety है उसका price कितर है मुझे पता नहीं suppose x पर केजी आप जो मिला रहे हैं उनको किस रेशन में मिला रहे है 1 इस्टो 1 इस्टो 2 तो आपको बोला गया है कि if the mixture is worth रुपीज 88 उनको मिलाने के बाद जो mixture form होता है वो अगर 88 रुपीज पर केजी का आता है तो मुझे बताईए the price of the third variety पर केजी जिसको हमने x मान रखा इस सवाल को solve करने का सबसे best funder है कि आप दिमाग में भी solve कर सकते हैं कैसा कि वहिया इससे मैंने अगर 1 kg मिलाया होगा तो इससे भी 1 kg और इससे भी 2 kg क्यूंकि 1 इस्टो 1 इस्टो 2 ratio में है सर मेरा मन क्या मैं इससे 2 इससे 2 इससे 4 आंसर एक ही आएगा सर इससे 8 इससे 8 इससे 16 आंसर एक ही आएगा क्यूंकि 1 इस्टो 1 इस्टो 2 में आप कितना भी quantity मिला दीजे आपका आंसर एक ही आने वाला है तो हम सबसे list ही लेके चलते हैं कि इससे 1 kg, इससे 1 kg, इससे 2 kg, 32 रुपए हर kg का तो ये 1 kg लेने में मुझे 32 रुपए लगए होंगे, 45 रुपए हर kg का तो ये 1 kg लेने के लिए मुझे 45 रुपए लगए होंगे, हर kg का 1 रुपए तो 2 kg लेने के लिए 2x रुपए लगए लेकिन मैंने मिलाने के बाद मेरे पास अवेलेबल कितना है चार केजी अगर एक केजी का अभी 88 रुपीस कॉस्ट चल रहा है तो जो चार मैंने मिलाया होगा चार केजी उसका कॉस्ट कितना होगा 88 इंटू 4 18 इंटू 4, 320, 18 इंटू 4, 32, 320, 32, 352 तो अभी जो टोटल इनका कॉस्ट मिलाने से आएगा वो कितना आएगा 352 डन काम खतम तो इससे अगर मैं सॉल्व करूंगा तो LHS में अपना 2X तो रहा 32 प्लस 45, 77, 77 जब RHS में जाके माइनस होगा तो 12 से 7 जाएगा तो ये बन जाएगा आपके पास 5 फिर आपके पास ये 14 से 7 जाएगा तो ये बन जाएगा आपका 7 तो ये जाएगा आपका 3 से 7 तो ये हो जाएगा आपका 275 तो ये ही होता है जब भी ऐसा सवाल आपको देखने के लिए मिले न किससे 3 केजी मतलब है ऐसा दो क्वेशिन एक संगल क्वेशिन दे देगा कि एक 32 रुपे का चावल उससे मैं सपोज उसको और 40 केजी 40 रुपे परती केजी का चावल इनको अगर मैं 2 इस तो 3 रेशियो में मिलाओ तो टोटल मिक्स्चर का कॉस्ट होगा वो कितना होगा आप अगर यहां पे X रखेंगे फिर 40 माइनस X by X माइनस 32 is equal to 2 by 3 करेंगे त तो आपको करना क्या था अरे 32 का 2 केजी लिया तो 64 रुपे चालिस का 3 केजी लिया तो 120 रुपे तो टोटल 184 रुपे 2 प्लस 3 कितने केजी का 5 रुपे का तो हर केजी का कितना 36.8 यही होता है स्पीड तो आप अपने सोचने का नजरिया बदलिए question को solve करने का approach बदलिए एक second में answer आ गया इसका ठीक है ऐसे सवालों को और allegation कभी जिंदेगी मत लगाएगा allegation से इतना दूर रहेंगे उतना अच्छा है इन सवालों में तो अभी बढ़ते हैं अपना जो next topic है coins क्यों क्योंकि coins में काफी आपको confusion रहता है पता नहीं क्यों आप लोग accept नहीं करते चीज़ों को अब देखिए coins का concept कितना simple था एक बैक में आपके पास एक पैसे का एक रुप्या पचास पैसा और पच्छिस पैसा कोई वो किस रेशियो में है 7 is to 8 is to 4 रेशियो में है if there is रुपिस 360 in the bag then calculate the number of 25 पैसे coins सर ये भी कोई सवाल है 360 को बाट दीजिए 8,7,15,4,19 और 25 पैसा निकाल है चार पाट निकाल दीजिए इतना भी चालाक मत बनिये अंसर नहीं आएगा गलत हो जाएगा क्योंकि ये जो 7 is to 8 is to 4 रेशियो मतलब अगर आपके पास साथ पाट का एक रुप्य होगा तो 8 पाट का 50 पैसा 4 पाट का 25 पैसा मतलब मैं ये कहना चाहता हो अगर 7 रुपे का कोई है तो 8 पैसे का 4 पैसे का value, तो मुझे इन सवाल में क्या करना होता है, एक relation ढूनना होता है, number और value के बीच में number और value के बीच में आपको दो तरीके के सवाल मिल सकते हैं, एक ये इसका next वाला दूसरा, तो coins के में आपको दो question करवांगा funda clear हो जाएगा, तो सबसे पहले मैं क्या सकता हूँ कि अगर मेरे पास 7x1 रुपी के coin होगे, तो 8x50 पैसे के coin होगे, और 4x आपके पास 25 पैसे के coins होगे, done, अब number से मुझे अगर value की और जाना है तो value के लिए मुझे सिर्फ इतना बताइए, आप example अपने mind में plot कर सकते हैं, कि भाईया अगर मेरे पास 8 एक रुपे का coin है तो वो कितने रुपे के बराबर है, 8 रुपे के बराबर अगर मेरे पास 13 एक रुपे के coin होते तो 13 रुपे के बराबर 17, 17 रुपे, 18 coin 18 रुपे, जितना coin उतना रुपे, 7x coin तो value उसका 7x होगा, हाँ sir, done clear है, मतलब मैंने पैसों के इसाफ से convert कर दिया coins को 50 पैसे के अगर मैं बात करूँ तो अगर मैं आपको 2-50 पैसे दूँ तो वो कितने के बराबर है, 1 रुपे के बराबर है अगर मैं आपको 8-50 पैसे दू, तो वो कितने के बराबर है, 4 रुपे के बराबरे क्यूंकि हर दो पैचास पैसा मिलेगा तो एक रुपय बनेगा तो आठ में दो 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 चार रुपय बनेगे ऐसा सिखाओं कि आप कंपिटिटिव दे रहे हैं या बच्चे हैं तो यहां पर अगर मैं बात करूँ एक रिलेशन बनके आ रहा है कि अगर मैं 16 दूँ तो आठ अगर आपके पास टोटल 28 पचास पैसा होगा तो 14 रुपय होगा कुछ रिलेशन निकाल पा रहे हैं जितने कोईंस उसका आधा रु बूल जाते हैं तो मुझे लेकना होगा कि 8x divided by 2 तो अब मैं इस चीज को लॉजिक लिए आपको बताने वाला हूँ इसको कि 25 पैसे कोईंस अगर मैं आपसे कहूं कि मैंने आपको 4 25 पैसे के कोईं दिया तो वो एक रुपय के बराबर है आठ 25 पैसे 2 रुपय के बराबर है 12 25 पैसे 3 रुपय के बराबर है सिमिलले अगर 24 25 पैसे 6 रुपय के बराबर है क्यों कि आपको सिर्फ यह नहीं करना होता आपको सिर्फ इतना देखना होता कि 4 25 पैसा मिलने से 1 रुपया तो अगर मैं इस चीज को 4 से डिवाइड कर दूं 8 बटे 4 2 12 बटे 4 3 24 बटे 4 6 तो कटेगा नहीं, 72 ले लिजे, 72 पैसे का कोई, divided by 4, 18 रुपेज, number of 25 पैसे कोई, divided by 4, will be the value of 25 पैसे कोई, तो यहाँ पे 4X था, मुझे भी पता है कि divided by 4 करने से X आएगा, बट मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, अब last में आपको logic बताना चाहता हूँ, जिससे कि यह चीज पूरा, immediate, instant कर पाए, ऐसे अगर आप example, frame करेंगे examination में, तो काम खत्र, तो आपको सीधा यह करना है, कितने एक रुपे कोईन मिलने से एक रुपे बनता है, एक ही में बन जाता है, तो 7X को divide by 1 किजिए, कितने 50 पैसे मिलने से एक रुपे बनता है, 2 divided by 2, कितने 25 पैसे मिलने से आपका एक रुपे बनता है, 4 divided by 4, अगर आगे एक point होता है, 20 पैसे का, और उनका ratio suppose 7X का होता, तो यहाँ पे 7X divided by 5, क्योंकि 5 बीस पैसा मिलने से एक रुपे होता है, तो number से value, याद मत रखिए, concept आपको with practice पता चल जाएगा, तो divide आपको करना होता है, जितना denomination मिलने से आपका एक रुपे बनेगा, उमीद करता हूँ कि यहाँ तक चीजें पुरा perfectly clear होगा, और अगर यहाँ तक चीजें पुरा perfectly clear हो, तो आप आपके और कुछ है रही, 360 रुपे होने चाहिए, तो इनको मिलाने से 360, 7X, 4X, 11X plus X, 12X बराबर 360, तो X बराबर divide करने से 30, और X 30 आते ही, आपको पूछा गया, find the number of 25 पैसे coins, 25 पैसे coins, 25 पैसे coins, नमबर आपने कितना लिया हुआ है, 4X लिया हुआ है, तो 25 पैसे coins आपके पास 4X है, यानि कि 4 into 30, य इसी से आपको जो question 10 पैसा देता है, तो divided by 10 करता है, लेकिन इस से एक ultra question आपको पूछ देता है, जो कि आपको trouble कर देता है, क्या, आपको value देता है, और number पूछ लेता है, तो value से number कैसे जाएंगे, ultra, एक चीज़ अभी hint देना चाहता हूँ, कि इधर जैसे आपने divide किया, उ सीखा है, और इस concept को आप मरतिदम तक नहीं भूलने वाले, जल्दी से एक बार इसको लिपटा दीजिए, अब मैं इसको फिर से proof करने वाला हूँ, कैसे, पूरा देखे, अब मुझे सवाल दिया गया है, कि a box contains 280 coins of rupees 1, 50% and 25%, same question है, आपके पास अभी 280 रुपे नहीं, 280 coins है और यहाँ पे जो आपके पास है coins, वो क्या-क्या है, एक रुपे के coin है, 50 पैसे के coins है, और आपके पास 25 पैसे के coins है, यह तो confirm, अब यहाँ पे बोला गया है, the value of each kind of coin are in the ratio, 80 to 4, 80 to 3, value का मतलब आपका 80 to 4, 80 to 3 का क्या हो गया, कि अगर आपके पास 8 रुपे का एक रुपे होगा, तो 4 रुपे का 50 पैसा और 3 रुपे का 25 पैसा, पिछला वार, 8 एक रुपे, तो 4 पैसा, 3 पैसा ऐसा बोल सकता था, लेकिन यहाँ पे रुपे, value है, कि अगर 1 रुपे, 8 रुपे के होंगे, तो 4 रुपे के 50 पैसे, 3 रुपे के 25 पैसे होने चाहिए, 16 रुपे के 1 तो 8 रुपे के 50 पैसा और 6 रुपे का 25 पैसा तो इसी रेशियो में वैल्यू चलता आएगा तो मुझे तो वैल्यू नहीं चाहिए क्योंकि मुझे number of coins 280 दिया गया है और पूछा भी है then calculate the number of coins of 50 पैसे 50 पैसे कितने हैं नंबर तो मुझे value से number जाना है value से number इसी लिए मैंने कहा ता रटना नहीं रटेंगे तो भूल जाएंगे उल्टा उधर कर देंगे मैं आपको simple सा बात पताता हूँ अगर मैं value इसका 8x है इसका 4x है इसका 3x है ले लू पहला step तो यह होता है अब अगर मैं number की बात करूँ तो आठ रुपे अगर आपके पस 1 ूपे के coin पड़े हुए है ciek 11 आपके पास एक रुपए है तो आपके पास 8x coin होना चाहिए क्यूंकि हर coin का एक रुपए का value होता है clear है अब आपके पास 4x 50 पैसे होने के लिए कितने 50 पैसे चाहिए उसका दुगना 50 पैसा नमबर चाहिए सर समझ नहीं आया, आठ रुपे आपके पास है, और वो सारे के सारे 50 पैसे के ही हैं, तो ये confirm है, कि 8 रुपे का 50 पैसे के लिए, मुझे 8 का दुगना, यानि कि 16-50 पैसा चाहिए, 16-50 पैसा होगा, तभी तो दो 50 पैसे का एक-एक रुपे बना के मैं 8 रुपे बना पाऊंग उसका दुगना पैसा आपके पास होना चाहिए, coins तो होना चाहिए, तुम्हें ये कहना चाहत aur, last case, 100 रुपे आपके पास चाहिए, 100 रुपे आपको चाहिए, और वो भी 50 पैसे के form में, तो 100 का दुगना यानि कि 250 पैसा होगा, तभी तो 100 रुपे बनाएगा हो, तो जितन आपके पास रुपया है उसका दुगना आपके पास 50 पैसे का कोईन सोना चाहिए क्लियर है इतना मैं बारी किसे क्यों बताता हूं ताकि आपका एक डाउट ना रहा है मुझे पता है कि एक रुपया बनाने के लिए मुझे चार पत्चिस पैसे कोईन की जरूरत है तो सिमिलर्ली अगर मुझे दो रुपया बनाने के लिए इसलिए यह सवाल सबरेश्यों में आते हैं दो रुपया बनाने के लिए आट पत्चिस पैसे कोईन चाहिए होगे तीन रुपया बनाने के लिए बारा पत्चिस पैसे कोईन चाहिए होगे मतलब जितने में जे रुपे बनाने हैं 25 पैसों से तो उसका 4 गुना मुझे 25 पैसा तो चाहिए चाहिए तो 3X रुपे मुझे अगर बनाने हैं तो 3X का 4 गुना तो मेरे पास कोईन होना चाहिए तब जाके 3X रुपे वो 25 पैसे का बना पाएगा तो नंबर का मेरे पास एक बढ़ी असा स्वी टिबल सा रेश्यो आ गया इस सवाल को दो तीन बार देख लिजिएगा काम खतम हो जाएगा तो यह आ गया आपके पास 8x coins आपके 1 रुपे के 8x coins आपके 50 पैसे के और 12x coins आपके 25 पैसे के आगे और number of coins इन तीनों को अगर मिला दिया जाए तो बैग में कितना है 280 काम खतम 8x 16 प्लस 12 28x बराबर अगर 280 हो गया तो x का value यहाँ पे 10 आ चुका है और अगर x का value 10 आ चुका है तो मुझे पूछा गया दिन 50 पैसे के coins कितने है 4x बिलकुल मत निकालिएगा पैसे मेरे पास number कितने होंगे 4x into 2 पूरा लिख रहे हैं यानि कि 8x यानि कि 8 into 10 यानि कि 80 50 पैसा होगा अगर पूछा जाता कि कितने रुपे का है तो आप निकाल सकते थे 4x यानि कि 4 into 10 40 या फिर इधर से कर सकते थे 80 अगर 50 पैसे होंगे तो वो 40 रुपे के बराबर होंगे value 40 होगा उसका half लेकिन इसके जरूरत नहीं था आप directly 4x निकाल सकते थे उमीद करता हूँ कि coins के खवाल आपके बहुत ही मज़ेदार तरीके से clear हुए होंगे अब मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ गजब सा twisted question जो लिखा गया ना twisted question ये होता क्या है आपके दिमाग के साथ खेलने वाला सवाल ठीक है आप सोच कुछ रहा होंगे हो कुछ रहा होगा difficult हो रहा होगा या easy हो रहा होगा वो बात अलगे लेकिन twisted तो हो रहा होगा सवाल पहुती clearly बोला है कि one year ago the ratio between A's and B's salary was three is to four एक साल पहले की बात की जाए तो A का salary और B का salary के बीच में ratio three is to four का था तो मैं ये कह सकता हूँ कि A का एक साल पहले का salary B का एक साल पहले का salary minus one एक साल पहले को represent कर उनके बीच में ratio कितने का था three is to four का था clear है the ratio of their individual salaries between last year's and this year's salary are four is to five and two is to three language is important उनका जो individual salary है यानि कि A का अपना B का अपना अलग-अलग ठीक है A का और वो भी कब का last year का और इस साल का मतलब A का last year और A का this year उसके बीच में ratio four is to five है similarly B का last year और B का इस साल ratio two is to three है तो मैं यह कह सकता हूँ कि दूसरा ratio मुझे मिलेगा A का last year और A का this year this year यानि कि present इसके बीच में ratio मुझे मिल गया है four is to five four by five और B का last year B का minus one और B का this year B का present आपको मिल गया है यह ratio two is to three आज मैंने आपको एक बड़िया सा चीज सिखाया है कि अगर A is to B आपको दे दिया जाए B is to C आपको दे दिया जाए C is to D आपको दे दिया जाए और पूछा जाए कि भईया A is to D बताओ तो आपको क्या करना होता है मैंने पूरा proof के साथ बताया कि A by B पता है B by C पता है C by D पता है इनको अगर मैं multiply कर दूँ तो B के साथ भी C के साथ सी A by D आ जाएगा जितने लोगों को लग रहा है कि यह नहीं है आप लोग अभी से छोड़ के चलाए मैं बारवार request करता हूँ कि वीडियो को पूरा देखिया हर एक चीज यहां पे है तो यह चीज मैंने पढ़ाया हुआ था अब उसी से मैं यह एक देख सकता हूँ कि मुझे अगर A और D चाहिए तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसे B और C को arrange कर दूँ कि वो आपस में क्या हो जाए cancel हो जाए तो अभी यहां पे भी कुछ ऐसा ही game चलने वाला है आपके साथ क्या game चलेगा उससे पहले मैं आपको पूछ लूँ कि सवाल क्या पूछा गया है पूछा गया है कि at present the total salary total of their salaries इतरा present में उन दोनों का total salary दे दिया गया present में दे दिया गया मतलब में यह कह सकता हूँ कि A का present और B का present total मिलाने से कितना है आपके पास 4,1,6,0, 4,160 तो अभी मुझे पूछा गया है then A का अभी का salary बताओ the salary of A now is A now मतलब A का present अब मुझे बताइए कि अगर मुझे A का present और B का present के बीच में ratio पता होता कि 2 is to 3 है तो मैं बांट नहीं देता 4,1,6,0 को 2 is to 3 में 7 is to 8 मैं बांट नहीं देता इस 4,1,6,0 को 7 is to 8 में तो once मुझे A present और B present के बीच में ratio मिल जाएगा मैं उसको बांट के A का present बता सकता हूँ तो अगर मुझे A का present और B का present चाहिए ratio ये रहा A का present ये रहा B का present अब अगर मैं उन दोनों को directly इस ratio को और इस ratio को multiply कर दूँ अगर मैं A-1 और AP और B-1 और BP इन दोनों को directly multiply कर दूँ तो यहां पे तो cancel कोई कुछ नहीं हो रहा उपर से ये दोनों multiply हो जाएंगे और मुझे के बीच में ratio चाहिए मतलब एक उपर एक नीच है ऐसे form में होना चाहिए तो ratio बन जाता अब तीसरा चीज जो मैं आपको important बताने वाला हूँ वो यह है कि क्या मुझे a-1 की जरूरत है नहीं b-1 नहीं इस a-1 नहीं इस b-1 नहीं तो a-1 a-1 नहीं चाहिए b-1 b-1 नहीं चाहिए अगर नहीं चाहिए तो मैं कोशिश क्या करूँगा उनको cancel कर दूँ अब cancel होने के लिए देखिए b-1 यहाँ पर नीचे बैठा हुआ है और यहाँ पर b-1 ऊपर बैठा हुआ है तो जब भी मैं इन दोनों को multiply कर दूँ b-1, b-1 कट जाएंगे इस लोजिकल कोशिशन और बहुत important concept इसमें चुपा हुआ है इसलिए मैंने कहा twisted question है देखिएगा प्यार से ठीक है लेकिन a-1 ऊपर है यह अगर ऊपर a-1 है multiply हो जाएगा तो वो square बन जाएगा कटने के जगा लेकिन मुझे नहीं चाहिए तो काटना है काटने के लिए इसको नीचे लाना है अब देखिए ap और यह bp नीचे तो ap by bp मेरे पास चलाएगा मतलब a का present by b का present clear है तीन बार rewind कीजिए लेकिन देखिए समझे मेरा काम एक बार कहना में अगर दो बार कह दूँ तो क्या फाइदा लेकिन आप rewind करके 10 बार देख सकते है तो एक बार देख लिजे इस चीज़ को ठीक है तो मुझे अगर required है ap और bp दोनों अगर denominator में है तो first मैंने यह समझाए कि एक को numerator में लेना ही बहतर होगा तभी जाकर में ratio बना सकता हूँ अब दूसरा चीज जो है a-1 नहीं b-1, b-1 तो already नीचे उपर है कट जा रहा है तीसरा चीज जो है a-1, a-1 अगर direct multiply करूँगा तो नहीं कटेगा इसको नीचे ले आने से कटेगा मतलब मैं सिर्फ इस ratio को inverse कर रहा हूँ inverse करूँगा तो यह क्या बन जाएगा ap और a-1 के बीच में जो ratio आजाएगा वो आजाएगा 5 by 4 उलटके आजाएगा 5 by 4 अब मैं आपको कह सकता हूँ कि ये ratio ये ratio और ये ratio को अगर मैं multiply कर दूँ तो a-1 by b-1 into ap by a-1 into b-1 by bp अगर मैं कर दूँ तो मेरे पास b-1 b-1 कट जाएगा a-1, a-1 कट जाएगा finally बचेगा ap और bp यानि कि a का present और b का present का ratio अब इसका value आपके पास क्या था ओलेड़ी 3 by 4 इसका value आपके पास क्या था 5 by 4 इसको मैं डालिएगा बेटा गलत हो जाएगा 5 by 4 इसका ratio आपके पास क्या था 2 by 3 जब मैंने काटा तो 3 के सा 3 कटा 2 यहां पे कटा दो बार तो 5 रहा यहां पे उनीचे रहा आपका 2 इंटुचर 8 तो यह जो ratio आ गया वो कितने का आ गया 5 is to 8 मतलब मुझे यह पता चल गया कि दोनों का sum 4,1, 6, 0 होगा जिसमें से ap का 5 part और bp का 8 part तो 5 और 8 मतलब टोटल यह आपका 13 part का value है अगर 4,1, 6, 0 आपका 13 part का value है तो एक part कैसे निकालेंगे इतना last मैं और में पूरा एक एक part नहीं निकालूंगा 4,1, 6, 0 जो है वो इसका 5 इसका 8 यानि कि 13 part का value है तो एक part कितना आएगा आपको किसका चाहिए एका present चाहिए तो एका present तो 5 part है तो into का 5 कर दीजे अगर b का present चाहिए होता तो b का present 8 part होता तो 8 multiply करते तो 13 यहाँ पे 3 times 39, 26 यानि कि 2 times 320 into 5 correct answer of this question will be option number a 1600 clear है पूरा का पूरा clear होगा अब दूसरा जो twisted question है इसमें भी आपके साथ एक कुछ ना कुछ मज़ेदार होने वाला है देखिये बस देखिये मज़ा आएगा twisted one ऐसे ही ने लिखे गए हैं इसको ठीक है pause करके एक बार कीजे न प्लीज एक से request की pause करके एक बार कीजे तब आपको लगेगा हाँ दूसरा सवाल मुझे कह रहा है कि twisted का if the ratio of the incomes of A and B is in 2001 2001 में ratio 2 is to 3 and the ratio of the incomes of 2001 2002 is 4 is to 5 sir 2001 2002 last सवाल भी ऐसे previous year this year यह सवाल तो उसी तरीके से होगा मैं लग पड़ा हूँ उसके यही सोचता बदलनी है आप खुद को कभी restricted मत कीजे आपके दिमाग को जब तक आप limited कर देंगे यह सवाल आपसे नहीं बनेगा क्यों? क्योंकि मैं यही सिखाना चाहता था कि आपका दिमाग अब भी पिछला वाला सवाल में अटका हुआ है वो जिस तरह से solve हो था यह भी उसी तरह से solve होगा सिर्फ दिमाग उसी limited सोच पे बरकरा रहा है लेकिन यह सवाल को solve करने का तरीका ही कुछ और है यह सवाल बहुत ही प्यार है जो कि सब कोई बना देता अगर वो previous वाला सवाल में बनाता ना तो आप अपने आपसे बना देते लेकिन आपने खुद को limited कर दिया जिसके वज़े से आप नहीं बना पा रहें सवाल बहुत ही प्यारा है अगर मैं बात करूँ 2001 में income की और वो भी किसका किसका A और B का उनके बीच में रेशो कितने का था 2 इस तू 3 का था प्यारा सा सवाल है पस धीरे धीरे पेशेंटली देखिएगा अगर मैं income की बात करूँ वही income की बात करूँ वो भी A का और कम का 2001 और 2002 में तो इनके बीच में जो रेशो है वो कितने का है 4 इस तू 5 मतलब A का इनकम जो 2001 में था जो 2002 में था उनके बीच में रेशो 4 इस तू 5 का है अब बोला गया है कि find the expenditure of A in 2002 मुझे 2002 में A का expenditure बताईए कितना होगा अगर if saving in the same year same year मतलब वही 2002 saving in the same year is rupees 4000 मतलब उसी A का जो saving है उसी सालियानी की 2002 में वो कितने का है 2000 का है sorry 4000 का है and it is given that in 2001 2001 में the sum of the income of A and B is 25,000 काम खतम अगर आपका patience last check होता तो answer हो जाता है इतना तक घुम के आए तो अब starting में फिर जाना था आपको क्या कि 2001 में दोनों का sum 25,000 है मतलब A और B को मिलाने से कितना आना चाहिए 25,000 आना चाहिए तो उसमें से A का 2 पार्ट B का 3 पार्ट तो 25,000 को अगर मैं 5 पार्ट में बांटूंगा तो एक पार्ट कितने का आएगा 5,000 एक पार्ट अगर 5,000 आएगा तो 2 पार्ट कितने का आएगा 5000 into 2 यानि कि 10,000 का B का निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है कि सवाल A का ही पूछ रहे तो B का निकाल के आपको कोई tension लिए ले न तो अगर A का 10,000 का income आच चुका है तो आपको क्या पूछा है 2002 में expenditure अब ये सोचे ना 2002 में expenditure कब आएगा जब मुझे 2002 में income पता होगा सर कैसे अगर मुझे income पता चल जाएगा savings already मुझे पता है तो income से savings जाने के बाद जो होगा वो आपका expenditure रहा होगा तो मुझे बस target रखना है कि 2002 का income निकालना है अब 2002 का income में कहां से निकालूँगा यहाँ पे एक relation given है कि A का income 2001 में जो हुआ करता था और 2 में जो हुआ करता था उनके बीच में ratio 4 is to 5 है अब 2001 में income तो A का मैंने निकाल दिया है 10,000 का है तो यही जो 4 part का value है वो 10,000 है अगर 4 part बराबर 10,000 तो एक part कितना होगा 10,000 divided by 4 यानि कि 2500 अगर एक part बराबर आपका 2500 का आ गया तो 2002 में जो 5 part आएगा वो कितना आएगा 2500 into 5 यानि कि यह कितना हो जाएगा 12,500 तो 2002 में income A का 12,500 बन चुका है इंकम 2002 में A का 12,500 बन चुका है और उसी साल में उसने saving 2002 में A कितना किया 4000 12,500 में से अगर 4000 का saving किया तो खर्चा expenditure कितना हो किया होगा तो यह आजाएगा आपका expenditure 8,500 उमीद करता हूँ कि यह बहुत ही प्यार से मैंने आपको समझा दिया है कि कितना आपको घूमा घूमा के सवाल क्यों न दे लेकिन सवाल easy था रेशियो में पकड मजबूत है तो आप घूम फिर के answer निकाल सकते हैं उमीद करता हूँ कि जितने भी miscellaneous important सवाल बन सकते थे मैंने आपको explain कर दिया एक एक चीज़ को बारिकी से अब वक्त है जो सबसे मतलब important चीज़ जो आप इंतजार भी करते हैं कि advance level high level के सवालों को कैसे solve किया जाता है तो चलिए एक नया सफर अभी start करते हैं high level का और उससे पहले आप सभी से एक request कि अगर अभी तक आपने session को like और share नहीं किया होगा तो इक पर तबा के like और दूर दूर तक spread कर दीजिए ताकि ये महनत रंग लाए बस यही आप सभी से request है तो चलिए सफर स्टार्ट करते हैं ratio का high level या फिर advanced level जो भी आप कहीं चलिए बढ़ते हैं तो दोस्तों वगत आ चुका है कि जो concept नमने ratio का इतने दे से सीखा उसको properly implement किया जाए और advanced level के सवालों को कैसे solve किया जाता है उसका approach सीखा जाए इतना वादा करते हैं कि आज की session complete होने के बाद आप खुद से ratio के सवाल बनाना start कर देंगे और आपको बस इतना करना है कि practice कीजिए इतना practice कीजिए कि जो तीन topics percentage मैंने अल्रेडी cover कर रखा है ratio में आज cover कर रहा है और next topic अपना average होगा इन तीन topics को इतना properly इतना अच्छे से dedicatedly पढ़िए कि इन तीन topics के उपर इतना command हो जाए कि बाकी का arithmetic आपको और तंग ना करें क्योंकि यही आपके hard chapters होते है तो चलिए इन concepts को और गहराई से सीखने के लिए कुछ advanced level के सवाल भी discuss कर लेते हैं सवाल आपके सामने है 4 friends A, B, C and D have some money among them and one day they decided to equate the money A, B, C, D आके चार दोस्ते उनके पास आपस में कुछ पैसा थवा करता था अब एक दिन उन्होंने डिसाइड किया कि वो आपस में वो पैसा को बराबर से बांट नेंगे मतलब जैसे बराबर हो जाए इक्वल हो जाए तो सबसे पहले क्या हुआ So first A gave B what B had initially तो सबसे पहले A ने B को कुछ रुपए दे दिये कितना रुपए दिये जितना B के पास starting में था उतना रुपए A ने और B को दे दिया तो मैं यह कह सकता हूँ कि अगर A, B, C, D आपके 4 पसर ने यह आपका A है यह आपका B है यह आपका C है और यह आपका D है और मान लेते हैं A के पास A रुपए है B के पास B रुपए है C के पास C रुपए है और D के पास D रुपए है अगर इतना रुपए उनके पास initially था तो सबसे पहले A ने B को दिया कितना रुपया दिया जितना B के पास स्टार्टिंग में था अब B के पास स्टार्टिंग में तो B रुपया था तो अगर B के पास स्टार्टिंग में B रुपया था तो A वही B देगा तो A अगर B रुपय दे दिये तो A से B चला जाएगा A-B और यही आ जाएगा B B के पास मतलब यह confused मत होएगा मतलब small b आपका पैसा है तो small b पैसा B के पास starting में था और जब B आ जाएगा तो यह कितना बन जाएगा 2B आ जाएगा अगर कुछ confusion है तो उसको clear कर देते next point पे then B gave C what C had initially then B ने C को कुछ रुपए दिये कितने रुपए दिये जितना C के पास starting में था अब हमारे इसाब से 3 के पास तो starting में C रुपए था तो B ने C को C रुपए और दे दिये तो B के पास कितना बन गया अब B से C चला जाएगा इसके पास बन जाएगा 2B minus C और इसके पास C जब add हो जाएगा तो C में C जुड़ जाएगा तो ये बन जाएगा 2C अब finally ये भी अगर आपका clear नहीं है तो last minute confirm clear होगा again C gave D what D had initially then C ने D को कुछ रुपए दिये कितने रुपए दिये जितना D के पास starting में था अब D के पास starting में तो ये small d था तो इतना रुपए इसने अगर दे दिये तो इससे D चला गया इसके पास तो ये D plus D कितरा बन गया 2D बन गया मेरे ख्याल से यहाँ तक clear होगा पूरा चीज इतना clear होने के बाद last statement जो सबसे confusing है अब इसका दुबना हो जाएगा मतलब ये 2A-B होगा अब किसी चीज ये A-B को लेके यहाँ पे ज़्यादा confusion होता है इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि किसी चीज को double करने के लिए आपको उतना और चाहिए यहाँ पे A-B था तो यहाँ पे इसको double करने के लिए मुझे और A-B चाहिए और यही A-B कौन दे रहा है D ही तो दे रहा है क्योंकि D इसको double कर रहा है तो D इसको A-B देगा तो अगर D इसको A-B देगा तो इससे A-B इधर चला गया अगर इससे A-B चला जाएगा तो minus कर दूँगा मैं A-B बिल्कुल confusion नहीं होना चाहिए तो मैं यह कह सकता हूँ कि last time यह वाला चीज़ को दिखा देता हूँ last time जब इस चीज़ को देखते हैं तो बड़ा से दिखिए कोई confusion नहीं होना चाहिए नहीं तो सब कता D के पास D था C ने D को यह D दे दिया किनकि उसके पास जो initial होता है वो इसको देता है तो इसका जो D है वो D जुनने के पाद 2D बन जाता है अब 2D के पाद D जयाव करता है वो A के पैसे को डबल करता है अब A का पैसा तो A-B होता है इसको डबल करने के लिए 2A-B चाहिए A में जुड़ गया, इतना तक clear है अब आपके पास क्या बोला जा रहा है Does each of them had equal sum अब तो सबके पास बराबर है मोटो तो यही था न, equal sum है और वो भी कितने का है, 48 के मतलब इसके पास भी 48, इसके पास 48 इसके पास 48, और इसके पास 48 तो अब मुझे पूचा गया है कि What was the amount with C after second transaction Second transaction बाद में बात करेंगे आप मुझे सिर्फ इतना बताईए कि हमें C का ही निकालना है Second, first, जो भी हो C का पैसा निकालना है C निकालने के लिए मुझे कैसे क्या करना होगा अब देखिए मैं कहां से start करूँगा कि अगर finally सबके पास 48, 48, 48 है तो इसके पास 48 है इसके पास 48 है इसके पास 48 है और इसके पास 48 है अगर ये सबके सब 48 के साथ बराबर है तो मैं यहीं से start कर देता हूँ क्यों यहां से start करने से मुझे a-b का direct value मिल जाएगा जो कि मैं यहाँ पर substitute कर दूँगा तो मुझे d का value मिल जाएगा और d के value को यहाँ पर substitute कर दूँगा तो c का value मिल जाएगा सरक कैसे थोड़ा दिखाएगा अब देखे finally a के पास 2a-b होना चाहिए और कितना होना चाहिए 48 अब a-b इधर से कितना आगया a-b आगया आपका 24 अब a-b 24 को अगर मैं इधर substitute करूँ तो इस वाले equation से मैं यह कह सकता हूँ कि 2d minus a-d कितना है 24 बराबर कितने का होना चाहिए 48 का होना चाहिए तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ नहीं मुझे कोई tension नहीं कि मुझे पैसा c का ही निकालना है अब c कैसा निकालना है मुझे पता है कि 2c minus d is equal to 48 तो यहाँ से मैं एक कह सकता हूँ कि 2c minus b कितना है 36 is equal to यह कितना आना चाहिए 48 तो यहाँ से अगर मैं 2c का value निकालो इदर जाके add हो जाएगा 54, 64, 74, 84 बन जाएगा तो c का value बन जाएगा आपके पास 42 बस इतना है सही मुझे काम चल जाएगा और मुझे b और a को और जाने की ज़रूत ने क्योंकि मुझे c का चाहिए अब c का जो चाहिए वो कौन सा transaction के बाद चाहिए second transaction के बाद चाहिए ये c का initial amount था first transaction के बाद c में कोई changes नहीं आया first transaction के बाद c में कोई changes नहीं आया तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि first transaction आपका होता कितना है first transaction के अगर मैं बात करूँ first transaction सिर्फ 2c minus d मत कर दीजेगा अभी important चीज में आपको बताना चाता हूँ first transaction जो है वो A से B गया कहाँ पर B के पास यह first transaction था second transaction क्या था B से यह C का amount चला गया यहाँ पे तो second transaction के बाद C के पास कितना था पता है सिर्फ 2C था 2C-D वो third transaction जब 2C से D जाता है D के पास वो तीसरा transaction होता है तो sir total कितने transaction होता है 4 चौथा क्या है जब यह A-B जाता है तो पहला transaction यहाँ से यहाँ B जाएगा दूसरा transaction यहाँ से यहाँ C जाएगा तीसरा transaction यहाँ से यहाँ D जाएगा और चौथा transaction यहाँ से यहाँ A-B तो दूसरा transaction मतलब A-B 42 into 2 जो कि उसके उपर लिखा भी हुआ 84 will be the correct answer for this question अगर third transaction पूछता तो ये D चला जाता तो ये answer क्या आता 2C minus D 2C आ जाता 84 minus D आ जाता आपका 36 84 से 36 minus कर देते काम आपका बन जाता लेकिन आपको second पूछा है तो ये आपका correct answer उमीद करता हूँ कि मज़ेदार सवाल और बहुत ही मज़ेदार approach से हमने सिखाया आपको समझ में आ ही गया होगा अब आपके सामने एक mixture का प्यारा सा सवाल है इसको जल्दी से करते हैं language यहाँ पर बहुत important role play करता है percentage में भी जब मैंने high level करवाय था आपको तो वहाँ पर भी language बहुत important role play करता है आपको language के उपर command हासिल करना होगा अगर आप competitive examination को अपने मुठी में करना चाहते हैं तो सवाल दिया गया है कि तो vessels P and Q contain A liters of petrol and B liters of kerosene respectively इसका मतलब आपके पास सिर दो vessel है एक आपका vessel P है दूसरा आपका vessel Q है तो मैं ये बना देता हूँ कि एक अपने पास है vessel P और एक अपने पास है vessel Q इतना तक clear है अब बोला जा रहा है कि उसमें क्या है A liters of petrol और B liters of kerosene respectively मतलब P में आपका petrol है कितने liters का? A liters का और इसमें आपका kerosene है कितने liters का? B liters का यहाँ तक clear है अब मुझे A और B small थे ना ठीक है तो इनको small ले लिजे नि तो आप confused हो जाएंगे सवाल के हिसाब से तो A और C यहाँ पे ले लेते हैं कि petrol यहाँ पे suppose है A और यहाँ पे आपका kerosene suppose है कितना B miss capital ले लिए निसे आप confused होंगे इतना होने के बाद वो बोला है respectively के बाद C liters of petrol and C liters of kerosene is taken out and then transferred to Q and P respectively मतलब यह बोला जा रहा है कि C liters का petrol और same liters and same liter of kerosene same quantity of kerosene is taken out मतलब इदर से C liter का petrol निकाल जाता है और same quantity यानि कि इदर से C liter का kerosene निकाला जाता है is taken out and then transferred to Q and P respectively और उसको transfer किया जाता है Q and P respectively मतलब क्या है यहां पर यहां से petrol C liter का जाएगा कहां पर Q पर यहां पर kerosene C liter का जाएगा कहां पर P पर तो मैं यह कह रहा हूँ कि यहां से अगर मैं बात करूं C liter का petrol जाने के बाद यहां पे बन जाएगा A-C का पेट्रोल और यह C-L का पेट्रोल इधर आगया तो इधर पेट्रोल बन जाएगा आपका C क्योंकि यहां पे कोई पेट्रोल था नहीं तो यह A-C, C निकल के इधर आगया और अगर मैं बात करो केरोसिन की तो यहाँ पे आपका kerosene starting में कितना था starting में था B उधर से C liter का kerosene आके P में जुट जाये था तो B से C liter चला गया और यहाँ पे जो kerosene है वो कुछ नहीं था और यहाँ पे आपका C liter का आ गया बड़ीया सवाल हो रहे हैं ठीक है अब आपको बोला जा रहा है कि respectively इस प्रोसेस इस रिपीटेट सेवरल नमर अब टाइमस यही देख के आप सवाल छोड़ देते हैं सिर्फ यही देख के आप सवाल इतना तक तो confusion था ही था जब उसने बोल दिया कि सेवरल टाइमस तो आपको लगा होगा अब कितने बार क्या करोगा छोड़ दे लेकिन उसके बाद अगर आप पढ़ते सवाल में ट्विस्ट आ जाएगा पहले ऑपरेशन के बाद पर्ट्रोल और किरोसें का कॉंसेंट्रेशन चेंज नहीं होता तो अगर पहले ऑपरेशन के बाद यहा पर्ट्रोल और यहाँ परेट्रोल का परसेंटेज सेम है percentage निकालने के लिए मुझे देखना होगा कि यहाँ पर पहला जो है वो total कितने का है अब देखिए total A से C तो इधर गया फिर इधर से C आ गया मतलब total में C का कोई roll ही नहीं रहा मतलब total जो starting में था वही है तो समझ में नहीं है यहाँ पर बताता हूँ अरे भहिया यहाँ पर starting में B था अब C इधर चला गया फिर C इधर से आ गया तो C गया और आया चाहे 10 जाए आए 20 जाए आए 25 जाए आए तो आपको कोई फरक नहीं पड़ेगा तो total वही आपका B का B ही रहेगा मतलब इधर आपका total A है तो इधर आपका total B है वही total में कोई change नहीं तो इधर का percentage of petrol और इधर का percentage of petrol same रहना चाहिए तो percentage petrol का कैसा निकाला जाता है पेट्रोल divided by petrol किसमे रहता है total का कितना प्रधिशत है तो मुझे सबसे पहले बताएए कि पहले में petrol कितना है A-C divided by पहले में total कितना है by A into 100 और अगर आप चाला कोंगे तो 100 की कोई जरूत नहीं है fraction ही बराबर होंगे तभी तो percentage बराबर होगा नहीं तो मैं पूरा लिखवा रहा हूँ इधर petrol कितना है C का और यह जो C का petrol है कितने में है B में है तो यह जो C है वो B का कितना प्रतिशत मतलब 100% अब इसको जब मैं बराबर करता हूँ तो 100 के साथ 100 कर जाएगा 100 के साथ 100 जब कटेगा तो यह cross multiply होने के बाद यह दिखेगा आपको A B minus B C is equal to A C आपको C का value निकालना है तो C को एक साइड में ले आए मैं अगर C को इस साइड में ले आता हूँ तो यह बन जाएगा A C plus B C तो यह बन गया मेरे पास A B बराबर A C प्लस B C तो यहां से अगर मुझे C का value चाहिए तो मैं step से C को common ले लूँगा C को अगर मैं common ले लूँगा तो यह रहेगा मेरे पास कितना A plus B अब मैं यह कहना चाहता हूँ कि C whole into A plus B बराबर A B का है तो इस equation को मैं ऐसा लिख सकता हूँ बराबर A B का है और अगर C whole into A plus B बराबर A B का है तो मुझे C का value चाहिए तो A plus B जाके उदर divide हो जाएगा तो finally ultimately मुझे जो C का value मिलेगा वो कितना मिलेगा A B तो RHS में है A plus B whole वाला term जाके नीचे divide हो जाएगा तो वो बन जाएगा A plus B चीक है तो correct answer यहाँ पे हो जाएगा option number B यानि कि A B by A plus B अगर आपको कोई doubt है सवाल को हटाता हूँ बस आपको सवाल थोड़ा है देख लीजिए कि यहाँ पे क्या बोला रहा था पेट्रोल या किरोसिन दोनों का percentage चिंज नहीं हो रहा है तो मतलब percentage of petrol भी same रहना चाहिए और percentage of किरोसिन भी same रहना चाहिए तो कितना percent कैसे निकाले है C by A into 100 100 के कोई जरूत नहीं कटना ही है लेकिन मैं कर रहा हूँ पूरा यहाँ पे किरोसिन कितना है B minus C कितने में से B में से तो कितना percent है B minus C by B into 100 अब 100 को 100 काटी cross multiply किजिए तो यह बन गया आपका B C यह बन जाएगा आपका A B minus A C minus A C इधर चलाएगा तो plus हो जाएगा A C plus B C बराबर यह हो जाएगा आपका A B आपको C का value चाहिए तो common ले लीजिए C को A plus B A B तो यहाँ से C का value कितना आगया आपके पास A B by A plus B तो यहाँ पे आपको करना कुछ भी नहीं था आपको सीधा language को एक बार पढ़ना था थोरोली उसके बाद act करना था और कुछ भी यहाँ पे नहीं था तो उमीद करते हैं कि दूसरा सवाल भी आपका बढ़ी आसा clear हुआ होगा तो जल्दी से तीसरा सवाल यह आपके जोन में है आपको बस देखने से डर लगेगा और उसका कोई रोल नहीं है इतना भी मत बढ़िए आराम से होगा यह सवाल बस थोड़ा आराम से step by step pause करके पढ़िए और कीजिए फिर टैलिक कीजिए तब लगेगा आपको हाँ सीख रहे है सवाल कह रहा है कि in ABC Corporation there are some management trainees ABC Corporation में कुछ management trainees है आपके these trainees are divided into 3 groups A, B and C for 3 different projects in the ratio 3 is to 4 is to 5 respectively इन trainees को 3 group में divide कर दिया गया A, B और C कुछ project के काम में और किस ratio में divide कर दिया गया 3 is to 4 is to 5 मतलब आपके जो total employees थे total जो आपके employees थे management trainees थे total जो आपके management trainee थे वो आपके 3 group में बांट दिये गए A, B और C के group में बांट दिये गए और किस ratio में बांट दिये गए आपके 3 is to 4 is to 5 के ratio में बांट दिये गए तो आपको बोला गया है कि where P, Q and R are the project in charges of A, B and C तो अगर मैं आज से पूछू कि A का project in charge को है A का project in charge आपका P है B का project in charge आपका Q है और C का project in charge आपका R है अब बोला गया है कि इसका भी कोई role होगा definitely the difference between the number of trainees in A and C is not greater than 3 A और C में जो आपके difference आते हैं management trainee का वो 3 से ज्यादा नहीं है अब देखें मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि A में अगर आपका 3 part employee होंगे management trainee तो C में आपके 5 part होने चाहिए तो A और C के बीच में जो difference है वो difference कितने part का होना चाहिए वो difference आपका 2 part का होना चाहिए अरे 5 और 3 के बीच में less or equal to 3 बन जाएगा तो यही जो 2 part है यह 2 part क्या-क्या value ले सकता है पुरा चीज को सीखे 0 का value ले सकता है क्योंकि यह उससे कम होगा कम भी हो सकता है लेकिन इतना कभी होगा ने क्योंकि 0 तो नहीं हो सकता क्यों क्योंकि 3 part यह 5 part अलग है अगर सेम होते तो ही जाके difference 0 होता सेम होता तो 3 से कम और 0 से जादा मेरे पास 1 हो सकता है 2 हो सकता है 3 हो सकता है लेकिन अगर मैं 2 part को 1 या 3 लूँ तो 1 part मेरा order आजाएगा decimal में आजाएगा सर समझ नहीं है अब मैं समझाता हूँ अगर 2 part को में 1 लूँगा तो 2 part को 1 लेने से पहले A में 3 part होने चाहिए तो इससे मुझे ये पता चल जाएगा कि 3 part कितना होगा 2 part अगर 1 तो 1 part बराबर 1 बटे 2 3 part बराबर into 3 तो ये कितना आजाएगा 1.5 अब ये तो नहीं हो सकता कि एक ग्रूप में देड़ आदमी हो 1.5 किसी का आधा बॉड़ी होगा क्या? इंसान हमेंसा whole number में रहना चाहिए 1, 2, 3, 4 ऐसे देड़ आदमी, धाई आदमी ऐसा नहीं होते ठीक है? तो ये मुझे बता चल गया कि अगर मैं 2 part को 1 लूँगा तो एक पार्ट अपना half आएगा 1 by 2 और 3 पार्ट अपना 1 by 2 into 3 यानि कि 3 by 2 देड़ आजाएगा 1.5 आजाएगा और 3 पार्ट 1.5 आते ही एक ग्रूप में 1.5 मेंबर्स होंगे जो कि impossible हो गया सेम चीज में बताना चाहता था कि ये आपका odd है तो 2 से डिवाइड नहीं होगा तो ये decimal देगा similarly 3 भी आपका 2 से डिवाइड नहीं होगा decimal देगा तो 3 भी नहीं होगा लेकिन मेरा काम हिप्रूफ करना तो मैं आपको प्रूफ करके दिखाता हूँ कि अगर मैं 2 पार्ट को 3 लेलू दो पाट को अगर मैं 3 ले लू तो मेरा जो 3 पाट आएगा वो कितने के बराबर आना चाहिए 3 बटे 2 इंटू 3 अगर 2 पाट अगर 3 तो एक पाट 3 बाइ 2 3 पाट 3 बाइ 2 इंटू 3 ये तो पढ़ाते पढ़ाते आ रहे हैं अभी तक चुके हैं 3 इंटू 3 नाइन बाइ 2 ये आपका कितना हो गया साधे चार क्या ऐसा पॉसिबल है कि ए में ए ग्रूप में साधे चार आदमी हो चार आदमी कंप्लीट और एक आधा ऐसा पॉसिबल नहीं है तो वही चीज़ आपको common sense दिखना चाहिए maths कि यहाँ पे 1 और 3 अगर में लूँगा तो यहाँ पे 2 parts का value अगर इतना लूँगा तो 1 part point में आएगा और अगर 1 part point में आएगा तो उसका odd multiple ये 3 part और ये 5 part हमेशा decimal में आ जाएगा लेकिन जबकि number of persons, number of management, trainees, employees कभी भी decimal में नहीं आ सकते तो अगर आपका 3 और 1 नहीं हो सकता तो यहीं पे मुझे clear data मिल गया कि अगर 1 और 3 discard हो गया तो ये confirm है कि 2 part बराबर आपका 2 हो गया और अगर 2 part बराबर 2 हो गया तो 1 part बराबर आपका 1 आना confirm है एक part अगर बराबर आपका 1 हो गया तो 3 part 3, तो यहाँ पे 3 employee, 4 part 4, तो यहाँ पे 4 employee, कोई change करने की ज़रा दे, 5 part 5, यहाँ पे 5 employee, confirm, अब आपको बोला गया है, सवाल देखिए, also PQR belong to the group of trainees, मतलब यह जो PQR है न, यह भी trainees है, मतलब यहाँ पे जो 3 trainee है, उसमें से 1 तो P है, 4 trainee है, यहाँ से 1 तो Q है, 5 जो है, एक तो R है, और यह trainee भी है, लेकिन project in charge भी है, मतलब किसी को शायद अंडर में रख रहे होंगे, तो बोला गया है, number of assistant of Q, Q के जो assistant है, is what percent less than the number of assistant of R, तो मुझे बोला जा रहा है कि, Q के जो आपके assistant होंगे, वो R के assistant से कितने प्रतिशत कम होंगे, तो मुझे सबसे पहले है यहां पे B में total आपके चार management trainee होने चाहिए, उसमें से Q एक management trainee है, तो Q के बाद आपके यहां पे कितने management trainee रहे होंगे, तीन, और वही आपके Q के क्या होंगे, assistant होंगे, क्योंकि Q तो project in charge है, उसको तो मुझे count नहीं करना है, उसके नीचे assistant उसके तीन दे होंगे, सर समझने ह हमें समझाता हूँ, C में, C group में total management trainee 5 होने चाहिए, R भी एक management trainee है, question में दिया है, तो 5 में से अगर R एक management trainee हो गया, तो R के अलावा और management trainee 4 होंगे, लेकिन R तो project in charge है, तो R के नीचे assistant कितने रहे होंगे, 4 रहे होंगे, तो मुझे यही सवाल में पूछा गया है, कि Q के question, so percent less निकालने के लिए आपको सबसे पहले उनके बीच में difference निकालना होगा, 3 और 4 के बीच में, what, divided बे जब more की value में पूछता हूँ, तो 3 और 4 में more call है, 4 in 200 और 1 बड़े 4 का answer क्या आजाएगा, आपका 25 प्रजिशत का आजाएगा, उमीद करता हूँ कि यह प्यारा सा सवाल को pause करके कीजिए, तब आपको पता चलेगा इसका actual आउकात, हम कर देंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, क्या हुआ, क्या difficulty रहा, कोई आपके सामने अगर explain करने वाला हो, तो आपको difficulty level का पता नहीं चलता है, जब आप खुद करते हैं उस चीज को, तो आपको पता चलता है better, तो सवाल यहां पर क्या कहा गया है, 3 persons A, B and C agree to pay their hotel bills in the ratio 3 is to 4 is to 5, तीन लोग है A, B, C, जो अपने hotel bill को 3 is to 4 is to 5 ratio में share करने की सोच रहे हैं, अब बोला जा रहा है कि A pays first day's bill, which amounts to rupees 26.65, तो चलिए पहले मैं सवाल को लिख देता हूँ, तो यहां प According to rule, मुझे यह पता चल गया है कि इनको जो bill payment करना था, वो किस ratio में करना था, 3 is to 4 is to 5 ratio में उनको bill payment करना था, लेकिन क्या हो गया, A pays the first day's bill, बिल पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन का आया, तो वहीं पर बांटना सुरू नहीं कि उन्होंने, उन्होंने देखा कि पहल 2.75, B ने दे दिया 42.75, और C ने 3rd, मतलब दूसरे दिन का bill payment कर दिया, and C pays the third day's bill which amounts to 53, तो C ने 3rd day का bill दे दिया 53 रूपीस का, अब बोला जा रहा है कि when they settle their accounts, अब इधर उधर हुआ होगा, क्योंकि उन्होंने ऐसा तो सोचा नहीं था कि ऐसा आएगा, उन्होंने सोचा थ which of the following happens, इन में से क्या हुआ होगा, option को पड़े भी खर, तो आपको ये पता चलना चाहिए कि किसी का हाथ से थोड़ा ज्यादा गया होगा, तो किसी का हाथ से थोड़ा कम, तो यहीं पर किसी को लोटाने होंगे, तो किसी को किसी से वापस लेने होंगे, तो यहीं चीज़ अगर मुझे देखना आई है तो मैंने ये निकालने के कोशिश किया कि कि किसको surplus amount अभी वापस देने है और किसको लेने है तो ये निकालने के लिए मैं अभी देखना चाहता हूँ कि भाया तीन दिन का बिल जो है वो total कितने का है अगर मैं add करता हूँ तो total आएगा देखिए 0.75, 0.65, 70, 60, 130, 140, 140 मतलब 0.4 अब 1 का क्यारी 4, 6, 6, 6, 12, 1, 6, 4, 10, 12 तो total बिल जो है वो 122 रुपया 40 पैसे का है अब चाहे इसको 3, 4, 5 में दो 7, 8, 9 में दो जिसमें भी दो ये पैसा तो देना चाहिए था उनको total अब ये ही पैसा अगर एक साथ एक ह बिल में आ जाता तो वो उसको 3, 4, 5 रेशियो में दे देते तो मुझे अभी देखना है कि 122.4 को अगर मैं 3, 4, 5 रेशियो में बानता तो actual बिल कितने का आता तो 3, 4, 7, 5 अगर मैं 12 पार्ट में ब्रेक करूंगा इसको 122.4 को तो यहाँ पे 122.4 को अगर 12 पार्ट में ब्र कर आएगा अब देखिए 12, 1 जा 12, 0 तो यहाँ पे आगया आपका 0.2 जा 24 तो एक पार्ट का वैल्यू आपका आगया है 10.2 और अगर एक पार्ट का वैल्यू 10.2 है तो मुझे प्यार से यह चीज़ बता दीजे इधर मुझे लिखे तो यह आपका एक पार्ट का वैल्यू तो एक पार्ट का वैल्यू अगर आपका 10.2 है तो एक को तो 3 पार्ट देने थे 3 पार्ट यानिके 3 इंटू 10.2 30.6 एक होगा कही में देने थे इसको 4 पार्ट देने थे 4 इंटू 10.2 40.8 इसको 40.8 देने थे 5 इंटू 10.2 50 और 20 पैसा मिल गया 5 बार मकलब 1 रुपया तो 51 र बताना चाहता हूँ इसको वाकई में इतने देने थे बिचारा ने इतना दिया मतलब इसको तो भाई आभी लोटाने वापस अब देखिए इसको देने थे 42.8 लेकिन उसने दे दिया कितना 42.75 तो उसको अभी वापस कितने मिलने है तो माइनस करके देखिए माइनस करके मा अभी 1.95 रुपए वापस लेने हैं सर क्यों क्योंकि इसको actually देना था 40 रुपए 80 पैसे उसने दे दिये हैं उससे इक्स्ट्रा 42.75 कितना एक्स्ट्रा दिया 1.95 तो यह उसको अभी वापस करने मतलब लेने होंगे किस से वह पता चलेगा बाद में दिखतो रहा है मुझे लेकिन फिर भी पता चलेगा बाद में इसको देना था 51 और यह और इजिनल है यह और इजिनल है ठीक है लेकिन उसने दे दिये हैं आपके 53 according to question तीसरे दिन का बिल पैमेंट किया 53 का 51 देना था लेकिन 53 दे दिया तो इसमें दो रुपे ज़्यादा दे दिया तो यह दो रुपे अभी इसको वापस मिलेंगे तो obviously देने वाला पाटी यही होगा अब इसको कितने लोटाने है यह भी देख लो इसको देना चाहिए था इतना लेकिन गंजूस इतना देके बैट गया है तो कितना कम दिया है वही देखना है वही वापस अभी लोटाना होगा इनको तो इनके बीच में डिफरेंस मैंने देखा तो 0 से 5 गया यह आपका आगया 5 तो यह आपका आगया 15 15 से 6 जाएगा यह 9 से 6 जाएगा तो यह 3 अब यह 2 से 2 जाएगा 0 मतलब इसको अभी 3.95 रुपीज लोटाने है और इसको 1.95 इसको 2 बैलन्स हो गया याद है ऐसा सवाल हम करते थे आपस में जब रहते थे तो बैलन्स होता था इससे 2 पाट कम तो इससे 2 पाट जाता मतलब साब रिवाइज हो 1.95, C को 2 तो ऐसा कोई ऑप्शन है ऑप्शन नंबर C, A gives B, रुपीज 1.95, done, and 2 to C, perfect तो यह हो गया इस सवाल का सही जवाब तो आपको कुछ नहीं करना था बस यह टोटल एड करके उसका वाकई में ओरीजिनल रेशियो में बांट देना था आपका काम खतर उमीद करते है सब कुछ क्लियर है और अगर यह जो नंबर से वो अगर मुझे होल नंबर में देता मतलब ऐसा 27, 36, 45 मतलब नाहीं में करने वाले तो मैं इसको रेशियो में और भी गेम कर पाता लेकिन नंबर गंदे है तो मैं इसके साथ रिस्क नहीं लेना चाहता तो मैं आराम से इसको दिया ठीक है तो अप्रोच और भी है यह आपको वक्त से वक्त बदलने होंगे तो अब आपके सामने गजब सा सवाल आ चुका है बहुत ही धम्माकेदार जो कहते है न सवाल वो आ चुका है आपके सामने और पॉस करके सवाल को एक पर पढ़ेंगे तो ही हालत ताइट चैस असमच नंबस अट ए टाइम अज इस और हर एज एज एड़ एड़ फिल एग्जांपल दिया डड़ीज़ आपके साहरा शॉपिंग सेंटर में रूल चलता है वहां पर एक परसन एक तरीकर का उतना ही अर्टिकल ले सकता है जितना उसका एज है मतलब मेरा एज अगर 25 साल है तो मैं 25 वहां पर मार कर ले सकता हूं मेरा एज अगर 25 है तो में वहां पर 25 ले सकता हूं तो ऐसा पिजूल का है लेकिन हमार क्या है सवाल तो दिया है that is a person of a person of n years age can purchase only n similar articles at a time n years का person maximum n numbers का similar kind of articles ले सकता है बेकार है मैं बताता हूं ना आगे पढ़ता है Amisha is younger to her elder brother who has just entered into his twenties Amisha वो थोड़ा जो यंगर है कम साल है कम उम्र के है किस से उसके elder brother से वो 20 में मतलब 20 उसका age वा यह सब बेकार के data है पढ़िये line जो आता है One day Amisha went to the Sahara Shopping Center She purchased some office at a particular rate on the ground floor यह मुद्दे की बात है Amisha एक दिन उस शौपिंग सेंटर पे गई और उसने कुछ toffees खरीदे ground floor से यह important है But when she reached on third floor she found that she could have purchased double the number of toffees with the same amount as she had spent on the ground floor जब वो तीसरे floor पे पहुंची तो उसने देखा उसने तो पहले ground floor में कुछ toffees ले लिया था तो जब वो third floor पे पहुंची तो उसको पता चला कि उतना रुपए जितना उसने ground floor में खर्चा किया था उतने ही रुपए में वहाँ पे उसको third floor पे double toffees मिल रहते हैं तो अब उसने क्या किया Double the number of toffees with the same amount as she had spent on the ground floor Also to purchase the same number of toffees on the third floor She had to spend rupees to less than that of the first floor जितना toffees उसने नीचे लिया है उतना ही toffees लेने के लिए उसको third floor में 2 रुपए कम भी तो लग रहे हैं ये भी data आपको दिया गया है अब आपको क्या बोला गया है कि how many toffees did she buy उसने कितने toffees खरीदे हैं यहाँ पे 2-2-3-4 कुछ भी दबरदस्त है लाश्ट में सबसे major twist आपको बताऊंगा तो सबसे पहले इस question को करने का आपके दिमाग में अगर कुछ नहीं आ रहा है तो pure traditional concept उसकीजिए वो बन जाएगा कैसे मैं यह कह सकता हूँ कि अमीशा जो है वो कितना रुपे लेके गई थी suppose मैं मान लेता हूँ कि वो एक्स रुपे लेके गई थी मतलब एक्स रुपे का toffees उसने ground floor पे खरीदा एक्स रुपी इसके toffees अब मुझे पता नहीं कि एक रुपे में कितना toffees मिलता है मैं यह कह सकता हूँ कि पर रुपी suppose उसको white toffees मिल रहे हैं तो मुझे ये बात बताए कि अगर आप 8 रुपे लेके जाएंगे दुकान में और एक रुपे में अगर आपको 3 toffees मिलता तो 8 रुपे में आपको 8 into 3 total toffees कितना मिलेगा 24 तो total number of toffees निकालने के लिए मुझे क्या पता है कि कितने रुपे में खरीद रहा हूँ और पर रुपे मुझे कितने toffees मिल रहे हैं उन्दों को अगर मैं multiply करता हूँ तो total और एक बार अगर मैं कहूँ मैं market को 18 rupees लेके जाऊँगा और 18 rupees के हिसाब से मतलब हर रुपे में मुझे 2 toffees मिल रहे हैं मतलब एक रुपे में 2 toffees तो 18 rupees में 18 into to 36 वही मैं concept आपको बताना चाहता हूँ अगर एक रुपे में आपको 4 toffees मिलते और आप total 15 rupees खर्चा करते तो 15 into 4 आपको 60 toffees मिलता तो अगर मैं जितना रुपे में खर्चा करता हूँ into कर दूँ जितना मुझे 1 रुपे में toffees मिलता है तो मुझे total number of toffees पता चल जाएगा तो मैंने x rupees में हर रुपी में y toffees लिया होगा तो x rupees में मैंने x y total toffees लिया होगा ये तो starting ground floor का condition गया अब आगे क्या कहा पता है मैंने इसलिए पूरा question को पहले एक बार explain कर दिया कि जब मैं third floor पे पहुंचा तो मैंने देखा कि मुझे ground floor में जितना toffees मिलना है उसका double toffees यानि कि 2 x y toffees ये x y ना ground floor में उसका double toffees मिलना है same price में मतलब वही x rupees जो मैंने ground floor पे कर्चा किया था वही x rupees अगर मैं third floor में कर्चा करता तो ground floor में जो x y toffees मिलता उसका double toffees मुझे मिल जाता यहाँ पे 2 x y अब इससे आपको क्या पता चलता है इससे मुझे ये पता चलता है कि मुझे ये पता है कि इन दोनों को multiply करने से यह आना चाहिए तो मैंने तीन बार समझाया आपी तो x में क्या multiply करने से 2 x y आ है अब 2 भी चाहिए y भी चाहिए तो 2 y मतलब ये तो common sense आप में भी होना चाहिए कि जितना पैसा कर्चा करता था अब भी उतना करता हूँ लेकिन अभी toffies double आ जा रहा है मतलब एक रुपे में मुझे जितना मिल ला था अब उसका दुगना मिल रहा है वही चीज यहाँ पे हुआ कि अगर एक रुपे में आपको y मिल था तो अभी आपको 2 y मिला ये आप common sense भी इस्तवाल कर सकते थे लेकिन अब जो third important चीज है वो ये बोला है कि ground floor में मैंने जितना टॉफी लिया third floor में अगर मैं उतना टॉफी लेता मतलब यहाँ पे भी अगर मैं x y टॉफी लेता तो मुझे जो पैसे देने पड़ते वो 2 रुपे कम होते तो पैसे जो देने पड़ते उसकी बात छोड़ दीजे मुझे ये बताईए कि वही third floor में एक रुपे में जो 2 y टॉफी मिल ला था वो तो हमेशा 2 y का मिलेगा मतलब ये वाला term आपका 2 y रहेगा और मुझे पता है कि रुपीज और पर रुपी को multiply करने से total आचा है अब मुझे ये बताईए कि 2 y आपके पास है आपको x y चाहिए तो आपको क्या multiply करना है सबसे पहले y है x चाहिए तो x लाईए कि आपको ये 2 जरूरत है नहीं तो ये 2 को यहाँ पर divide कर दीजे ताकि ये 2 के साथ ये 2 cancel हो जाए बस दिखाने के लिए बता रहा है तो जाके मैं कहा सकता हूँ ये price सब कुछ perfect चल ला है तो अब मैं कहा सकता हूँ कि ground floor में third floor में मैं जो पैसा खर्चा करना चाहता हूँ x y 2 का वो कितना कम है 2 रुपे कम है ground floor से तो मैं ये कहा सकता हूँ ground floor में third floor पे लूँ तो मुझे 2 रुपे कम लगते हैं तो मतलब इस ground floor का price और इस price के बीच में difference 2 रुपे का है तो difference मतलब x और x-2 के बीच में difference 2 रुपे का है 2x-x तो यहां से मुझे मिल जाएगा कि x by 2 बराबर 2 तो x का value आपके पास आ गया 4 अब x आपका answer नहीं है क्यों x आपने क्या निकाल जिया कि आप कितना रुपे खर्चा कर रहे थे लेकिन सवाल आपको क्या पूचा how many toffees did see by total कितना toffees है अब total के लिए मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि यह तो fixed है कि मैं 4 रुपे खर्चा कर रहा था इसके लिए तो और कोई doubt नहीं है अब 4 रुपे में मुझे हर रुपे कितना toffees मिल रहे उसके बारे में आप कोई data निकाल सकते हैं बिल्कुल नहीं निकाल सकते हैं तो sir cannot be drumine हो जाएगा का नहीं cnd अगर option होता तो मैं उसको pick करता definitely लेकिन इस सवाल में twist यह है कि यहाँ पे cnd नहीं है तो मुझे देखना होगा कि कौन सा ऐसा sweetable option है जो satisfy कर रहा होगा तो उसके लिए मुझे यह पता चला कि 4 रुपे तो मैंने खर्चा किया होगा अब पर रुपी मुझे कितना toffees मिल रहे तो मुझे पता नहीं लेकिन पर रुपी या तो मुझे एक toffees मिल सकता है या तो दो toffees मिल सकता है तीन toffees ratio का concept कहां है आता न यह देखे ratio का concept multiples में चलते हैं न तीन toffees मिल सकता है चार toffees, पांच toffees, छे toffees, ऐसा ही मिल सकता है और अगर एक रुपे में एक चॉकलेट मिलेगा, तो आप टोटल चार चॉकलेट लेके आएंगे, अगर एक रुपे में दो टॉफी मिलेगा, तो चार रुपे में आट मिलेगा, एक रुपे में अगर तीन टॉफी मिलेगा, तो चार रुपे में चार इंडू तिन, बारा मि बारे में पूरा चीज देखिएंगे तब पूरा चीज पर्फेक्ट ले आ जाएगा तो मैं यह कह सकता हूं कि चार के मल्टिपल्स में मैं टॉफी ले रहा हूंगा यह mandatory है और अगर चार के मल्टिपल्स में मैं टॉफी ले रहा हूं तो option 8 6 is it a multiple of 4? no option c 18 is it a multiple of 4? no option d 15 is it a multiple of 4? no only option number b which is 12 is a multiple of 4 और 12 answer आते ही मैं अभी आपका दूसरा assumption भी बता देता हूं कि 12 होना का मतरब क्या है पता है अगर आग 4 रुपे खर्चा कर रहे हैं 12 टॉफी लेके आते हैं तो हर रुपे कितना टॉफी लिए होंगे तीन तो वाई का वैल्यू इससे भी मैं बता सकता हूं कि यह आना चाली है तो मुझे exact answer नहीं बता तो अगर cannot readmine होता है तो मैं उसको pick करता है लेकिन option अगर दिया है without cannot readmine तो मुझे suitable option pick करना है उमीद करता हूं कि यह मज़ेदार सवाल आपको बहुत ही मज़ा आया होगा अब चल दें रिशो का सबसे आखिर वाला सवाल उसके बाद मैं आपको एक छोटा सा हमवग दोंगा फिर मेरा काम खतम फिर आपका काम शुरू practice करना है तो यह सवाल को को प्रशिष कीजी खुद पॉस करके फिर से करने की और यहां से भी आपको definitely नया सेखने के लिए मिलेगा यहां पर जो नया है वो में लाशनी बताऊंगा प्रिवियस वाले सवाल में C&D जो था आप भी C&D बताते लेकिन option C&D नहीं था तो हमें option के हिसाब से जाना चाहिए यहां पर similarly क्या नया होगा वो देख लेते हैं 3 friends ABC and D decided to share the soda water with D who had no soda water तीन दोस्ते अपने कौन कौन है एक अपना है A, एक अपना है B, एक अपना है C, एक अपना है D तो यह ABCD ने आपस में D के साथ soda water share करने का सोचा कि A कुछ D को दे देगा, B कुछ D को दे देगा, C कुछ D को दे देगा, क्यों, who had no soda water, क्योंकि D के पास कुछ soda water नहीं था, इसलिए, बया है दोस्त, क्या हो सकते हैं, A contributed to termler more than that of B, and B contributed one termler more than that of C, अपना है, आपको math में यह termler ओमले की जानने की ज़रूत नहीं है, या तो आप एक unit of measurement ले सकते हैं, या आप पर एक जगा ले सकते है जो भी आपका मन करे, तो इतना बात है, मैं यह कहना चाहता हूँ, कि C जितना दे रहा होगा, B उससे एक ज्यादा दे रहा होगा, और B जितना दे रहा होगा, A उससे दो ज्यादा दे रहा होगा, चाहें, tumbler की बात कीज़े, liter की बात कीज़े, मुझे उससे कोई फरक नही c x दे रहा होगा तो b कितना देगा x प्लस 1 देगा और b जो देगा उससे 2 ज्यादा a देगा यानि कि a देगा कितना x प्लस 3 done है इतना तक अगर आपका clear है तो अब मुझे बोला जा रहा है and then all मतलब यह जो देने के बाद d को all of them had equal amount of soda water सब के पास equal amount of soda water हो जाता है सर डी का निकाल दे d के पास कुछ नहीं था तो d के पास आ जाएगा x प्लस 3 प्लस x प्लस 1 प्लस x तो सर डी के पास आ जाएगा 3x प्लस 3 प्लस 1 4 अब इसके कोई जरुरत थी या नहीं वो तो सवाल पढ़ने के बाद ही बता चलेगा सवाल मुझे दिया गया है in turn d paid money which was divided among a b and c in the ratio of their contribution to d बदले में d उनको पैसा देता है और उजब पैसा देता है वो किस ratio में देता है जिस ratio में इन्होंने इसको दिया है contribution उस ratio में उसको पैसा देता है तो मैं यह कह सकता हूँ कि इसने अगर x plus 3 parts दिया होगा और इसने अगर x plus 1 part दिया होगा और इसने अगर x part दिया होगा तो उनको पैसा भी इसी ratio में मिलेगा अब मुझे सवाल बोला जा रहा है कि does a had got thrice as much money as b had got तो a को जो पैसा मिलता है वो b के पैसे का 3 गुना है तो मुझे बताएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए was रुपीस 15 हर टंबलर जो सोडा वाटर वो देते हैं वो प्राइस उसका 15 रुपए है and each transaction was integral in numbers either the sharing of money और contribution of सोडा वाटर चाहे बात की जाए सोडा वाटर देने की या पैसा लेने की या जो भी हर चीज यहाँ पे integers में चलता है कोई decimal का concept नहीं है what was the sum of money that B had got then B को कितना पैसा मिला सवाल confusing है लेकिन सोचने वाली बात है कि मुझे यह बताए कि इसको 3 पार्ट का पैसा और इसको 1 पार्ट का पैसा उसने क्यों दिया क्योंकि इसने इसको 3 पार्ट का सोडा वाटर और इसने बराबर हो गया आपके पास 3 X और यह बराबर हो गया आपके पास प्लस 3 तो 3 3 कड़ गया डरने वाली कोई बात नहीं है 2 X बराबर 0 तो X बराबर 0 अग्सर बच्चे यहीं देखके फिर कुशन को skip कर देते हैं लेकिन end तक पहुंचते पहुंचते मैं आपको बस इतना समझाना चाहता हूं कि खुद पर भरोसा रखे X 0 भी हो सकता है सर एक 0 हुआ मानल भी लेते लेकिन X 0 हुआ तो मतलब C ने कुछ पैसा दिया ही नहीं अब C के बारे में बताया कहा है उसे ने इसलिए तो कहा कि A का पैसा B के पैसा का 3 गुना है C के पैसा का कुछ गुना हो ही नहीं सकता इसलिए तो उसने C का डेटा दिया नहीं मतलब C ने इसको कुछ दिया ही नहीं और अगर C ने कुछ दिया ही नहीं और B उससे 1 लिटर ज्यादा देता है एक टंबलर ज्यादा देता है तो यह total e ही दे रहा होगा। या फिर आप x के जगा 1 डाल के देख लीजिए। तो अगर मैं x के जगा 0 डाल के देख लीजिए, तो x के जगा 0 डालूंगा, तो b ने total 1 दिया होगा, या तो मैं ऐसा कह सकता हूं, कि इसने total 0 दिया होगा, ये इसने एक ज्यादा वन दिया होगा ये इसने दो ज्यादा यानि कि इसने तीन दिया होगा तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये हो गया ये इसने तीन बटलर इसको दिये होगा बटलर नहीं वे क्या था टमलर सॉरी क्या हो गया मुझे तो ये इसने एक टंबलर दिया होगा और इसने कुछ भी नहीं दिया होगा अब question पूछाग है कि जो what is the sum of money B had got B को कितना पैसा मिला अब एक टंबलर दिया है तो एक टंबलर का पैसा लिया होगा अब एक टंबलर सोडा का price कितना चलना तो 15 रुपे चलना था अगर एक टंबलर का 15 रुपे तो B ने अगर एक टंबलर दिया तो B को 15 रुपे ही तो मिलेंगी उससे ज्यादा नहीं कम नहीं और अगर लास्ट चीज में आपसे पूछू कि इस A को कितना मिलता तो A तीन टंबलर दिया है तो इसको 15 इंटू 3 45 मिलता तो A का 45, B का 15 और C ने कुछ दिया नहीं तो C ने 0 और लास्ट में अगर सवाल ये पूछता कि D ने टोटल कितने रुपे इनको दिये होंगे तो 3 प्लस 1 इसने 4 दिये होंगे एक पार बराबर मतलब एक टंबलर बराबर 15 तो 4 टंबलर बराबर 60 ऐसा कह सकते हैं नहीं तो इसको 45 इसको 15 मिलाके 60 रुपीज इनको कॉंट्रिब्यूट किये होंगे उमीद करता हूँ कि ये सवाल भी आपको पसंद आया होगा क्योंकि यहाँ पर जो concept था डरिएगा मत जीरो वीरो देखके concept पूरा आपका अगर clear है तो जल्दी से ये जो सवाल आपके सामने display हो रहा है इसका जल्दी से answer हमें comment box पर बता दीजे और it's a sincere request to each and everyone की kindly आप हमें feedback share करें कि आज के ये session का आपको जो motto था सिखाने का वो concept वो motto हमारा पूरा हुआ या नहीं दिमाग में आपके concept धुसे या नहीं वो सब कुछ आप हमें comment करके बिंदास बताईएगा और उमीद करते हैं अगर पसंद आया होगा तो आपने अभी तक like करी लिया होगा और request य maximum लोगों तक हमारा ये content पहुंचे और हमें थोड़ा लगे कि हमारा महनत जो है वो रंग ला रहा है तो बस यही कहके आज के session को end करते हैं चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe ज़रूर से कर लीजिएगा क्यूंकि ऐसा ही quality content के सब हमाँ आपके साथ मुलाकात करते रहेंगे अपके आख्याओ वागे वड्याओ बागे रवाए रखे नहीं है शेख़ रेख फिर सब्सक्राइब ड्रकात करते रहें जो रुड़ा भाइब रहें तरहा है।